हेलो एवरीवन, हेलो क्लास, क्या हाल है सबके? क्या हाल है हमारी क्लास ट्वेल्थ के वन शॉट सीरीज में दोबारा से तुम्हारा स्वागत है। One shot series of macro economics. Macro economics का एक वन शॉट आ चुका है मनी एंड बैंकिंग का। अब सेकंड वन शॉट की बारी है। सेकंड वन शॉट कौन से चैप्टर का रहने वाला है? तो ये हमारा सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे खतरनाक, सबसे अच्छा, अगर समझ आ जाए तो सबसे अच्छा, नहीं समझ आया तो सबसे खतरनाक। अब मैं क्लास स्टार्ट करने से पहले ही ना थोड़ी सी ब्रीफिंग दे देता हूं। देखो, क्योंकि सर सबको चाहिए वन शॉट 40 मिनट में, 50 मिनट में, एक घंटे में, डेढ़ घंटे में, तो पहले ही एक वो लेके चलना, ये वाला चैप्टर जब स्टार्ट हो रहा है ना तो इसमें एक प्रिकॉशन लेके चलना कि अगर National Income Accounting नामक चैप्टर डेढ़ घंटे में आपको कराया जा रहा है तो उसमें आपको कुछ कराया ही नहीं जा रहा है। प्लीज इस चीज को समझना। नेशनल इनकम एक ऐसा चैप्टर है जो तीन घंटे भी कम है, चार घंटे भी कम है, पांच घंटे भी कम है पढ़ाने के लिए। बट मैं जितनी जल्दी कर पाऊंगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि पूरी जल्दी से जल्दी में सारी चीजें आपको प्रोवाइड कर पाऊं। एंड इस बारी थोड़ा सा चेंज है, ठीक है, जिससे तुम्हारे को भी थोड़ी सी क्लैरिटी हो जाएगी। हम एंड में क्वेश्चंस नहीं करेंगे, थोड़ा अलग तरीके से करेंगे। सबसे पहले National Income Accounting चैप्टर के बारे में बता देता हूं। ये एग्जाम में हमारा Macro Economics होता है ना सर, मैक्रो का पेपर हमारा 40 मार्क्स का आता है, उसमें से ना ये 10 मार्क्स तो यही ले जाता है, मतलब समझ रहे हो, 25% पूरे पेपर में से सिर्फ इस National Income Accounting चैप्टर में से ही आ जाता है। तो भले ही मैं इसका 5 घंटे का भी वन शॉट बनाऊं ना, या चलो जितने भी अभी मैंने स्टार्ट करा है, मुझे पता नहीं कितनी देर का बनाऊंगा, बट जितनी भी देर का बनाऊं तो ये सोच के चलना कि सर 5 घंटे 4 घंटे देख भी लिया ना तो मेरे 10 नंबर पूरे हो जाएंगे, तो वो सोच के देख लेना इस वीडियो को। दस मिन दस मार्क्स का ये आता है। जनरली क्या पैटर्न रहता है कि ना एक एमसीक्यू पूछ लिया जाता है, एक 3 मार्क्स का क्वेश्चन आता है, एक 3 मार्कर आता है, और एक 6 मार्कर तो फिक्स्ड है। 6 मार्कर नेशनल इनकम से फिक्स्ड है, कभी-कभी ये वेरी भी कर जाते हैं। देखो 2023 और 2024 का मैंने पेपर एनालाइज करा है, जो पिछले 2 साल का पेपर है, उसमें तो वेरी नहीं करा है, उसमें तो सेम ऐसा ही आया है, बिल्कुल सेम ऐसा है। एक एमसीक्यू आता है, एक 3 मार्कर, एक 6 मार्कर, यही पैटर्न रहता है हमारे सीबीएसई के पेपर का, ठीक है। स्टेट बोर्ड में भी यही वेटेज रहता है, 10 से 12 नंबर का हो जाता होगा या कम हो जाता होगा, इससे ज्यादा नहीं, बट सीबीएसई में यही पैटर्न चल रहा है पिछले 2-3 सालों से। तो भाई तुमको पेपर ये सोच के समझना कि 25% Macro Economics का सिर्फ इसी एक वन शॉट से हो जाएगा, तो उसी हिसाब से इस चैप्टर को लेके चलना भाई। आसान या मुश्किल तो बाद में लेंदी चैप्टर है, मतलब बहुत सारे कंसेप्ट हमें इस चैप्टर से नए नए सीखने को मिलेंगे। अभी सबसे पहले मैं ये कुछ टॉपिक्स कराने वाला हूं, पहले ये टॉपिक्स करवाऊंगा, इसमें हमारा ना आधा क्लास कवर हो जाएगा एंड इसके बाद इससे रिलेटेड जितने भी प्रीवियस ईयर आए हैं 2023 और 24 में वो करेंगे, फिर बचा कुचा जितना भी होगा वो करेंगे एंड उससे रिलेटेड पीवाईक्यूज में जितने आए हैं वो देखेंगे। ठीक है भाई, तो ये शुरू के जो तीन मिनट हैं ये तुम्हें को समझाने के लिए कि हम कैसे करने वाले हैं। National Income Accounting जो है ना, ये बहुत अलग अलग बुक्स में ना अलग अलग नामों से भी प्रोवाइडेड है, जैसे संदीप गर्ग, टी आर जैन, अलग अलग बुक्स हैं। तो इसी के ना National Income Accounting को तीन पार्ट्स में डिवाइड करके या चार पार्ट्स में डिवाइड करके उसमें पढ़ाया हुआ है। ठीक है, some basic concepts of macro economics, national income and related aggregates, methods of calculating national income, ऐसे करके तीन चार पार्ट्स में इस चैप्टर को पढ़ाया गया है। मैं तुमको एक ही चैप्टर National Income Accounting नामक उस चैप्टर में वो जितने भी तीन चार पार्ट्स जितने भी चैप्टर हैं सब तुम्हारी सप्लीमेंट्री बुक्स में सारे पार्ट्स खत्म कर देंगे इसी एक चैप्टर के थ्रू। बस सीक्वेंस शायद उससे अलग हो सकता है मेरा, बट जो मेरा सीक्वेंस है मैं उसी से ही चलूंगा एंड सारे टॉपिक्स तुम्हारे कवर हो जाएंगे। अगर तुमने पहले से कर रखा है तो तुम्हारे सारे टॉपिक्स रिवाइज हो जाएंगे, तुमने नहीं करा तो मेरे इस टॉपिक से, मेरे इस सीक्वेंस से चलना तो तुम्हारे को भी अच्छा ही लगेगा, सारी चीजें सीक्वेंस वाइज आएंगी इसमें। सबसे पहले हम देखेंगे ट्रांसफर और फैक्टर इनकम के बारे में, फिर सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम के बारे में, डोमेस्टिक टेरिटरी और नॉर्मल रेजिडेंट के बारे में, डोमेस्टिक और नेशनल इनकम, कुछ कन्वर्जन रूल्स होते हैं और तीन मेथड्स होते हैं नेशनल इनकम को कैलकुलेट करने के, income, expenditure and value added method. ठीक है, तो क्लास को स्टार्ट करते हैं, क्लास को फटाफट से स्टार्ट करते हैं एंड देखते हैं इसके अंदर क्या है। फैक्टर इनकम और ट्रांसफर इनकम के बीच का डिफरेंस क्या है? अरे सर डिफरेंस तो बाद में बताना, पहले ये बता दो कि ट्रांसफर और फैक्टर इनकम होती क्या है। एक सिंपल सी डेफिनेशन है, उसी से ही सब क्लियर हो जाएगा। डेफिनेशन भी क्या, एक सिंपल सी चीज समझ लो कि फैक्टर इनकम क्या होता है सर। फैक्टर इनकम होता है जब कोई ऐसी इनकम जो हम मेहनत से कमाते हैं, हमारा मेहनत का पैसा, मेहनत की कमाई इज फैक्टर इनकम। जो हमने मेहनत से नहीं कमाया, हमको गिफ्ट मिल गया या अनएम्प्लॉयड है हम, सरकार हमको अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस दे रही है, और भी ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं सर जो ट्रांसफर इनकम का एग्जाम्पल है। मतलब सर जो मेहनत की कमाई नहीं है, तुम्हारे पापा तुमको पॉकेट मनी दे रहे हैं, that is a transfer income. और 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 बताओ सर, कुछ बेरोजगार लोग होते हैं हमारी इकोनॉमी में, उनको सरकार अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस देती है, that is a transfer income. मैं अपनी दोस्त को गिफ्ट देता हूं, that is a transfer income. ये सब चीजें ट्रांसफर इनकम कहलाती है। एंड फैक्टर इनकम क्या होती है? मेहनत की कमाई। मैं यहाँ पर मेहनत कर रहा हूं, तुम लोगों को पढ़ा रहा हूं, PW मुझको सैलरी दे रहा है, that is a, that is a factor income. मेरे पापा की एक केमिस्ट शॉप है, ठीक है, वहां पर वो दवाई बेचते हैं, मेहनत करते हैं और सामान बेच के प्रॉफिट अर्न करते हैं, profit is a factor income. ये सब फैक्टर इनकम्स है। तो बस यही इसके बारे में इतनी ही चीज अपने को समझनी है। यही ट्रांसफर और फैक्टर इनकम में डिफरेंस होता है जो हमें समझना है। अब इसको लिखते कैसे हैं, डिफरेंस लिखेंगे कैसे, वो भी अपन इस क्लास में अभी के अभी देख लेंगे। चलो भैया, transfer income is income obtained without providing any factor input. Without any factor input हमने कोई भी फैक्टर सर्विस प्रोवाइड नहीं करी, कुछ भी प्रोडक्टिव चीज, फैक्टर इनपुट मतलब कुछ भी प्रोडक्टिव हमने प्रोवाइड नहीं करा सर, स्टिल हमको क्या हुआ, स्टिल हमको इनकम दे, इनकम मिली है, तो उसको ट्रांसफर इनकम कहते हैं। एक ऐसी इनकम जिसको हम कमाते हैं बाय प्रोवाइडिंग फैक्टर इनपुट। जब हम कुछ फैक्टर सर्विस प्रोवाइड करते हैं, कुछ फैक्टर सर्विसेज देते हैं एंड उसके बदले में हमको इनकम मिलती है, तो वो फैक्टर इनकम कहलाती है। इसको वन साइडेड इनकम भी कहा जाता है। ये वन साइडेड इनकम है। मेरी जो इनकम है सर वो टू साइडेड है। मैं मेहनत कर रहा हूं, मैं PW कंपनी के लिए मेहनत कर रहा हूं, उसके बदले में वो मुझको पैसे दे रहे हैं। तो फैक्टर इनकम कैसी होती है? टू साइडेड इनकम है। बट जब मैं अपने किसी दोस्त को गिफ्ट दे रहा हूं तो मेरे दोस्त ने उसके बदले में कुछ नहीं करा, बस मैंने ऐसे ही गिफ्ट दे दिया, तो that is a one sided income और यूनिलेटरल इनकम। इसको यूनिलेटरल कॉन्सेप्ट बोलते हैं, इसको बायलेटरल कॉन्सेप्ट बोलते हैं। अनअर्न्ड इनकम भी बोला जाता है इसको, इसको अर्न्ड इनकम बोला जाता है। अनअर्न्ड मतलब बिना मेहनत करी हुई कमाई, अर्न्ड मतलब मेहनत करी हुई कमाई। ये नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं होती और ये वैल्यू नेशनल इनकम में इंक्लूड होती है। क्यों सर ये क्यों नहीं होती? अरे तो कौन सी ऐसी कंट्री है जो अपने देश की नेशनल इनकम में ऐसी इनकम जोड़ना चाहेगी जो बिना किसी मेहनत से कमाया गया पैसा है? सरकार कहेगी ये बिना मेहनत का कमाया गया पैसा है, हम अपने नेशनल इनकम में, हम अपने जीडीपी में क्यों जोड़ें उसको? ठीक है, ये जीडीपी नेशनल इनकम क्या होता है सबके बारे में बात करूंगा, टेंशन मत लो। पूरी कंट्री की जो इनकम है ओवरऑल इनकम, उसको जनरली नेशनल इनकम बोलते हैं, बट उसकी प्रॉपर डेफिनेशन भी बताऊंगा। ठीक है, तो हमारे कंट्री की नेशनल इनकम में ये ट्रांसफर्स इनकम इंक्लूड नहीं होती एंड हमारे कंट्री की नेशनल इनकम में ये फैक्टर्स इनकम इंक्लूड होती है। एग्जाम्पल दे दो सर ट्रांसफर इनकम का। सर गिफ्ट हो गए, या फिर जो आप अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस की बात कर रहे थे जो अनएम्प्लॉयड लोगों को मिलता है, अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंसेज, इसमें क्या हो गई, जो आपको सैलरी मिल रही है, जो आपके पापा शॉप पर प्रॉफिट कमा रहे हैं, ये सारी चीजें क्या हो गई, ये फैक्टर इनकम हो गई, ठीक है ना। और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, इसके भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, ट्रांसफर इनकम के भी, फैक्टर इनकम के भी, सारे एग्जाम्पल्स दिखा दूंगा। बस याद रखना कि जितने भी एग्जाम्पल्स दिखाऊंगा ट्रांसफर इनकम के, वो कभी भी नेशनल इनकम में कैलकुलेट नहीं करे जाएंगे। जितने भी एग्जाम्पल दिखाऊंगा फैक्टर इनकम के, वो सारे नेशनल इनकम में कैलकुलेट करे जाएंगे। फटाफट सारे एग्जाम्पल्स देख लेंगे। ये एग्जाम्पल्स हैं ट्रांसफर इनकम के, सारे एग्जाम्पल्स देख लो। ट्रांसफर इनकम के क्या एग्जाम्पल हैं, गिफ्ट, चैरिटी, टैक्सेस, स्कॉलरशिप। अगर मैं कोई गिफ्ट दे रहा हूं, कहीं पे चैरिटी दे रहा हूं, चैरिटी डोनेशन दे रहा हूं, ठीक है। जितने भी टैक्सेस होते हैं इनको हमेशा याद रखना, टैक्सेस हमेशा एक ट्रांसफर इनकम होती है। क्यों ऐसा होता है सर? जो भी हम टैक्स पे कर रहे हैं सरकार को, या जनरली सरकार को ही पे करे जाते हैं टैक्सेस, है ना, गवर्नमेंट को पे करे जाते हैं, तो गवर्नमेंट उसके बदले में कोई फैक्टर सर्विस प्रोवाइड नहीं कर रहा, हम टैक्सेस पे कर रहे हैं, that is a one sided income for the government, ठीक है। तो टैक्सेस जनरली, अ, ट्रांसफर इनकम में इंक्लूड नहीं करे जाते। स्कॉलरशिप हो गई, ओल्ड एज पेंशन हो गई, financial help given to flood victims, pocket money, money received by parents from their son working abroad. कोई बच्चा, किसी पेरेंट्स का बच्चा यूएसए में काम कर रहा है, वो अपने मम्मी पापा को पैसा भिजवा रहा है, तो वो भी एक ट्रांसफर इनकम ही है, बिकॉज उसके मम्मी पापा उसके बदले में कोई फैक्टर इनपुट थोड़ी दे रहे हैं अपने बेटे को, बट स्टिल पैसा आ रहा है। अगर मैंने कोई लॉटरी में पैसा जीत लिया, मैंने गैम्बलिंग में पैसा जीत लिया, तो ये जनरली ब्लैक मनी या फिर लॉटरी वाला पैसा जो होता है ना, ये ब्लैक मनी या फिर इनके अंडर आ जाता है। एंड ये विंडफॉल गेन के अंदर कहलाता है, इसको विंडफॉल गेन भी बोलते हैं। अगर गैम्बलिंग का पैसा है तो ब्लैक मनी हो गया, लॉटरी से पैसा जीता है तो विंडफॉल गेन हो गया। विंडफॉल गेन मतलब पैसों की वर्षा हो गई, विंडफॉल गेन सर पैसा ही पैसा हो गया, पैसा ही पैसा, तो विंडफॉल गेन का पार्ट हो जाता है वो। तो बस यही सीन था। ये जितना भी होता है विंडफॉल गेन हो या गैम्बलिंग का पैसा हो, वो कभी इंक्लूड नहीं होता। अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंसेस, जो अनएम्प्लॉयड लोग होते हैं उनको अलाउंसेस मिलते हैं, वो भी ट्रांसफर इनकम होती है। Claims received from an insurance company by an injured worker, by an injured worker आएगा इधर, ठीक है। अगर कोई इंजर्ड वर्कर है, जैसे मुझे इंजर्ड वर्कर क्या कोई भी है, अगर मैं इंजर्ड हो गया एंड मैं क्लेम लेता हूं, अ, किसी इंश्योरेंस कंपनी से कि भैया मेरा इतने का ऑपरेशन हुआ है एक लाख रुपए का एंड मुझे उसके बदले में क्लेम दे दो, तो वो भी मेरी एक ट्रांसफर इनकम है, बिकॉज उसके बदले में मैंने कोई फैक्टर सर्विस प्रोवाइड नहीं करी, ठीक है ना। तो जो भी इंश्योरेंस क्लेम होता है that is also a transfer income.
इसके भी एग्जाम्पल दे दो सर, इसके भी एग्जाम्पल दे दो तो बिल्कुल दे देंगे। फैक्टर इनकम जो होती है वो नेशनल इनकम में इंक्लूड करी जाती है, हमारे देश की नेशनल इनकम में इंक्लूड करी जाती है। सर अगर आप कोई रेंट कमा रहे हो, कोई इंटरेस्ट कमा रहे हो, प्रॉफिट कमा रहे हो, वेजेस कमा रहे हो या रॉयल्टी कमा रहे हो, ये सब फैक्टर इनकम का पार्ट होंगी। रेंट मतलब हमारी कोई प्रॉपर्टी है, हमारी प्रॉपर्टी अगर कोई यूज कर रहा है तो मतलब हम उस प्रॉपर्टी को यूज करने के लिए उसको अलाउ कर रहे हैं ना, मतलब कोई ना कोई सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं ना, उसको रेंटल सर्विसेज दे रहे हैं जिसके बदले में वो हमको रेंट दे रहा है, हम उसको रहने दे रहे हैं अपनी प्रॉपर्टी में जिसके बदले में हमें रेंट मिल रहा है। तो that is a two sided income and ये फैक्टर इनकम का पार्ट होती है। कहीं पर मैंने इन्वेस्टमेंट करी है, उस इन्वेस्टमेंट मैंने बैंक में पैसा डाला है, बैंक के पैसे पर इंटरेस्ट आ रहा है, वो भी एक फैक्टर इनकम है। कहीं से प्रॉफिट कमाया, वेजेस मतलब जो मेरी सैलरी होती है, वेजेस होती हैं, वो भी मेरा फैक्टर इनकम है। रॉयल्टी क्या होता है जनरली, मैंने कोई पब्लिकेशन करी है, जैसे मैंने कोई बुक छापी है, ठीक है, अब उस बुक पर कोई अगर दूसरा पब्लिशर उसको छापना चाहता है या उसको यूज करना चाहता है तो उसके बदले में वो मुझको रॉयल्टी देगा। तो मेरी बुक को यूज करने के बदले में वो मुझको पैसे दे रहा है ना, तो that is royalty, ठीक है सर। तो इसीलिए वो भी एक फैक्टर इनकम ही कहलाती है। बोनस हो गया, gift received from an employer, अगर कोई एम्प्लॉयर जो है ना, अगर कोई एम्प्लॉयर मतलब मेरा मालिक, जैसे मेरा मालिक मतलब जो मेरी कंपनी है PW, अब इसने मुझे दिवाली पर गिफ्ट दिया या कोई ऐसा गिफ्ट दिया, तो वो भी वो किस में डाल देगा, वो भी उसका मेरा एक फैक्टर इनकम ही है। क्योंकि ये जो गिफ्ट दे रही है वो क्यों दे रही है मुझे कंपनी, क्योंकि मैंने सर्विसेज प्रोवाइड करी, मैंने टीचिंग सर्विसेज प्रोवाइड करी एंड मैंने कुछ अच्छा करा होगा तभी मुझको गिफ्ट्स दिए जा रहे हैं, ठीक है ना। तो जब भी एम्प्लॉयर के द्वारा कोई भी चीज दी जाती है ना, जो हमारा मालिक है उसके द्वारा कोई भी चीज दी जाती है, तो वो फैक्टर इनकम का ही पार्ट होती है। पेंशन और ओल्ड एज पेंशन में फर्क है, ध्यान से देखना। ये ओल्ड एज पेंशन जो होती है ना, ये तो ट्रांसफर इनकम होती है, बट जो नॉर्मल पेंशन होती है वो ट्रांसफर इनकम नहीं होती, क्योंकि नॉर्मल पेंशन जनरली किन लोगों को मिलती है, जिन्होंने पूरे साल भर 40 साल 30 साल सरकारी नौकरी में या किसी भी नौकरी में काम करा है, तो उन्होंने अपनी हिस्से की फैक्टर सर्विसेज वो प्रोवाइड कर चुके हैं, अब उनको उनके हिस्से का पैसा दोबारा से मिल रहा है। तो पेंशन किसका पार्ट है, फैक्टर इनकम का पार्ट है। ब्रोकरेज फीस हो गई, mixed income of self employed हो गई। सेल्फ एम्प्लॉयड मतलब जो लोग खुद एम्प्लॉयड होते हैं, जैसे कि इसके अंदर कौन आ जाता है, हमारा चार्टर्ड अकाउंटेंट हो गए, लॉयर्स हो गए, ये कुछ एग्जाम्पल है सेल्फ एम्प्लॉयड लोगों के जो किसी के अंडर काम नहीं करते। कोई लॉयर किसी के अंडर काम नहीं करता, लॉयर अपना खुद का मालिक होता है, सीए अपना खुद का मालिक होता है, तो वो सेल्फ एम्प्लॉयड होते हैं। तो जो उनकी इनकम होती है वो मिक्स्ड इनकम कहलाती है, तो वो भी सर फैक्टर इनकम का ही पार्ट होती है। ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं फैक्टर इनकम के, एंड ये मोस्ट ऑफ द एग्जाम्पल्स यहाँ पे मैंने कवर करवा दिए हैं। इसके अलावा ट्रांसफर इनकम के ये सारे एग्जाम्पल्स थे। ये कंसेप्ट हो गया खत्म, एक कंसेप्ट खत्म हो गया अपना जो हमने शुरू करना था, पांच सात मिनट में खत्म हो गया है। ट्रांसफर और फैक्टर इनकम। फैक्टर इनकम मेहनत की कमाई होती है, टू साइडेड इनकम होती है। ट्रांसफर इनकम बिना मेहनत की कमाई, बिना मेहनत का कमाया गया पैसा इज ट्रांसफर इनकम, वो यूनिलेटरल इनकम या वन साइडेड इनकम कहलाती है। आगे बढ़ो, आगे चलो। अब बताओ आप सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम, ये आपने इतनी इनकम इनकम की बात कर दी, ठीक है सर, इतना ज्यादा आपने इनकम इनकम बोल दिया, तो अब इनकम से आगे बढ़ो, बिल्कुल आगे बढ़ता हूं, ठीक है। अब हम बात करेंगे कि हमारी इकोनॉमी में ये इनकम फ्लो कैसे करती है, मतलब एक हाथ से दूसरे हाथ में, फिर दूसरे हाथ से तीसरे हाथ में, फिर तीसरे से चौथे, चौथे से पांचवे, और घूम फिरती रहती है, पूरे वापिस आ जाती है। मेरा दिया हुआ नोट क्या पता वापस मेरे पास घूम के आ जाए, ठीक है। ये मतलब इनकम जो है जनरली एक पर्सन से दूसरे पर्सन, इधर से इधर फ्लो करती रहती है। तो उस फ्लो के बारे में कुछ बता दो ना सर हमें, सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम के बारे में कुछ बता दो, तो बिल्कुल बताऊंगा भाई, मैं क्लास क्यों ले रहा हूं, बिल्कुल बताऊंगा तुमको। टू सेक्टर मॉडल के बारे में अपने को बात करनी है। Two sector model, two sector model में क्या होता है? टू सेक्टर मॉडल में सिर्फ दो ही दो ही सेक्टर्स इन्वॉल्व होंगे। एक होता है हाउस होल्ड और दूसरे होते हैं फर्म्स। दोनों में फर्क क्या होता है? हाउस होल्ड का जनरली काम होता है कंजम्पशन का। कंजम्पशन का मतलब कि कंज्यूम करने का। यार वो ना हाउस होल्ड ये नहीं सोचता कि प्रॉफिट कैसे कमाना है, हाउस होल्ड ये सोचता है कि उसको अपनी यूटिलिटी कैसे अर्न करनी है। हमने वहां पे पढ़ा था ना, अगर तुमको याद हो भैया, Macro Economics में अगर तुमने पढ़ा हो तो जनरली कंज्यूमर, हाउस होल्ड के अंदर कंज्यूमर्स आते हैं। तो जनरली कंज्यूमर्स क्या सोचता है कि अपनी सेटिस्फैक्शन, अपनी यूटिलिटी कैसे बढ़ाए, ना कि प्रॉफिट। तो ये सिर्फ कंजम्पशन के बारे में सोचते हैं कि क्या कंज्यूम करे, किस चीज को कंज्यूम करें जिससे हमारे को अपनी यूटिलिटी सेटिस्फाई कर पाए, जिससे हम मतलब अपनी सेटिस्फैक्शन को पूरा कर पाए। एंड वहीं फर्म्स क्या सोचती हैं, फर्म्स हमेशा प्रॉफिट मेकिंग के बारे में सोचती हैं कि हम कहां इन्वेस्टमेंट करें, किधर पैसा लगाएं कि हम प्रॉफिट कमा पाए। तो ये फर्क होता है हाउस होल्ड और फर्म्स में।
अब इन दोनों फर्म्स, हाउस होल्ड और फर्म्स के बीच में कैसे ये पैसा सर्कुलेट करता है, कैसे ये इनकम सर्कुलेट करती है, वो इस गंदे से डायग्राम से समझने की कोशिश करेंगे। और ये गंदा नहीं है, अगर तुम ये डायग्राम देख लोगे ना तो अभी मैं तुमको जितनी भी लिखने वाली चीजें हैं, एंड ये इतना फेवरेट क्वेश्चन है सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम का, मतलब ना मैं तुमको सारा नहीं कहूंगा, मैं, मैं तुम्हारे को ना जितना रेलेवेंट चीजें हैं ना थ्योरी वाली वही कराऊंगा। थ्योरी क्योंकि इस पेपर से कम आती है, जनरली पांच पांच मार्क्स का वेटेज रहता है, पांच मार्क्स की थ्योरी, पांच मार्क्स का प्रैक्टिकल, ठीक है। तो अभी का जो शुरू वाला क्लास है ना, इसमें मैं जानबूझ के प्रैक्टिकल वाला पोर्शन करा रहा हूं। रीजन बहुत सिंपल है कि शुरू शुरू में प्रैक्टिकल कर लोगे थोड़ा मुश्किल पार्ट हो जाएगा, शुरू में थोड़ी जान रहती है, है ना सर, हमारे शरीर में टेस्टोस्टेरोन और प्रोजेस्ट्रोन बन जाता है, तो थोड़ी सी जान रहती है शुरू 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 में, तो मुश्किल पार्ट शुरू में कर लेना, बाद में थ्योरेटिकल और थोड़ा सा बोरिंग पार्ट एंड में कर लेंगे। बट अभी के लिए ये एक थ्योरेटिकल पार्ट जो है वो सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम का जो बहुत ज्यादा पूछा जाता है वो ध्यान से देख लेना। समझ नहीं आ रहा क्या बना है, मुझे खुद नहीं समझ आ रहा, मैं भी समझाता हूं अभी तुमको। अब ध्यान से ना आंख नाक कान सब चीजें खोल लेना, सब चीजें देख लेना। एक सेकेंड बस, और तो कुछ नहीं है इसमें एडिटिंग वाला काम, नहीं नहीं ठीक है भाई, ध्यान से देखना प्लीज, एक सेकंड, आंख नाक कान सब खोल लेना प्लीज प्लीज प्लीज। दो सेक्टर्स थे, हाउस होल्ड और फर्म्स, एक एक करके चीजें देखेंगे, एक एक करके चीजें लेके चलेंगे। सबसे पहले क्या हुआ, सबसे पहले क्या हुआ, अगर तुमको पता हो तो हाउस होल्ड जो होते हैं ना, they are generally the owners of the factors of production. ये जितने भी अपने हाउस होल्ड होते हैं ना सर, ये जितने भी आप हाउस होल्ड की बात कर रहे थे, तो हाउस होल्ड क्या होते हैं, they are the They are the owners of the factors of production. जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं उसके ओनर्स होते हैं हमारे हाउस होल्ड। ओनर मतलब मालिक। जितने भी फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है, अब फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन ही नहीं पढ़ा हमने सेवेंथ क्लास में, एट्थ क्लास में, जब हमारी एसएसटी की मैडम फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन पढ़ाती थी सर, हमने पढ़ा ही नहीं था, तो अब पढ़ लेना। Land, labour, capital and entrepreneur, ये सारे क्या कहलाते हैं? ये सारे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन कहलाते हैं। Land, labour, capital and entrepreneur, ये सारी फैक्टर सर्विसेज हमारा हाउस होल्ड जो है किसको देता है? फर्म्स को। सबसे पहला काम होता है ये वाला, ठीक है ना, फैक्टर सर्विसेज वाला सबसे पहला काम है। ठीक है सर, इन सब फैक्टर सर्विसेज की इस्तेमाल से, इन सब फैक्टर सर्विसेज की इस्तेमाल से फर्म्स क्या करती हैं? फर्म्स रॉ मटेरियल्स को गुड्स एंड सर्विसेज में कन्वर्ट करती हैं। ठीक है, इसका प्रोसेस का एक नाम होता है जो बाद में बताऊंगा। बस करती क्या है फर्म्स, इन फैक्टर सर्विसेज की हेल्प से रॉ मटेरियल्स को गुड्स एंड सर्विसेज में कन्वर्ट करती है। फिर ये जो गुड्स एंड सर्विसेज इसने कन्वर्ट करे, वो गुड्स एंड सर्विसेज फर्म्स अब किसको बेच देती है? सर सबसे पहला साइकिल कौन सा था? सबसे पहला हुआ था ये, ठीक है, सबसे पहले ये देखने को मिला, जिसकी हेल्प से रॉ मटेरियल को गुड्स एंड सर्विसेज में कन्वर्ट करा किसने? फर्म्स ने। गुड्स एंड सर्विसेज में कन्वर्ट हो गया। अब ये गुड्स एंड सर्विसेज ये वापस दे देगा किसको? हाउस होल्ड को, क्योंकि हमको पता है कि हाउस होल्ड जनरली क्या करता है? कंज्यूम करता है, गुड्स एंड सर्विसेज कंज्यूम करता है अपनी सेटिस्फैक्शन को बढ़ाने के लिए। तो गुड्स एंड सर्विसेज चले गए हाउस होल्ड के पास। सर अब गुड्स एंड सर्विसेज अगर हाउस होल्ड कंज्यूम करेगा, चॉकलेट खाएगा, कपड़े पहनेगा, तो उसके बदले में वो पेमेंट भी तो करेगा ना, उसके बदले में payment for goods and services भी तो करेगा वो फर्म्स को। तो payment for goods and services by the household होती है। फैक्टर सर्विसेज गए, गुड्स एंड सर्विसेज बने, गुड्स एंड सर्विसेज हाउस होल्ड ने, फर्म्स ने हाउस होल्ड को बेचे, हाउस होल्ड ने उसके बदले में फर्म्स को पैसे दिए। अब फर्म्स के पास आ गए पैसे, तो फर्म्स क्या करती है, अब जो इन्होंने फैक्टर सर्विसेज हाउस होल्ड से ली थी ना, जो ये फैक्टर सर्विसेज ली थी, उनके बदले में फैक्टर सर्विसेज की पेमेंट करती है, जिसको फैक्टर पेमेंट कहा जाता है। वो होती है rent, rent, wages, interest and profit. Land को मिलता है रेंट, लेबर को मिलते हैं वेजेस, कैपिटल को मिलता है इंटरेस्ट एंड एंटरप्रेन्योर को मिलता है प्रॉफिट। तो इन सारी फैक्टर सर्विसेज को उनकी फैक्टर पेमेंट मिल जाती है। इस तरीके से ये साइकिल कंटिन्यू होती रहती है। अब दोबारा से फैक्टर पेमेंट इनके पास आ गई है, दोबारा से फैक्टर सर्विसेज जाएगी एंड ये साइकिल सर ऐसे ही गोल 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 घूमती जाएगी।
यही अपना सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम का पूरा पार्ट है। अब इसमें ये कुछ छोटी मोटी चीजें और जुड़ी हैं जिनके बारे में बता देता हूं। जब भी ना पैसों की बात होगी, जब भी पैसे इधर से उधर जाएंगे, पेमेंट जाएगी, पेमेंट होगी सर, पेमेंट पेमेंट पेमेंट, तो पेमेंट कहलाती है हमारी नॉमिनल फ्लो। उसका एक नाम होता है, उसको मनी फ्लो या नॉमिनल फ्लो कहा जाता है। तो सर ये rent, wages, interest and profit जो फर्म्स हमारे हाउस होल्ड को दे रही थी, जिसका नाम था फैक्टर पेमेंट, नाम में ही पेमेंट है, तो सर ये नॉमिनल या फिर मनी फ्लो कहलाएगा। सर जब हाउस होल्ड ने पेमेंट दी, हाउस होल्ड ने क्या दी सर? हाउस होल्ड ने पेमेंट दी, तो पेमेंट क्या कहलाएगा सर? ये भी दोबारा से नॉमिनल या फिर मनी फ्लो कहलाएगा। पेमेंट के अलावा कुछ और ट्रांसफर होता है, कुछ सामान, कुछ कॉन्क्रीट चीज, सर गुड्स एंड सर्विसेज हो गए, या उसके अलावा ये जो फैक्टर सर्विसेज थी, है ना, land, labour, capital and entrepreneur, ये सारे क्या कहलाते हैं sir? Real flow. Real flow का एक और नाम भी होता है, इसको फिजिकल फ्लो भी कहा जाता है। रियल फ्लो को ही फिजिकल फ्लो के नाम से भी जाना जाता है सर। पहला रियल फ्लो तो ये हुआ। दूसरा, जब फर्म्स ने गुड्स एंड सर्विसेज यहां पर भेजे, जब फर्म्स ने ये गुड्स एंड सर्विसेज इधर भेजे, तो गुड्स एंड सर्विसेज भी रियल फ्लो का ही पार्ट होता है। तो दो बारी रियल फ्लो देखने को मिला, जब फर्म्स से हाउस होल्ड की तरफ गुड्स एंड सर्विसेज गए, एंड जब हाउस होल्ड से फर्म्स की तरफ फैक्टर सर्विसेज गई, तो दो बार रियल फ्लो हमें देखने को मिला। ठीक है, रियल फ्लो, नॉमिनल फ्लो, दोनों चीजें खत्म। अब तीन प्रोसेसेस और होते हैं। First process is income process, उसके अलावा एक एक्सपेंडिचर प्रोसेस होता है और एक प्रोडक्शन प्रोसेस होता है। ठीक है, तो इनकम प्रोसेस क्या होता है? जनरली ये जो फैक्टर पेमेंट दी जाती है, ये जो पेमेंट है ना, ये फर्म्स के लिए तो पेमेंट है, बट हाउस होल्ड के लिए ये उनकी इनकम है। हाउस होल्ड ने अपना घर किराए पे दिया था, हाउस होल्ड ने काम करा था as a labour, house hold ने कहीं पे इन्वेस्टमेंट करी थी, या फिर वो किसी चीज का मालिक बना था, उसके बदले में हाउस होल्ड ने इनकम कमाई, रेंट कमाया, वेजेस कमाया, इंटरेस्ट कमाया, प्रॉफिट कमाया। तो ये हाउस होल्ड के लिए इनकम थी, इसीलिए ये इनकम प्रोसेस है। हाउस होल्ड ने जब पेमेंट करी, जब उसने गुड्स एंड सर्विसेज खरीदे एंड उसके बदले में जब हाउस होल्ड ने पेमेंट करी, तो वो हाउस होल्ड का एक्सपेंडिचर फेज कहलाता है। एक्सपेंडिचर मतलब खर्चा करने वाला phase, expenditure process, expenditure phase, जो मर्जी बोल लो।
और जब फर्म्स ने इन रॉ मटेरियल को गुड्स एंड सर्विसेज में कन्वर्ट करा था तो वो प्रोडक्शन प्रोसेस होता है। हमेशा। सर हमने ये तो उसमें भी पढ़ रखा है ना, अगर तुमको याद हो प्रोडक्शन फ़ंक्शन तुम्हारा इलेवेंथ क्लास का, तो प्रोडक्शन फ़ंक्शन क्या था? Conversion of input into output. तो रॉ मटेरियल्स होते हैं हमारे इनपुट, गुड्स एंड सर्विसेज होते हैं हमारे आउटपुट। तो जब रॉ मटेरियल्स को इनपुट को आउटपुट में कन्वर्ट करा गया तो वो प्रोडक्शन प्रोसेस कहलाया। सर्कुलर फ्लो की जितनी भी सारी चीज़ें थी ना, वो सब अगर तुम ध्यान से देखो, अगर तुमने कर रखा है तो सब इसी के अंदर रिवाइज हो जाएगा, सब कुछ इसी इमेज के अंदर है, सारी चीज़ें। सर्कुलर फ्लो का पूरा एक्सप्लेनेशन, जो चारों चीज़ें होती हैं, फैक्टर सर्विसेज़ दी जाती है, फिर गुड्स एंड सर्विसेज़ बनाए जाते हैं, goods and services house hold को बेचे जाते हैं, उसके बदले में हाउस होल्ड पेमेंट करता है for these goods and services, and फिर फैक्टर पेमेंट करता है हमारा फर्म्स हाउस होल्ड को। उसके अलावा ना तीन फेजेस होते हैं सर, तीन प्रोसेसेस होते हैं, इनकम प्रोसेस, एक्सपेंडिचर प्रोसेस और प्रोडक्शन प्रोसेस। सर कुछ फ्लो भी, दो नामक फ्लो भी होते हैं, रियल और नॉमिनल फ्लो, वो भी इसी ग्राफ के अंदर है, इसी गंदी सी फिगर के अंदर है। ये गंदी सी फिगर तुमको अच्छी पता है कब लगेगी? जब तुम खुद बना दोगे। जब एक बारी तुमने खुद बना दी ना, भले ही तुम्हें अच्छी लग रही हो गंदी लग रही हो, बट एक बारी खुद बना दोगे तो पूरा सर्कुलर फ्लो ऑफ़ इनकम समझ आ जाएगा। अपनी राइटिंग में, अपनी डेफिनेशन में, जैसे तुम अपनी लैंग्वेज में लिखना चाहते हो वैसे लिख देना फिर इसको, ठीक है। चलो सर मुझे नहीं लिखना आता, मैं बिल्कुल ही आ, मतलब ऐसा हूँ कि मैं आंसर लिख ही नहीं सकता, तो ये लो भाई तुम्हारे लिए आंसर भी ले आए। सर्कुलर फ्लो ऑफ़ इनकम, वो ग्राफ तो ज़रूर बनाना, वो जो सर्कुलर फ्लो का डायग्राम है वो ज़रूर बना के आना, वरना समझ लो चार नंबर के क्वेश्चन में से डेढ़ नंबर काट लेगा टीचर अगर तुम डायग्राम नहीं बना के आओगे तो। Circular flow of income refers to the continual circular movement of money and goods in the economy. कैसे पैसा, ठीक है, कैसे पैसा और गुड्स हाउस होल्ड से फर्म के बीच में रोटेट करते रहते हैं, उसी को सर्कुलर फ्लो ऑफ़ इनकम कहा जाता है। तीनों फेजेस समझा दिए, ठीक है। जब सर फैक्टर पेमेंट दी जाती है ना हाउस होल्ड्स को, rent, wages, interest and profit दिए जाते हैं, तो वो हाउस होल्ड के लिए इनकम कहलाती है, तो वो इनकम फ़ेज़ का पार्ट होगा। जब हाउस होल्ड खर्चा करता है, खर्चा करता है किस चीज़ पर, गुड्स एंड सर्विसेज़ खरीदने पर, तो वो एक्सपेंडिचर फ़ेज़ का पार्ट होता है सर। उसके अलावा जब फर्म्स रॉ मटेरियल्स को गुड्स एंड सर्विसेज़ में कन्वर्ट करती हैं, इनपुट को आउटपुट में कन्वर्ट करती हैं, तो वो प्रोडक्शन फ़ेज़ का पार्ट होता है। इसके अलावा ये तो चलो तीन फेजेस हो गए।
इसके अलावा होता क्या है, वो जो पूरा आपने डायग्राम बनाया जो समझाने की कोशिश करी वो पूरा यहाँ पे भी समझाया हुआ है, पूरा पढ़ लेना। Initially the household provide factors of production to the firms, बिल्कुल सही sir. Land, labour, land, labour, capital and entrepreneur, ये सारी चीजें हाउस होल्ड प्रोवाइड करता है फर्म्स को। उसके बदले में हाउस होल्ड उनको फैक्टर पेमेंट देती है। Further the firm sector gives goods and services to the household. Goods and services firm से हाउस होल्ड की तरफ जाते हैं and in return household sector gives payment for goods and services. सारी चीजें खत्म सर। पूरा जो आपने वो डायग्राम समझाया था, इधर से उधर गया, इधर से इधर आया, सब यहाँ पर लिखा हुआ है। Two type of circular flows होते हैं, ये बता दिया है, रियल या फिर फिजिकल फ्लो कहा जाता है, दूसरा मनी या फिर नॉमिनल फ्लो होता है। Refers to the flow of non monetary transaction. Non monetary transaction कौन से थे? Goods and services and factor services, वो दोनों हमारे रियल फ्लो थे। मनी फ्लो क्या था? जो सर फैक्टर पेमेंट करी जा रही थी and the payment for goods and services, उसके अंदर हमारा मनी फ्लो या नॉमिनल फ्लो आ गया था। ये वाला पार्ट देखो अब फटाफट से। Payment towards factors of production, payment towards factors of production, factors of towards मतलब फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन कौन से होते हैं? जो हमारे land, labour, capital and entrepreneur होता है, इनको जो पेमेंट दी जाती है वो फैक्टर पेमेंट कहलाती है। ठीक है, फैक्टर पेमेंट कहलाती है। फैक्टर पेमेंट किसके अंदर आती है? फैक्टर पेमेंट का कैटेगराइज जब हम करते हैं तो वो किसके अंदर आता है सर? फैक्टर पेमेंट हमारा रियल फ्लो के अंदर आता है या मनी फ्लो? तो भाई सिंपल सी बात है, मनी फ्लो के अंदर आता है ना, नाम में ही पेमेंट है। जो rent, royalty, interest, sorry rent, rent, wages, interest and profit, ये सब पैसे में दिए जाते हैं, मॉनेटरी ट्रांजैक्शन होती है, इसलिए मनी फ्लो कहलाता है। Payment for goods and services by the household, वो इनकम फेज होता है, एक्सपेंडिचर होता है या प्रोडक्शन फेज होता है। तो जब गुड्स एंड सर्विसेज के लिए हाउस होल्ड पेमेंट करती है, ठीक है, जब गुड्स एंड सर्विसेज के लिए पेमेंट करी जाती है हाउस होल्ड के द्वारा, हमेशा ना हमें ये जो फेज है ये हमें हाउस होल्ड के रिस्पेक्ट में रख के देखना है। फैक्टर पेमेंट है, अब क्लास क्या सोचेगी सर, फैक्टर पेमेंट, पेमेंट मतलब खर्चा, मतलब वही एक्सपेंडिचर फेज होगा।
बट नहीं, फैक्टर पेमेंट फर्म्स के लिए तो खर्चा थी, बट हाउस होल्ड सेक्टर के लिए वो इनकम थी। रेंट, इंटरेस्ट, प्रॉफिट, वेजेस, उसके लिए वो इनकम थी। तो इसीलिए जो फैक्टर पेमेंट्स होती है ना जनरली वो इनकम फ़ेज़ का पार्ट होती है, क्योंकि हाउस होल्ड के लिए वो इनकम है। बट जब house hold goods and services खरीदता है एंड उसके बदले में पेमेंट करता है, तो हाउस होल्ड जब पेमेंट करेगा तो वो हाउस होल्ड का एक्सपेंडिचर फ़ेज़ होगा। तो इसका करेक्ट आंसर है एक्सपेंडिचर फ़ेज़। ठीक है, इसका करेक्ट आंसर है एक्सपेंडिचर फ़ेज़। अब अगले कंसेप्ट की तरफ़ आऊँगा, बस एक सेकंड रुको जरा, पानी पी लूँ, एक सेकंड रुको बस। ठीक है भाई, तो दिख रहा है कितना अच्छा मैप बनाया मैंने, देख रहे हो मेरे भारत देश का मैंने कितना बढ़िया मैप बनाया है। आर्टिस्टिक स्किल्स में ज़ीरो है तुम्हारा भाई, भैया मतलब नॉर्मल सा बना दिया। रोम्बस शेप्ड होती है हमारे इंडिया की, तो हमने ये इंडिया का मैप बना दिया। अब एक नया कंसेप्ट पढ़ेंगे। देखो भैया, सर्कुलर फ्लो ऑफ़ इनकम बहुत जरूरी है, डायरेक्ट क्वेश्चन भी आता है, वो रियल और नॉमिनल फ्लो से भी कभी कभी वन मार्कर आ जाता है, कभी कभी वो इनकम एक्सपेंडिचर या फिर प्रोडक्शन फ़ेज़ से भी एक वन दो वन टू मार्कर्स का क्वेश्चन आ जाता है, और वरना बहुत बारी जो क्वेश्चन आया वो पूरा सर्कुलर फ्लो ही पूछ लेते हैं कि सर्कुलर फ्लो ऑफ़ इनकम क्या होता है, एक्सप्लेन करके बताओ। तो डायग्राम समेत वो जितनी भी सारी चीजें लिखी थी वो तुम्हें लिखनी पड़ेंगी। अब नया कंसेप्ट क्या है हमारा? नया कंसेप्ट है इकोनॉमिक टेरिटरी। क्या इकोनॉमिक टेरिटरी और हमारे देश का जो एरिया है वो सेम चीजें हैं? दोनों सेम बात है क्या सर? कि हम अगर आप बोलो इकोनॉमिक टेरिटरी तो ये रहा सर, ये मेरे पूरे भारत देश का नक्शा है एंड ये हमारा पूरा इकोनॉमिक टेरिटरी है। तो मैं तुमसे कहूँगा नहीं, ऐसा सीन नहीं होता। इकोनॉमिक टेरिटरी के अंदर हमारा भारत देश तो आता ही है, उसके अलावा भारत देश के यहाँ पे जो टेरिटोरियल वाटर्स हैं, जो उसके आसपास का वाटर बॉडीज हैं, ये भी हमारे इकोनॉमिक टेरिटरी के अंदर आते हैं। मतलब इसके आसपास जो भी इकोनॉमिक एक्टिविटी होगी वो हमारे देश की इकोनॉमिक टेरिटरी में चल रही है। और भी कुछ चीजें हैं, ठीक है। पॉलिटिकल फ्रंटियर क्या होता है, ये दोनों चीजें, पॉलिटिकल फ्रंटियर में ये सारा एरिया आ जाता है, उसके अलावा सर टेरिटोरियल वाटर्स भी होता है, और कुछ और भी चीजें होती हैं जो इकोनॉमिक टेरिटरी के अंदर आती हैं। वो कौन सी चीजें हैं ये लो फटाफट बताता हूं, ज्यादा टाइम नहीं खराब करेंगे, बस इतनी सी चीजें हैं, ठीक है। इकोनॉमिक टेरिटरी या डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर क्या है, it is the geographical territory administered by the government within which persons, goods, capital could freely circulate. ठीक है, इतनी जितनी भी इकोनॉमिक टेरिटरी हमारे सरकार के अंडर है, जिसके अंदर मैं, मेरा कोई सामान, मेरा कोई पैसा, कहीं भी फ्रीली सर्कुलेट कर सकता है, वो हमारे देश की इकोनॉमिक टेरिटरी कहलाएगी। उसके अंदर हमारे देश का नक्शा तो आता ही है कि जितना भी हमारे देश का एरिया है, उसके अलावा टेरिटोरियल वाटर्स भी आता है। सर उसके अलावा कोई अगर हमारे देश का शिप और एयरक्राफ्ट है, हमारे देश का, हमारे देश का डोमेस्टिक शिप या डोमेस्टिक एयरक्राफ्ट है एंड वो कहीं और उड़ रहा है, जैसे कि पैसिफिक ओशन में है या फिर ऑस्ट्रेलियन ओशन में है, कहीं भी है, तो वो भी हमारी डोमेस्टिक टेरिटरी का या हमारी इकोनॉमिक टेरिटरी का ही पार्ट होगा। सर हमारे देश का कोई fishing vessel, domestic fishing vessel, oil या natural gas rigs, floating platforms, ये भी कुछ नाम है जो हमारे अगर देश के होंगे, कोई हमारे देश का फिशिंग वेसल किसी दूसरे ओशन में है, ऑयल या नेचुरल गैस रिग है, फ्लोटिंग प्लेटफॉर्म्स हैं, ये वर्ल्ड में कहीं भी हो, बट ये अगर हमारे देश के हैं तो ये हमारे देश की डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट कहलाएँगे। मतलब अगर उस फ्लोटिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर मैं कुछ अर्न करूँगा, उस फ्लोटिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर अगर मेरी एक मूंगफली बेचने की दुकान होगी तो वो मैं पैसा कहाँ पर कमा रहा हूँगा? क्या वो मैं पैसा पैसिफिक ओशन में कमा रहा हूँ, पैसिफिक ओशन की टेरिटरी में कमा रहा हूँ? तो गलत आंसर होगा। वो पैसा आप इंडियन टेरिटरी में कमा रहे हो क्योंकि आप इंडियन फ्लोटिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर चना मसाला बेच रहे हो। समझ रहे हो ना बात? तो बस यही चीज है। ये दोनों डोमेस्टिक शिप्स एंड एयरक्राफ्ट्स भी हमारी डोमेस्टिक टेरिटरी का, इकोनॉमिक टेरिटरी का पार्ट है। उसके अलावा fishing vessels, oils and natural gas rigs, floating platforms of our country, ये भी डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट है। Nations embassy, consulates and military establishment, हमारे देश की कोई एम्बेसी है, इंडियन एम्बेसी है, इंडियन कॉन्सुलेट है, इंडियन मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है, वो कहीं भी हो, थाईलैंड में हो, सिंगापुर में हो, रशिया में हो, यूक्रेन में हो, कोई से भी देश में हो ना सर, वो हमारी इकोनॉमिक टेरिटरी का ही पार्ट होंगे। तो बस ये चारों को ध्यान रख लो, चारों को मेमोराइज कर लो, हमेशा याद रखना। बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि ऐसे क्वेश्चन आते हैं whether it is a part of our domestic territory और नॉट, और फिर कुछ एग्जाम्पल दे देते हैं। अभी तुम्हारे सामने एग्जाम्पल लेके आता हूं, तुम बताना, ये चारों चीजें देख लो, भले ही पॉज करके देख लो, एंड अब तुम बताओ इसका answer. Indian military establishment in Thailand, sir अगर इंडियन मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट थाईलैंड के अंदर खुली हुई है तो क्या ये थाईलैंड की डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट होगा? मैं तुम्हारे से क्वेश्चन पूछता हूं, क्या ये इंडियन डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट है? डीटी मतलब डोमेस्टिक टेरिटरी। तुम्हारा आंसर होना चाहिए बिल्कुल सर, क्योंकि ये एक इंडियन मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है and Indian military establishment is a economic territory of India. वो देश में या वर्ल्ड में कहीं भी हो, वो इंडिया की डोमेस्टिक टेरिटरी का ही पार्ट होगी सर। तो ये हमारा सही आंसर है।
Russian fishing fishing vessel in Pacific Ocean किसका पार्ट होगा सर? रशियन फिशिंग वेसल है जो पैसिफिक ओशन के अंदर है, तो वो रशियन डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट होगा, इंडियन टेरिटरी का पार्ट होगा, नन ऑफ these का पार्ट होगा, या इंटरनेशनल टेरिटरी का पार्ट होगा। तो सर आपने वो जो गंदे गंदे नाम थे ना, उनमें एक था domestic fishing vessels, oils and natural gas rigs, floating platforms. तो ये फिशिंग वेसल कौन से देश का है सर? ये फिशिंग वेसल इंडिया का है, कहां का है? साफ साफ लिखा है कि ये फिशिंग वेसल रशिया का है, रशियन है। तो रशियन फिशिंग वेसल वर्ल्ड में कहीं भी हो, वो रशिया की डोमेस्टिक टेरिटरी का ही पार्ट कहलाएगा, हमेशा वो रशियन डोमेस्टिक टेरिटरी का ही पार्ट होगा। ऑप्शन नंबर ए हमारा सही उत्तर होगा। ओके पुत्र, ओके पुत्र, option number A is the सही उत्तर। इसका भी ऑप्शन नंबर ए होगा। Spanish consulate established in India, तो ये स्पेनिश डोमेस्टिक टेरिटरी है, इंडियन डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट है। सर दोबारा से वही जो आपने चार एग्जाम्पल्स बताए थे, उसमें से एक example embassy, consulates and military establishments था, तो ये स्पेनिश कॉन्सुलेट है, तो स्पेनिश कॉन्सुलेट कहीं भी हो वो स्पेनिश डोमेस्टिक टेरिटरी का ही पार्ट होगा। ऑप्शन नंबर ए दोबारा से हमारा सही आंसर है। खत्म भैया, खत्म हो गया, बस इतनी सी पार्ट थी। डोमेस्टिक टेरिटरी में ज्यादा कंफ्यूज नहीं होना है। डोमेस्टिक और इकोनॉमिक टेरिटरी दोबारा से रिकॉल करते हैं। जितने भी हमारी कंट्री का एरिया है, पॉलिटिकल फ्रंटियर है, साथ साथ टेरिटोरियल वाटर्स। पहली चीज सर, हमारी कंट्री का शिप्स या aircrafts, domestic ships and aircrafts कहीं भी हो, वो हमारी कंट्री का ही पार्ट कहलाएंगे, हमारी इकोनॉमिक टेरिटरी का ही पार्ट कहलाएंगे। हमारी कंट्री का oils and natural gas rigs, floating platforms और, और क्या था, फिशिंग वेसल्स, ये कहीं भी हो सर, ये हमारी कंट्री के इकोनॉमिक टेरिटरी का पार्ट कहलाएंगे। चौथी चीज सर, हमारे कंट्री का, हमारे नेशन का एम्बेसी, कॉन्सुलेट या मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट कहीं भी हो, वो हमारे कंट्री का ही इकोनॉमिक टेरिटरी का पार्ट कहलाएंगे। चलो सर आप आगे चलते हैं, बहुत बातें पेल ली आपने, अब थोड़े क्वेश्चन भी पेल दो। क्या रेजिडेंट और सिटीजन एक ही बात होता है? अगर ईशान सर इंडिया के सिटीजन हैं तो क्या ये हंड्रेड परसेंट श्योर है? क्या तुम हंड्रेड परसेंट श्योरिटी से ये कह सकते हो कि ईशान सर यूएसए के रेजिडेंट नहीं हो सकते या यूएसए के रेजिडेंट हो सकते हैं? बताओ भाई। तो मैं तुमको क्या बोलूंगा, मैं कहूंगा कुछ श्योरिटी नहीं है सर, ये दोनों अलग अलग चीजें हैं। सिटीजन और resident are two different things. Citizenship हमको नहीं पढ़नी। एक आदमी किसी कंट्री का सिटीजन है या नहीं वो हमको नहीं पढ़ना, वो हमारे कंट्री के कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है।
वो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में हमारी कंट्री का सिटीजन कौन हो सकता है, वो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के पार्ट नंबर टू में स्पेसिफिकली मेंशन्ड है। तो अगर किसी को सिटीजनशिप के बारे में पढ़ना है तो वो वहां से पढ़ सकता है, ठीक है। बट हमारे कोर्स में सिटीजन वर्ड है ही नहीं, हमारे लिए सिर्फ एक ही वर्ड है, रेजिडेंट। तो हमें पढ़ना है कि रेजिडेंट होता कौन है, व्हाट इज द रेजिडेंट। और ये सर दो अलग अलग चीजें हैं। अगर मैं इंडिया का सिटीजन हूं ना तो मैं यूएसए का रेजिडेंट हो सकता हूं, ये चीज पॉसिबल है, ठीक है। तुमने एक नाम सुना होगा ना, एनआरआई, नॉन रेजिडेंट इंडियंस, ये सब चीजें वही हैं। वो नॉन रेजिडेंट इंडियंस जो होते हैं वो इंडिया के सिटीजन तो होते हैं, बट वो इंडिया के रेजिडेंट नहीं होते। इसका सबसे बढ़िया एग्जांपल जो हम एनआरआई वर्ड सुनते हैं, एनआरआई हमारे देश के रेजिडेंट तो नहीं होते, वो रेजिडेंट तो कनाडा के होते हैं, कनाडा या जो भी स्टेट जो भी कंट्री में वो रह रहे हैं, बट वो हमारे देश के सिटीजन जरूर होते हैं, ठीक है। बट जब वो वहां की सिटीजनशिप ले लेते हैं, कनाडा की या ऑस्ट्रेलिया, जहां भी वो जाते हैं, जब वहां की सिटीजनशिप ले लेते हैं तब वो एनआरआई नहीं रहते, वो उसी देश के सिटीजन बन जाते हैं। बट ये जो वर्ड है ना नॉन रेजिडेंट इंडियन, इसी से तुम रिलेट कर सकते हो कि एक आदमी रेजिडेंट तो कहीं और देश का हो सकता है एंड उसी टाइम पे वो सिटीजन इंडिया का हो सकता है, ठीक है। तो बस इतनी सिंपल सी बात है, नहीं भी समझ आया तो उड़ा दो इसको, जरूरत भी नहीं है। अपने को सिर्फ रेजिडेंट वर्ड के बारे में समझना है कि रेजिडेंट क्या होता है। एंड बस ये बताना था कि resident and citizen are two different things. Resident या नॉर्मल रेजिडेंट दोनों का मतलब एक ही है। Normal resident is said to be one. Normal resident कौन होता है? अब नॉर्मल रेजिडेंट होता कौन है सर ये बता दो। अगर मेरे देश में मेरे देश में एक आदमी आता है जो नेपाल में रहता था और अब वो इंडिया में रह रहा है, या पहले भूटान में रहता था अब इंडिया में आके रह रहा है, तो हम उसको इंडिया का नॉर्मल रेजिडेंट कब घोषित करेंगे? या कोई भी देश उसके अगर देश में कोई बाहर से आदमी आ रहा है या बाहर से कोई औरत आ रही है तो वो उसको उस अपने देश का नॉर्मल रेजिडेंट कब घोषित करेंगे? तो वो कहते हैं ये दो कंडीशन तुम सेटिस्फाई कर दो, तुम हमारे देश के नॉर्मल रेजिडेंट बन जाओगे। पहली कंडीशन क्या बोलते हैं कि तुम हमारी कंट्री में एक साल से ज्यादा रहो, ordinarily resides in the country for a period of one year. पहले तुम मेरे देश में एक साल से ज्यादा रुक कर दिखाओ, फिर तुमको रेजिडेंट बनाएंगे हम। और उसके बाद हमारे देश में ही पैसा कमाओ।
तुम्हारा जो भी इकोनॉमिक इंटरेस्ट हो, जो भी तुम खर्चा कर रहे हो, जो भी तुम कमाई कर रहे हो, वो सब हमारे देश के अंदर रहकर करो, किसी दूसरी कंट्री पर डिपेंड मत हो, यहीं पर अपना गुजर बसर करो, मतलब यहीं पर ही अपना खाना पीना, अर्निंग सोर्सेज सारे यहीं ढूंढो और एक साल से ज्यादा रहकर दिखाओ, तब हम तुमको नॉर्मल रेजिडेंट बना देंगे अपने देश का। यही दो कंडीशन सेटिस्फाई करनी होती है बस, ठीक है। तो तुमसे पूछा जाए कि ये आदमी रेजिडेंट है या नहीं, तो तुम उससे पूछना कि भाई एक साल से रह रहा है इंडिया में, तो वो कहेगा अगर हाँ रह रहा हूँ, और कुछ काम धंधा करता है, पैसे वैसे कमाता है, तो वो कहेगा हाँ भाई यहीं पे स्टूडियो में काम करता हूँ। तो मैं कहूंगा चलो भैया तू तो इंडियन रेजिडेंट है, तेरे को मैं इंडियन रेजिडेंट बोल सकता हूँ। बस यही सिंपल सी बात थी रेजिडेंट के बारे में। ये देखो इसमें बताओ, Sahil stays in Afghanistan for three years, Afghanistan में रह रहा है साहिल तीन साल से, and also earns ten thousand per month in that country, and उस कंट्री के अंदर वो हर महीने दस हजार रुपए भी कमा रहा है। तो ये जो साहिल भाई है, ये जो पहले जहांगीरपुरी में रहते थे दिल्ली में, अब ये अफगानिस्तान शिफ्ट हो गए हैं, ठीक है, एंड अफगानिस्तान शिफ्ट होकर तीन साल से ज्यादा, मतलब एक साल से ज्यादा सर वहां पर रह रहा है। और दूसरी चीज क्या है सर कि वहां पर अपनी अर्निंग सोर्स भी, इकोनॉमिक इंटरेस्ट भी इसने अफगानिस्तान के अंदर ढूंढ लिया है। तो ये जो साहिल होगा ये कहां का डोमेस्टिक रेजिडेंट कहलाएगा, कौन सी कंट्री का डोमेस्टिक रेजिडेंट कहलाएगा साहिल, बता देना जरा प्लीज, चैट बॉक्स में बताया करो आंसर्स कुछ, ठीक है। एटलीस्ट जो पीवाई क्यूज करते हैं उन्हीं के आंसर बता दिया करो कि आंसर समझ आ गया या आंसर मैंने लिख के करा। प्लीज करो यार, ये चीजें करा करो, एटलीस्ट इतना बताया करो कि हाँ सर आंसर्स हमने खुद लिख लिए या आंसर्स हमको समझ आ गए, जरूरी है वो चीज। अब ना देखो क्या हो गया सर, आपने तो बोल दिया, आपने तो ये सिंपल बात बोल दी, एक साल से ज्यादा रहे, यहाँ पे इकोनॉमिक इंटरेस्ट तेरा होना चाहिए, तो हम तेरे को अपने कंट्री का डोमेस्टिक रेजिडेंट बोल देंगे, हम हम अपनी कंपनी का डोमेस्टिक रेजिडेंट या नॉर्मल रेजिडेंट बोल देंगे। बट कुछ स्पेशल केसेस भी आते हैं, कुछ एक्सेप्शंस भी आते हैं, तो उसमें से एक एक्सेप्शन है ये वाला, special case of international organisation and embassies. इसको मैं एग्जांपल से समझाता हूं तुमको, जैसे कि Amit works in United Nations Organization situated in Delhi. And एक और अमित आ गया, अब Ashish. Ashish works in American embassy, American embassy situated in New Delhi. तो इन दोनों केसेस के अंदर जो अमित और आशीष हैं, सर सिंपल बात हमको क्या दिखाई दे रही है कि अमित जी जो हैं वो यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं। वो भले ही इंडिया के अंदर रह रहे हैं बट उनका इकोनॉमिक इंटरेस्ट इंडिया में लाई नहीं करता, क्योंकि वो यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं। एंड सर आशीष जी जो हैं वो अमेरिकन एम्बेसी में काम कर रहे हैं, तो अमेरिकन एम्बेसी तो हमें पता है कि अमेरिका की इकोनॉमिक टेरिटरी का पार्ट है, तो आशीष जी तो अमेरिका की टेरिटरी में काम कर रहे हैं एंड उनका इकोनॉमिक इंटरेस्ट भी वहीं पर है। बट मैं दोनों अमित और आशीष को पता है क्या बोलूँगा, मैं कहूँगा ये दोनों अमित और आशीष इंडियन रेजिडेंट्स हैं। मैं स्टिल इनको इंडियन रेजिडेंट्स का दर्जा दूँगा। क्यों इनको मैं इंडियन रेजिडेंट्स कहूँगा? रीजन बहुत सिंपल है, क्योंकि ये यूएनओ का ऑफिस दिल्ली में सिचुएटेड था एंड ये अमेरिकन एम्बेसी का ऑफिस भी दिल्ली में सिचुएटेड था। तो अगर ये सिटीजन्स, अगर ये दोनों अमित और आशीष इंडिया के सिटीजन्स थे, भले ही ये किसी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में या फिर किसी दूसरी फॉरेन एम्बेसी में काम कर रहे हों, बट अगर वो फॉरेन एम्बेसी उन्हीं के देश में जहाँ से वो बिलोंग करते हैं, जहाँ के वो सिटीजन है, अगर उसी देश में वो एम्बेसी या फिर फॉरेन ऑर्गेनाइजेशन उसी देश के अंदर है ना, तो वो हमारे जिस देश के वो सिटीजन थे वहीं के ही रेजिडेंट कहलाएँगे, ना कि यूएनओ मतलब इंटरनेशनल और अमेरिकन सिटीजन नहीं है ये, वो अमेरिकन रेजिडेंट, ठीक है, ये इंडियन रेजिडेंट्स कहलाएँगे। एक तो ये एक्सेप्शन वाला केस था, इसके अलावा एक बॉर्डर वर्कर्स वाला केस है, इसको भी एग्जाम्पल से समझेंगे। बॉर्डर वर्कर्स वाला कौन सा है, कौन था? Surendra. Surendra lives in Nepal and crosses border to work in Sikkim on daily basis. Confuse हो गए सर, कंफ्यूजन हो गया सर। क्या कंफ्यूजन हुआ? तो कंफ्यूजन ये हो गया, अब ये सुरेंद्र कहाँ का रेजिडेंट कहलाएगा? रहता ये नेपाल में है, डेली सिक्किम मतलब इंडिया के अंदर आकर ये काम करता है। कंफ्यूज कर दिया सुरेंद्र ने तो हमें कि भाई तू रहता तो नेपाल में है और डेली काम उसका इकोनॉमिक इंटरेस्ट इंडिया में लाई करता है, तो ये सुरेंद्र को हम कहाँ का रेजिडेंट कहलाएंगे? तो सुरेंद्र रेजिडेंट कहलाएगा नेपाल का। He will be a Nepali resident. Nepali resident क्यों कहलाएगा? क्योंकि सर इस वाले केस में, ये जो बॉर्डर वर्कर्स वाला केस होता है ना, इसमें जो भी वर्कर होता है वो उस कंट्री का रेजिडेंट कहलाता है वेयर ही और she lives, जहां पर वो रहता है, ना कि जहां पर वो काम करता है। जहां पर वो काम करता है उस जगह को उसका रेजिडेंट, वहां का रेजिडेंट नहीं मानते उसको, जिधर वो रहता है इसीलिए उसको नेपाल का रेजिडेंट माना गया हमारे सुरेंद्र भाई को। ओके सुरेंद्र भाई। Special case of countries representatives, diplomats, military chiefs etcetera. अब हमारे कंट्री के, हमारे इंडिया के, हमारा इंडिया के रिप्रेजेंटेटिव्स, रिप्रेजेंटेटिव्स कौन होते हैं सर? ये जो फॉरेन मिनिस्टर्स हैं, फॉरेन सेक्रेटरीज हैं, ये सब हमारे कंट्री के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, हमारे इंडिया के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं। उसके अलावा सर बहुत सारे डिप्लोमेट्स भी होते हैं, ठीक है, बहुत सारे आईएएस ऑफिसर्स, आईएफएस ऑफिसर्स जो दूसरी कंट्रीज में काम करते हैं वो हमारे कंट्री के ही डिप्लोमेट्स होते हैं। सर बहुत सारे मिलिट्री चीफ्स भी होते हैं, है ना। इसके अलावा भी बहुत सारे हमारे देश के अपॉइंटेड ऑफिशियल्स होते हैं जो दूसरे कंट्री में जाकर काम करते हैं, ठीक है। तो हमें डरना नहीं है, हमें बिल्कुल नहीं डरना इनका नाम सुन के। तो हमारी कंट्री के ये रिप्रेजेंटेटिव हो, डिप्लोमेट्स हो, मिलिट्री चीफ्स हो, ये कहीं पर भी जाकर काम करे, नॉर्थ पोल में जाकर काम करे, मतलब नॉर्थ पोल में जाके इनको अपना कोई कंसाइनमेंट करना पड़े, या फिर यूक्रेन में जाना पड़े, या फिर बेलारूस में जाना पड़े, कोई से भी कंट्री में इनको जाना पड़े, बट ये इंडिया के रिप्रेजेंटेटिव डिप्लोमेट्स या मिलिट्री चीफ्स है ना, तो इसीलिए सर ये हमेशा इंडिया के ही रेजिडेंट कहलाते हैं।
मतलब इस बारे में हमको क्या समझना है, अगर हमारी सरकार ने, हमारी गवर्नमेंट ने किसी को स्पेशल ऑर्डर पर बाहर भेजा है, ठीक है, इन सबको special order by the government के द्वारा बाहर भेजा जाता है, एक साल के लिए, दो साल के लिए, तीन साल के लिए, तो सर इसीलिए ये लोग कौन होते हैं, ये इंडिया के ही रेजिडेंट कहलाते हैं। ठीक है भाई, ठीक है भाई साहब, अब देखते हैं कितना समझ आया तुमको। Russian diplomat working in Malaysia, तो हमने क्या देखा, डिप्लोमेट है, डिप्लोमेट कहाँ का है, रशिया का, रशियन डिप्लोमेट है, तो ये कहीं भी जाकर काम करे, मलेशिया, थाईलैंड, सिंगापुर, कहीं भी जाकर काम करेगा, ये हमेशा रशिया का ही रेजिडेंट कहलाएगा। He will always, he और she will always be a Russian resident. Vinod working in Nepal on daily wages, residing in Bihar, crosses border on daily basis. तो ये विनोद कहाँ का रेजिडेंट है? Vinod is the resident of which country? Sir Vinod Nepal में काम करता है, बट विनोद रहता कहाँ है? आपने अभी कहा ये जो डेली वेजेस वर्कर वाले होते हैं, जो डेली बॉर्डर क्रॉस करते हैं, वो जिधर रहते होंगे, क्योंकि ये रहता है बिहार के अंदर एंड बिहार है इंडिया के अंदर, तो इसीलिए sir Vinod will be considered as the resident of India. ये विनोद जो है वो रेजिडेंट ऑफ इंडिया कहलाएगा। Suresh working in Spanish embassy located in New Delhi. Suresh जो है इंडिया का सिटीजन है एंड वो स्पेनिश एम्बेसी में काम करता है जो कि न्यू दिल्ली के अंदर है। तो सुरेश जो होगा वो कहाँ का रेजिडेंट कहलाएगा, कौन से देश का रेजिडेंट कहलाएगा सर? क्योंकि Suresh is a citizen of India. Sir वो स्पेनिश एम्बेसी मतलब स्पेनिश इकोनॉमिक टेरिटरी में काम कर रहा है, बट वो स्पेनिश एम्बेसी इंडिया के अंदर है, तो आपने इसका एक स्पेशल केस बताया था एंड सुरेश इंडिया का ही रेजिडेंट कहलाएगा। ये बहुत कंफ्यूजन क्रिएट करता है ये वाला क्वेश्चन, इसीलिए भाई मैंने स्पेसिफिकली बताया है, प्लीज इसको ध्यान रखना, प्लीज इसको भूलना मत। Special case of international organisation and embassies वाला, ठीक है, ये बहुत ज्यादा कंफ्यूजन डालता है पेपर में, तो इसको ध्यान से याद कर लेना।
डोमेस्टिक और नेशनल इनकम क्या होती है। अब ना हमने डोमेस्टिक टेरिटरी और कौन सा कंसेप्ट समझा, डोमेस्टिक टेरिटरी जिसको इकोनॉमिक टेरिटरी भी कहते हैं, एंड नॉर्मल रेजिडेंट जिसको डोमेस्टिक रेजिडेंट भी कहा जाता है। अब इसके बाद इन्हीं से रिलेटेड ना कुछ कंसेप्ट्स हैं जो डोमेस्टिक इनकम और नेशनल इनकम फाइंड आउट करने में हेल्प करते हैं, बस उनको स्टार्ट करते हैं अब उन कंसेप्ट्स को भी। ठीक है, तो अब हम डोमेस्टिक और नेशनल इनकम, देखो अगर हमें डोमेस्टिक टेरिटरी और नॉर्मल रेजिडेंट के बारे में पता लग गया है ना, तो हम डोमेस्टिक और नेशनल इनकम में आगे कभी कंफ्यूज नहीं होंगे। सिंपल बात इतनी समझनी है, पहले डोमेस्टिक इनकम के बारे में समझते हैं। वो बात वो बात ये है, डोमेस्टिक इनकम क्या कहलाती है, इसका एक फॉर्मूला भी होता है, इसका पूरा नाम भी बताऊंगा। डोमेस्टिक इनकम को एनडीपी एट एफसी कहा जाता है। अब ये क्या बड़ा सा नाम ले दिया, सब बताऊंगा, बट बेसिक समझो पहले। डोमेस्टिक इनकम क्या है, वो इनकम जो हमारे देश की इकोनॉमिक टेरिटरी के अंदर कमाई जा रही है। So what is India's domestic income? India's domestic income is that income which is earned within the India's economic territory. बस उसको कोई भी कमाए, चंदू चाइना से आया हो, इरफान बांग्लादेश से आया हो, कोई भी कहीं से भी कोई से भी देश से आया हो, उससे फर्क नहीं पड़ता, कहीं का भी रेजिडेंट हो, बट अगर वो हमारे देश के अंदर पैसा कमाया जा रहा है, हमारी इकोनॉमिक टेरिटरी के अंदर पैसा कमाया जा रहा है, तो वो डोमेस्टिक इनकम का पार्ट होगा। Income earned within the domestic territory, तो सर वो डोमेस्टिक इनकम का पार्ट होगा। It is earned either by resident और नॉन रेजिडेंट। सर इसमें जो इंपॉर्टेंट फैक्टर है, नेसेसरी फैक्टर है, वो है डोमेस्टिक टेरिटरी। बस डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर कमाओ, चाहे रेजिडेंट कमाए चाहे नॉन रेजिडेंट कमाए, we don't give a damn, हमको नहीं फर्क पड़ता। वैसे ही नेशनल इनकम में इसी का उल्टा हिसाब है। नेशनल इनकम कहता है कि डोमेस्टिक टेरिटरी जाए अभी बाहर, डोमेस्टिक टेरिटरी इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है नेशनल इनकम के लिए। वो कहती है कि भैया रेजिडेंट कमाए तो मैं इंक्लूड करूंगी अपनी इनकम के अंदर। नेशनल इनकम कहती है कि रेजिडेंट के द्वारा कमाई जानी चाहिए, जो भी हमारे देश का रेजिडेंट हो। अब वो कहीं भी रहे, इंडिया में, यूएसए में, किधर भी किसी भी इकोनॉमिक टेरिटरी में वो कमा रहा हो पैसा, बट अगर वो हमारे देश का रेजिडेंट है तो वो नेशनल इनकम के अंदर इंक्लूड हो जाएगी उसकी value. It is the factor income earned by the normal resident. Normal resident के द्वारा कमाई गई इनकम नेशनल इनकम के अंदर आती है। अब वो income within the domestic territory हो या आउटसाइड हो, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। जैसे डोमेस्टिक इनकम के टाइम पर हमको रेजिडेंट या नॉर्मल रेजिडेंट से फर्क नहीं पड़ता था, वैसे ही नेशनल इनकम के टाइम पर हमको सिर्फ रेजिडेंटशिप से फर्क पड़ता है कि ये यहाँ का रेजिडेंट होना चाहिए। अब वो भले ही डोमेस्टिक टेरिटरी में कमाए या डोमेस्टिक टेरिटरी के बाहर कमाए, हमें फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, <coughs> सॉरी गाइस, डोमेस्टिक इनकम का एक फुल नेम होता है, this is the pet name of domestic income. What is the full name of domestic income? उसको बोला जाता है net domestic, net domestic product at factor cost. National income का भी एक फुल नेम होता है, इसको बोला जाता है net national product at factor cost. Net national product at factor cost. ठीक है सर, इसको इस नाम से जाना जाता है, इसको इस नाम से आपने हमको बता दिया, आपका धन्यवाद हो। बट इनका मतलब क्या होता है, तो मैं कह रहा हूं बस आधा घंटा रुक जाओ, इन सब चीजों का मतलब बता दूंगा कि net national product, factor cost, factor cost क्या होता है, इन सब के बारे में बता दूंगा, बस आधा घंटे का इंतजार कर लो। और डोमेस्टिक इनकम में क्या होता है, डोमेस्टिक इनकम कौन सी है सर? ये होती है, अगर मैं इसका एक नाम बोलना चाहूं तो डोमेस्टिक इनकम के लिए क्या वर्ड यूज करेंगे, नेशंस इनकम, मतलब हमारे देश की जो नेशन के अंदर, हमारे देश की इकोनॉमिक टेरिटरी के अंदर, रुक जाओ ये नहीं, इसको बोलते हैं नेशन टेरिटरीज इनकम। कौन सी इनकम जो हमारे देश की टेरिटरी के अंदर कमाई जा रही है, उस इनकम को डोमेस्टिक इनकम कहते हैं। जो हमारे देश की टेरिटरी से जिसे फर्क नहीं पड़ता, जो है नेशन रेजिडेंट्स इनकम, जो रेजिडेंट के द्वारा कमाई गई इनकम है वो नेशनल इनकम कहलाएगी सर। ठीक है, जो रेजिडेंट के द्वारा कमाई गई है, वो रेजिडेंट यहां का हो, बाहर रेजिडेंट हमारी डोमेस्टिक टेरिटरी में कमाए पैसा या बाहर कमाए, उससे फर्क नहीं पड़ता। अब ये इसका पूरा नाम है, बस एक बार ही देख लो, आधे घंटे के अंदर तुम्हें इसका मतलब भी समझ आ जाएगा, नेट क्या होता है, नेशनल क्या होता है, सब चीजें।
बस पहले इसका डिफरेंस बताना था, वो अपन ने बता दिया। अब देखो यहाँ पे आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट। देखो अब हमारा ना एक घंटे के अंदर जितना रेलेवेंट चीजें था ना प्रैक्टिकल पोर्शन के लिए जो हमको रेलेवेंस चाहिए थी वो हमने कर ली है। अब आएंगे प्रैक्टिकल पोर्शन पे। अभी कितना हो गया भैया, एक घंटा कुछ हो गया है ना, एक घंटा कितना हुआ है, पांच शायद है, तो एक घंटा हो गया है। एंड अब हम नेशनल इनकम का प्रैक्टिकल पोर्शन स्टार्ट करेंगे। तो अब अगर पॉज लेना है तो पॉज ले लेना, अब क्योंकि पॉज मत लेना, मतलब अब, अब जितना लेना है पॉज ले लो। इसके बाद अब कंटिन्यूएशन में चलाना वीडियो को बहुत जरूरी है, क्योंकि ना बेसिक जितना बताना था मैंने बता दिया। अब आते हैं तगड़े क्वेश्चंस पे, न्यूमेरिकल्स पे, उसके बाद जो है ना छुटपुट बच जाएगा। तो अब एक घंटे के बाद अपनी कुर्सी की पेटी टाइट कर लेना और जो भी कॉफी, चाय कॉफी जो भी पीनी है पी लेना। अब मत उठना, इसके बाद मत उठना वरना तुम्हारे को दिक्कत होगी। न्यूमेरिकल्स में जितनी ज्यादा देर बैठे रहो, जितनी मैं प्रैक्टिस करवा रहा हूं उतनी करते रहना। कन्वर्जन रूल्स हैं। अब ये कन्वर्जन रूल्स में ना ये कुछ ग्रॉस लिखा है, नेट लिखा है, नेशनल लिखा है, डोमेस्टिक लिखा है, प्रोडक्ट प्रोडक्ट नहीं, कुछ नहीं समझ आ रहा सर, कुछ भी क्लियर नहीं हो रहा मुझे, ठीक है। तो मैं तुमको क्या कहूंगा, <coughs> पहले दो तीन चीजों के मतलब समझ लो। वो दो तीन चीजें क्या हैं। पहली चीज है डेप्रीसिएशन। डेप्रीसिएशन का पहले मेरी क्लास मतलब समझ ले। डेप्रीसिएशन क्या होता है सर? डेप्रीसिएशन होता है decrease in the value of fixed assets. जो हमारे फिक्स्ड एसेट्स होते हैं जैसे कि मशीनरी, अ, या और भी सारी चीजें होती है सर। जनरली मशीनरी का देखते हैं कि डेप्रीसिएशन ऑफ मशीनरी होता है। हमने अकाउंटेंसी में भी मशीनरी जब बनाया था ना, अ, डेप्रीसिएशन जब पढ़ा था, तो वहां पे जनरली डेप्रीसिएशन ऑफ मशीनरी देखा जाता है। तो फिक्स्ड एसेट्स जो जनरली हमारे होते हैं वो डेप्रीशिएट होते हैं, उनकी वैल्यू कम होती रहती है साल दर साल, तो उसी को डेप्रीसिएशन कहा जाता है। That is known as depreciation. Consumption of fixed capital और फिक्स्ड एसेट, ये इसका एक नाम होता है। इसका एक दूसरा नाम भी होता है करंट रिप्लेसमेंट कॉस्ट। तो डेप्रीसिएशन के एक तो खुद डेप्रीसिएशन एक नाम होता है, उसके अलावा consumption of fixed capital, consumption of fixed asset और करंट रिप्लेसमेंट कॉस्ट, ये सारे डेप्रीसिएशन के ही नाम हैं। What is net factor income from abroad? Net factor income from abroad क्या होता है? तो सर जितनी भी फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड है minus factor income paid to abroad. जैसे कि सर फैक्टर इनकम कौन सी थी? मेहनत की कमाई। जैसे सर हमारे देश में आया एक फॉरेनर, फॉरेनर ने आकर यहां से खरीदी चॉकलेट, ठीक है, मेरी थी दुकान चॉकलेट की, तो फॉरेनर ने मुझे दी पेमेंट।
फॉरेनर की जो पेमेंट है, जो यूएस का सिटीजन आया था, उसने मुझे पेमेंट दी है, मेरी कोई वो तो नहीं है सर, ट्रांसफर इनकम तो नहीं है, फैक्टर इनकम है ना, मेहनत का पैसा है मेरा, बट ये किसके द्वारा आई है, किसी फॉरेनर के द्वारा आई है, तो ये फॉरेन इनकम है। बाहर के देश की इनकम हमारे पास आई, बाहर के लोगों की इनकम हमारे पास आई, तो that is factor income from abroad. उसका उल्टा हो जाए, अब हमारे गुज्जू भैया हैं एंड वो चले गए हैं यूएसए में, वहां पे जाके उन्होंने चॉकलेट खरीदी, तो वो हमारे देश की फैक्टर इनकम को बाहर भेज रहे हैं, बाहर अब्रॉड में भेज रहे हैं, तो उसको बोला जाता है factor income paid to abroad. बस यही है, factor income from abroad minus factor income to abroad कर देंगे तो एनएफआईए का वैल्यू आ जाएगा, net factor income from abroad का वैल्यू आ जाएगा। ये सारी टर्म्स का मतलब समझ लो। नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस क्या होता है? नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस का फॉर्मूला होता है इनडायरेक्ट टैक्सेस माइनस सब्सिडीज। क्या होता है सर एनआईटी का फॉर्मूला, नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस का फॉर्मूला? तो सर जितने भी हमारे देश में इनडायरेक्ट टैक्सेस हैं, कौन कौन से हैं सर? एक तो जीएसटी सबसे बड़ा है, उसके अलावा कुछ टाइप ऑफ एक्साइज ड्यूटीज अभी भी लगती हैं, और भी मोस्टली तो जो इनडायरेक्ट टैक्सेस थे वो जीएसटी के अंदर ही आ गए हैं। तो सबसे बड़ा इनडायरेक्ट टैक्स है जीएसटी। तो सर जितने भी इनडायरेक्ट टैक्सेस होंगे उन सबका टोटल माइनस सरकार जितनी भी सब्सिडीज देती है, सिलेंडर पे सब्सिडी मिलती है, बिजली पे सब्सिडी मिलती है, और भी बहुत सारी चीजें हैं जिन पे सब्सिडीज मिलती है, ठीक है। तो जितने भी इनडायरेक्ट टैक्सेस हैं माइनस सब्सिडीज हैं, उसको बोलते हैं नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस और एनआईटी। तो एनएफआईए और एनआईटी प्लीज ध्यान से करना। डेप्रीसिएशन तो गिवन होगा तुमको क्वेश्चन में, डेप्रीसिएशन की वैल्यू गिवन होगी, गिवन नहीं होगी तो डेप्रीसिएशन का फॉर्मूला तुमने अकाउंटेंसी में पढ़ा होगा, डेप्रीसिएशन का फॉर्मूला नहीं पढ़ा तो देख लो भैया, डेप्रीसिएशन का फॉर्मूला वैसे अकाउंटेंसी में पढ़ाते हैं, बट फिर भी देख लो, जो भी वैल्यू होगी फिक्स्ड एसेट की, फिक्स्ड एसेट की जो भी वैल्यू होगी, जैसे दस हजार रुपए का खरीदा है, माइनस स्क्रैप वैल्यू, जब वो खराब हो गया तो कबाड़ी को जब बेचा तो दस हजार की चीज सौ रुपए में बिक गई, तो स्क्रैप वैल्यू को माइनस करेंगे, divided by number of years, कितने साल उसको इस्तेमाल करा। तो सर ये फॉर्मूला लगा के डेप्रीसिएशन का वैल्यू निकल जाता है। मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस में तुमको डेप्रीसिएशन का वैल्यू दे रखा होगा, नहीं दे रखा तो तुम ऐसे निकाल लेना। जैसे कि दस हजार की हमने मशीन खरीदी थी, बाद में जब कबाड़ी को बेची, स्क्रैप वैल्यू मतलब कबाड़ी को जब बेची तो वो हजार रुपए की बिक गई, ठीक है सर। और कितने साल उसको इस्तेमाल करा आपने, कितने साल उसका यूज करा, तो दस साल मैंने उसका इस्तेमाल करा, तो ये हो गया आठ हजार, सॉरी दस हजार माइनस एक हजार हो गया नौ हजार डिवाइडेड बाय दस, तो 900 जो वैल्यू आई ये मेरे डेप्रीसिएशन की वैल्यू है। ठीक है, ये एक डेप्रीसिएशन का फॉर्मूला होता है, तो प्लीज याद रख लेना। मोस्ट ऑफ द केसेस में डेप्रीसिएशन दिया ही होता है, बट मैंने एक दो पीवाईक्यूज ऐसे देखे हैं जिनमें डेप्रीसिएशन हमें खुद निकालना पड़ता है, इसीलिए तुमको फॉर्मूला बता दिया है। चलो भैया आप टाइम वेस्ट मत करो, ये तीनों कंपोनेंट्स आपने बता दिए। अब ये तीनों कंपोनेंट्स होते क्या हैं? एनएफआईए, डेप्रीसिएशन और एनआईटी, ये तीनों ना कनेक्टिंग लिंक्स हैं, ये किसी दो चीजों को जोड़ने के लिए इस्तेमाल करे जाते हैं, बस ये याद रख लो सर, ये ना किसी दो चीजों को जोड़ने के लिए इस्तेमाल करे जाते हैं, फेविकोल है ये, बट अब किसका फेविकोल है वो हमको याद करना है, वो हमको थोड़ा सा रटना पड़ेगा भाई, रटना पड़ेगा। एक बार ही रट लोगे बाद में तुम्हारे को हेल्प होती ही रहेगी, एक बार ही याद कर लो बस, ठीक है। मैं क्यों रटवा रहा हूं, मैं करवाने को पूरी थ्योरी भी करवा सकता हूं कि ग्रॉस में से नेट माइनस करते हैं तो डेप्रीसिएशन आता है, बट मत करो यार, क्यों इतना टाइम वेस्ट करना है। सिंपल सी बात है कि सर ग्रॉस जो है ना, जितनी भी वैल्यूज मैंने ऊपर लिखी है ना, ये प्रोडक्ट वाली छोड़ के, क्योंकि प्रोडक्ट और प्रोडक्ट सेम होता है। अभी बताता हूं इसका मतलब क्या है, प्रोडक्ट और प्रोडक्ट क्या सेम है, दो मिनट दो, अभी सब समझ आ जाएगा। बस जितनी भी वैल्यूज ऊपर लिखी है ना, ये सब बिगर वैल्यूज हैं, जनरली ये बिगर वैल्यूज होती हैं, इसलिए मैंने इनको ऊपर लिख दिया। कभी-कभी ये छोटी भी हो जाती है, बट मान के चलो। एंड नीचे वाली वैल्यूज हैं छोटी वैल्यूज, इसलिए मैंने इनको नीचे लिख दिया। तो सर जब हमें छोटी से बड़ी वैल्यू की तरफ जाना पड़ेगा ना, छोटी से बड़ी पे जाने के लिए हम कुछ ऐड करेंगे, बड़ी से छोटी पर आने के लिए हम कुछ सब्ट्रैक्ट करेंगे। छोटी से बड़ी पर जाने के लिए कुछ ऐड होगा, बड़ी से छोटी पर आने के लिए कुछ सब्ट्रैक्ट होगा, सेम वही चीज। तो अब बड़ी वैल्यूज क्या है उनको याद कर लो। डेप्रीसिएशन के बीच का कनेक्टिंग लिंक है ग्रॉस, ओ डेप्रीसिएशन किन के बीच का कनेक्टिंग लिंक है? ग्रॉस और नेट के बीच का, ठीक है। तो अगर सर हमारे पास ग्रॉस वैल्यू गिवन है एंड हमको नेट वैल्यू निकालनी है तो हम डेप्रीसिएशन को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, क्योंकि बड़े से छोटे पर आना है। सर नेट वैल्यू गिवन है एंड हमको ग्रॉस निकालनी है तो सर छोटे से बड़े वैल्यू पर जाना है तो ऐड कर देंगे डेप्रीसिएशन को, क्योंकि वो उनके बीच का कनेक्टिंग लिंक था। सर नेशनल वैल्यू गिवन है, डोमेस्टिक निकालनी है तो ये net factor income from abroad को माइनस कर देंगे, क्योंकि सर ये बड़े से छोटे पर आ रहे हैं हम। डोमेस्टिक से नेशनल पर जाना है तो एनएफआईए को ऐड कर देंगे। प्रोडक्ट में कुछ नहीं है, हटा दो प्रोडक्ट को। Market price is the bigger value और factor cost is the smaller value. देखो मैं तुमको पहले ही बता रहा हूं, ये बड़ी छोटी हो सकती है, ऐसा नहीं है कि मार्केट वैल्यू हमेशा ही बड़ी होती है या फैक्टर, फैक्टर कॉस्ट हमेशा ही छोटी होती है। बस याद करने के तरीके के लिए बोल रहा हूं, मुझको ऐसे याद हुआ था इसलिए तुम भी ऐसे ही याद कर लो।
कि भैया बिगर वैल्यू है ना तो सर याद रहेगा अब ना, क्योंकि हम भूल जाते हैं कि एनआईटी को किससे सब्ट्रैक्ट करना होता है, एनआईटी एफसी से सब्ट्रैक्ट होता है या एमपी से होता है। तो अगर तुमको ये याद रहेगा ना कि बिगर वैल्यू ऊपर थी और एमपी ऊपर है, मार्केट प्राइस ऊपर है, एंड हमें एमपी से एफसी पर आना है, छोटी वैल्यू की तरफ आना है, तो बड़ी से छोटी पर आने के लिए जो उनके बीच का कनेक्टिंग लिंक था NIT, net indirect taxes subtract होगा। सर छोटी से बड़ी वैल्यू पर जाना है, छोटी है फैक्टर कॉस्ट, इससे बड़ी वैल्यू की तरफ जाना है तो NIT net indirect taxes add होगा। तो ये याद करने का एक छोटा सा तरीका था जिससे तुम कर सकते हो। एंड ये प्लीज कन्वर्जन रूल्स अभी तक मैंने कुछ नहीं कहा, रट लो, बट इनको थोड़ा सा याद कर लो, इनको थोड़ा सा करना पड़ेगा याद, बहुत हेल्प करेंगे आगे चीजें में, आगे चीजें समझने में। एंड इनको हम ज्यादा डीप पढ़ेंगे कुछ फायदा नहीं है, पेपर में कभी आता नहीं है, इनको ज्यादा डीप में पढ़ के बस इनके कन्वर्जन ही हमको याद करने होते हैं, तो कन्वर्जन ऐसे याद कर लो। इनके सारी चीजें अगर एनएफआईए नहीं दिया होगा तो भी निकालना आता है, डेप्रीसिएशन नहीं दिया होगा तो भी निकालना आता है, एनआईटी नहीं दिया होगा तो भी निकालना आता है, सारी चीजें मुझे निकालनी आती हैं। अब सर ये बेकार की बातें छोड़ो, अब आप हमको ये बताओ, ये जो आप ये जीएनपी, जीडीपी या फिर वो एनडीपी या एनएनपी बोल रहे थे वो क्या होता है, अब तुमको उनके बारे में बताऊंगा। अब आते हैं उस वाले टॉपिक पर। तो देखो जीएनपी एट एफसी तुम बोल रहे हो, तो इसमें ना जो फर्स्ट वर्ड होता है वो हमेशा जो अभी यहां पर बना हुआ था ना, फर्स्ट वर्ड या तो होगा ग्रॉस या तो होगा नेट। सेकंड वर्ड हमेशा या तो होगा नेशनल या तो होगा डोमेस्टिक। पी हमेशा सेम रहता है, तुम हमेशा देखोगे जीडीपी, एनडीपी, एनएनपी, जीएनपी, पी हमेशा सेम रहता है, तो प्रोडक्ट इसीलिए ना, प्रोडक्ट का कोई कन्वर्जन भी नहीं था। उसके बाद सर ये एफसी, एफसी जनरली क्या रहता है, यहां पर या तो एमपी आता है, एमपी मतलब मार्केट प्राइस, या तो फैक्टर कॉस्ट, ठीक है, बस इतनी सी बात है। तो अब देखो कितनी वैल्यूज बन सकती है, बहुत सारी वैल्यूज बन सकती हैं। मैं तुमसे पूछता हूं, यहां पर जीएनपी एट एफसी दे रखा है, जिसमें आ, ये क्वेश्चन तो अढ़ाई दो, रुक जाओ इस क्वेश्चन को हटा देता हूं, कोई क्वेश्चन नहीं है।
ठीक है, तो sir G N P at F C था ना, मतलब gross national product at factor cost. अब आगे चलते हैं, अगला तुमसे पूछते हैं N N P at M P, उसके बाद पूछते हैं N D P at M P, उसके बाद पूछते हैं G D P at M P, फिर पूछते हैं G N P at F C, फिर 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 और क्या पूछे, बस बहुत है, इतने ही बहुत है भाई। तो N N P at M P भी पूछ लेते हैं। अब ये सारे मैं नहीं लिखूंगा भाई, तुम ही लिखोगे इन सब वैल्यूज को। सब वैल्यूज को एक बार ही कमेंट बॉक्स में लिख देना, ठीक है। अगर तुम यहां तक आए हो इस वीडियो में तो इन सब वैल्यूज को कमेंट बॉक्स में लिख देना। Net national product at market price, sir first element हमेशा ग्रॉस या नेट में से होगा, तो अगर एन है मतलब नेट है। सेकंड वैल्यू नेशनल या डोमेस्टिक में से होगा, तो एन लिखा है मतलब नेशनल। पी प्रोडक्ट हमेशा सेम है, एमपी मतलब मार्केट प्राइस, एफसी मतलब factor cost. NDP at MP, ये सारी वैल्यूज लिखना अगर तुम पहली बारी देख रहे हो। अगर तुम पहली बारी नेशनल इनकम पढ़ रहे हो तो इन सारी वैल्यूज को लिखना भाई, इतनी जल्दी याद नहीं होंगी, लिख लिख के चीजें याद होंगी। NDP at MP, net domestic product at market price, gross domestic product at market price, gross national product at factor cost, net national product at market price. हो गई भाई सारी वैल्यूज, बस तुम लिख लेना। अगर तुमको आती थी ये पहले से, तुम पढ़े हुए हो, तुम्हारी रिवीजन चल रही है तो मत भी लिखना, बट जिनको नहीं आती थी, जो पहली बारी नेशनल इनकम पढ़ रहे हैं ना, वो प्लीज इन सारी वैल्यूज को होमवर्क में करना। होमवर्क क्या, चैट बॉक्स में लिख देना, पॉज करके फटाफट से चैट बॉक्स में लिख देना सारी चीजें। चलो भैया, अब तुमका एक कन्वर्जन भी करके दिखावत रही। GDP at MP, gross domestic product at market price, हमको क्वेश्चन में एनडीपी एट एफसी दे रखा है, हमको जीडीपी एट एमपी निकालना है। एनडीपी एट एफसी दे रखा है, जीडीपी एट एमपी मुझको निकालना है सर। कैसे निकालूंगा सर? तो ये लो सर, एनडीपी सर हमको क्या दे रखा है, एनडीपी एट एफसी दे रखा है, एंड हमको आना है जीडीपी एट एमपी पर। तो क्या दिमाग लगाएंगे, क्या दिमाग चलाएंगे सर? तो सर सबसे पहले आपको नेट से ग्रॉस पर आना है, डोमेस्टिक सेम है, प्रोडक्ट सेम है, कुछ नहीं करना। उसके बाद आपको एफसी से एमपी पर आना है। तो आप क्या करोगे, आप जो भी वैल्यू आपको गिवन थी ना एनडीपी एट एफसी की, पहले आपको नेट से ग्रॉस पर आना था, तो सर मुझे याद है नेट वैल्यू छोटी थी, ग्रॉस वैल्यू बड़ी थी, छोटी से बड़ी, नीचे वाली से ऊपर वैल्यू की तरफ जाना है तो सर ऐड होता है। उनके बीच का कनेक्टिंग लिंक क्या था? डेप्रीसिएशन। सर एफसी और एमपी, सर फैक्टर कॉस्ट नीचे लिखा था, मार्केट प्राइस ऊपर लिखा था, नीचे से ऊपर जाना है तो सर दोबारा से ऐड होगा। क्या होता है इन दोनों के बीच का, दोनों के बीच का कनेक्टिंग लिंक? एनआईटी। तो सर एनडीपी एट एफसी आपने निकाल लिया, कितना है? 6700 प्लस डेप्रीसिएशन, ये रहा sir consumption of fixed capital को ही डेप्रीसिएशन कहते हैं, जो कि है 180, ठीक है, ये आ गया 180 और, और, और एनआईटी ये रहा। इनडायरेक्ट टैक्सेस और सब्सिडीज दे रखा है ना, तो बताया था ना एनआईटी का वैल्यू क्या होता है, indirect taxes minus subsidies. Indirect taxes कितने हैं? 130 है, माइनस सब्सिडीज है 70, कितना हो गया 60, प्लस 60, तो ये कितना हो गया 6940, 6880, 6940 है ही नहीं यहाँ पे ऑप्शंस में, क्योंकि ये शायद, एक सेकंड, हाँ क्योंकि एनएनपी का वैल्यू था। चलो कोई बात ना, हमने ठीक करा है, हमने ये चीज ठीक करी है, इसको अपना वो ऑप्शन में बना देना 6940, यही हमारा करेक्ट आंसर है। हमने ठीक करा है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, कोई इशू नहीं है इसमें। एनडीपी का वैल्यू दे रखा था, नेट से ग्रॉस पर गए, एफसी से एमपी पर गए, सर डेप्रीसिएशन और एनआईटी ऐड होगा, दोनों का वैल्यू निकाल लिया था, ऐड करके 6940 आंसर आ रहा है, 6940 ही करेक्ट आंसर होगा। अगला लो भैया, एक और कर दो फटाक से, फिर आगे चलेंगे और चीजें देखेंगे। NDP at FC, net domestic product at factor cost निकालना है हमें, जीएनपी एट एफसी दे रखा है, जीएनपी एट एफसी दे रखा है ना सर, दोबारा से यहाँ पे आते हैं, एनडीपी एट एफसी आपको निकालना है, आपको दे क्या रखा है, जीएनपी एट एफसी का वैल्यू प्रोवाइडेड है। क्या करोगे सर, क्या तिगड़म लगाओगे? तो ये लो भाई तिगड़म लगाएँगे।
एफसी और एफसी तो सेम है, कुछ नहीं करेंगे, प्रोडक्ट प्रोडक्ट भी सेम है। सर नेशनल से डोमेस्टिक पर आना है और ग्रॉस से नेट पर जाना है। ग्रॉस वैल्यू ऊपर थी, नेट वैल्यू नीचे थी, ऊपर से नीचे आना है मतलब सब्ट्रैक्शन होगा, ठीक है सर। तो आप क्या करोगे, जो भी जीएनपी का वैल्यू है उसमें से डेप्रीसिएशन को सब्ट्रैक्ट कर दोगे, ठीक है, क्योंकि सर हमें बड़े वैल्यू से मतलब ऊपर वाले वैल्यू से नीचे वाले वैल्यू की तरफ आना है, तो कनेक्टिंग लिंक था डेप्रीसिएशन, उसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे। आगे आगे चलते हैं, तो नेट नेशनल से डोमेस्टिक की तरफ आना है सर। सर जब नेशनल से डोमेस्टिक की तरफ आएँगे, national is the bigger value, domestic is the smaller value, ठीक है। यहां पर भी ऑप्शंस गलत ही हैं, इधर भी ऑप्शंस गलत दे रखे हैं, ऑप्शंस गलत है भाई चारों, तुम अपना फाइनल आंसर निकालो। ऑप्शन देखो कितनी बढ़िया राइमिंग हो गई, क्या बता रहा था, हाँ ठीक है। और सर नेशनल से जब डोमेस्टिक पे आना है, ऊपर नेशनल ऊपर लिखा होता था, डोमेस्टिक नीचे, तो सर ऊपर से नीचे आने पर भी सब्ट्रैक्ट होगा। क्या सब्ट्रैक्ट होगा, क्या था कनेक्टिंग लिंक, एनएफआईए। अब डेप्रीसिएशन कितना है, डेप्रीसिएशन कितना है क्वेश्चन में, तो ये रहा देखो, रिप्लेसमेंट ऑफ फिक्स्ड कैपिटल को ही डेप्रीसिएशन कहते थे, तो डेप्रीसिएशन है डेढ़ सौ माइनस डेढ़ सौ माइनस एनएफआईए। एनएफआईए रहा net factor income to abroad sir है थर्टी, एंड मैं क्या कर दूंगा minus thirty. Sir minus one fifty minus one thirty करा तो इसका वैल्यू ना टू फाइव टू जीरो आ जाएगा, एंड मेरी पूरी क्लास बी ऑप्शन को सही कर देगी, बट मेरी पूरी क्लास गलत हो गई एंड उसने ये टू नहीं देखा। यहां पर हमें क्या चाहिए होता है, हमेशा याद रखना, हमें चाहिए net factor income from abroad, ना कि टू अब्रॉड। और इधर क्या दे रखा है, net factor income to abroad दे रखा है। तो इसको चेंज कैसे करेंगे, कैसे net factor income from abroad की वैल्यू निकालेंगे, तो एनएफआईए की वैल्यू कैसे निकलेगी, अगर हमको sir net factor income to abroad provided है, net factor income to abroad अगर सर मुझे प्रोवाइडेड है, तो मैं एनएफआईए की वैल्यू कैसे निकालूंगा, तो जो भी net factor income to abroad की वैल्यू है उसके आगे एक माइनस साइन लगा देना, तो कितनी आएगी एनएफआईए की value, net factor income to abroad कितना था थर्टी, उसके आगे एक माइनस लगा दिया तो एनएफआईए की वैल्यू आ गई, net factor income from abroad की वैल्यू आ गई माइनस थर्टी। तो अब ये क्या हो जाएगा, माइनस तो पहले से ही था फॉर्मूला का माइनस, एंड एक माइनस थर्टी और आ जाएगा इधर, तो जीएनपी एट एमपी मेरा कितना था? 2700 माइनस डेढ़ सौ, और ये माइनस माइनस हो जाएगा प्लस थर्टी। इसको सब्ट्रैक्ट करोगे ना तो टू सेवन एट ज़ीरो आंसर आएगा, जो कि ऑप्शंस में है ही नहीं। Two five eight zero, sorry sorry, two five eight zero आएगा, जो ऑप्शंस में है ही नहीं, टू फाइव एट ज़ीरो। ठीक है, ये वाला तो जानबूझ के डाला गया था कि ये वाले में जानबूझ के ऑप्शन गलत डाला गया था कि हमारी क्लास ये गलती करे, net factor income to abroad को जल्दबाजी में net factor income from abroad समझ के गलती करे। एंड ये गलती मत करना, इस गलती को मत दोहराना, होती है पेपर में तभी तुमको ये चीज यहाँ पर दे दी। अब देखो, अब सारा ये चीज मैटर क्लियर है। अब सिंपल इतनी सी बात देखेंगे, हमें कितनी सी बात समझनी है। अब देखेंगे methods of calculating national income. N Y मतलब न्यूयॉर्क नहीं है, नेशनल इनकम है। बस ये लास्ट चीज है हमारी आज की, ठीक है, आज की क्या, सॉरी मतलब अभी हाफ सेशन की, हाफ सेशन ये इसको सत्तर परसेंट सेशन समझ लेना, ये हमारे सत्तर परसेंट सेशन हो जाएगा जब हम ये खत्म कर लेंगे। उसके बाद कराऊँगा इस सत्तर परसेंट सेशन से क्वेश्चंस जो पीवाई क्यूज आए हुए हैं, फिर बचा कुचा जो थोड़ा सा बोरिंग पार्ट रह जाएगा वो लास्ट में कर लेंगे। एंड वो बोरिंग पार्ट बेकार नहीं है भाई, उसको बेकार मत समझना, बस ये है कि तुम्हारे को एक ब्रेक का टाइम मिल जाएगा, बीच में एक ब्रेक का टाइम आ जाएगा कि पहला सेशन खत्म हो गया सर, अब सांस की हमें सांस आ गई, तो वो तुम सांस ले पाओगे बस। इससे कम से कम जो अभी ये सत्तर परसेंट सेशन है, इससे कम से कम ये समझ लो दस में से छह सात नंबर का इसमें से आता है, और उसमें से भी तीन चार नंबर का जो हम बाद में करेंगे उसमें से भी आएगा। किसकी बात कर रहा हूं? इसकी बात कर रहा हूं भाई। ये देखो कितनी सारी चीजें अपन ने कर ली। Factor transfer income, circular flow of income भी हो गया, domestic and normal, domestic territory normal resident, domestic income, national income, conversion rules. अब ये वाला हमने को करना है, methods of calculating national income.
फर्स्ट जो इसका मेथड है, methods of calculating national income का, वो अभी हम करने वाले हैं इनकम मेथड। फिर एक एक्सपेंडिचर मेथड होता है एंड एक वैल्यू एडेड मेथड नामक भी होता है। भैया सारे करेंगे, टेंशन मत लो, पहले इससे शुरुआत कर लेना। इनकम मेथड नाम से ही पता लग रहा है इसमें हमें क्या करना होगा, सब तरीके की इनकम्स को ऐड करना होगा। सर जितनी भी हमारे भारत देश के अंदर, अगर सर हमें भारत देश का नेशनल इनकम निकालना है या फिर इनकम मेथड की हेल्प से सर हमें नेशनल इनकम का वैल्यू निकालना है ना सर, तो हम अपने देश के अंदर जितनी भी इनकम होगी ना, हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर जितनी भी इनकम कमाई गई होगी उस सबको ऐड कर देंगे। अब तुम मुझे दोगे करारा जवाब, जिसने मेरी बात पहले सुनी होगी वो कहेगा कि सर अगर देश के अंदर वाली इनकम अगर हम ऐड करते हैं सर तो तो डोमेस्टिक इनकम निकल कर आनी आती थी, आप हमको पागल नहीं बना रहे। तो मैं तुमसे बिल्कुल बिल्कुल सही, तुमने सही बोला कि हाँ अगर हम अपने डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर जितनी भी इनकम कमाई जा रही है उस सबको ऐड करेंगे तो हम डोमेस्टिक इनकम का वैल्यू निकालेंगे। तो नेशनल, ये इनकम मेथड से नेशनल इनकम का वैल्यू नहीं निकलता, इनकम मेथड से डोमेस्टिक इनकम का वैल्यू निकलेगा। चलो ठीक है यार, डोमेस्टिक इनकम ही निकाल लेते हैं, डोमेस्टिक इनकम ही निकाल लेते हैं, क्या जा रहा है, पहले डोमेस्टिक इनकम तो निकल जाए। हम जितने भी टाइप की इनकम्स है to the factors of production, हम पहले ही देख चुके हैं factors of production, labour, land, capital and entrepreneur, इनको क्या क्या इनकम्स मिलती हैं। जनरली फर्म्स के लिए क्या होती है, फैक्टर पेमेंट्स, बट इन लोगों के लिए ये इनकम होती है, पहले ही बताया था। जैसे कि मुझे वेज मिल रही है, मेरे को सैलरी मिल रही है, तो वो मेरे कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज का पार्ट होगा, वेजेस का पार्ट होगा। इसको एक नया नाम दे दिया compensation of employees. Land, capital, entrepreneur, land को मिलता है रेंट, कैपिटल को मिलता है इंटरेस्ट, एंटरप्रेन्योर को मिलता है प्रॉफिट। इनको सर जोड़कर एक नाम दे दिया ऑपरेटिंग सरप्लस, एंड इनका एक और भी नाम है, इनका एक नाम हो रहा है income, income from property and entrepreneurship, income from property and entrepreneurship, ये भी इसकी एक इसका नाम है। तो हमारे पास ना यही इनकम दिखाई दे रही है मुझे, और कोई इनकम नहीं दिखाई देती, मुझे यही दिखाई देती है। जितने भी फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है सबको इनकम जो दी जाती है ना, जैसे वेजेस को कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज बोलते हैं, एंड दूसरा है ऑपरेटिंग सरप्लस जिसका नाम क्या है, income from property and entrepreneurship. इन दोनों को अगर सर ऐड कर देंगे ना तो हमारी, देखो भैया फैक्टर पेमेंट किसके लिए थी, ये फर्म्स के लिए, बट यही सेम इनकम किसके लिए बन गई, हाउस होल्ड्स के लिए।
ठीक है, तो इन दोनों को जोड़ दूँगा ना अगर सर कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज और ऑपरेटिंग सरप्लस को, तो मेरी डोमेस्टिक इनकम निकल कर आ जाएगी। मैंने कहा बिल्कुल सही बोला, बस इनके कंपोनेंट्स के बारे में बात कर लेता हूँ। कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज के कितने कंपोनेंट्स होते हैं? सर आपने तो एक ही बताया वेजेस। अरे नहीं भाई मैंने गलत बताया, अब बताता हूँ तुमको सारे। तो wages and salaries in cash, जो मेरे PW कंपनी है जो मुझको कैश की फॉर्म में हर महीने सैलरी देती है, ठीक है, बीस हजार पच्चीस हजार जितने भी पैसे देती है वो salaries and wages in cash. Wages and salaries in kind, wages and salaries in kind क्या होता है? Wages and salaries in kind का मतलब क्या है कि जो मैंने तुमको बताया था ना, जैसे मुझे दिवाली गिफ्ट मिला, या फिर अगर मेरी कंपनी मुझको एक घर प्रोवाइड करती है कि सर यहाँ पर रहो, यहीं पर रहकर रिकॉर्डिंग करो, तो वो facility, any kind of facility provided by the employer, वो भी किसका पार्ट होगा? Salaries and wages in kind का। याद रखना, कोई भी फैसिलिटी अगर प्रोवाइड करी जा रही है by the employer other than cash, cash के अलावा, तो वो salaries and wages in kind के अंदर आ जाएगी। Employers contribution to social security, अब ये सोशल सिक्योरिटी क्या होता है? रिटायरमेंट बेनिफिट्स, जो हमारे प्रोविडेंट फंड अकाउंट है कि रिटायरमेंट के बाद हमें क्या मिलेगा, तो उसके लिए कुछ पैसा हम भी डालते हैं, एम्प्लॉय का भी कंट्रीब्यूशन होता है, मैं भी डालता हूँ उसके अंदर पैसा, और मेरा एम्प्लॉयर जो है, जो PW ऑर्गेनाइजेशन है, वो भी डालती है। ठीक है, जनरली अगर तुमको बताऊँ तो अठारह अठारह सौ रुपए कटते हैं। एम्प्लॉयज का कंट्रीब्यूशन भी 1800 होता है और एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन भी 1800 होता है। ये सबसे लोएस्ट स्लैब रेट है, जितनी ज्यादा इनकम बढ़ती जाती है फिर उतने ज्यादा ये वाला प्रपोर्शन भी इंक्रीज होता जाता है। ठीक है, तो जो employers contribution to social security होता है ना, सिर्फ उसको इंक्लूड करा जाएगा। सर जो आप डलवा रहे हो ना वो इंक्लूड नहीं करा जाएगा कंपनसेशन के अंदर, क्योंकि जो आप पैसा डलवा रहे हो वो आप कहाँ से डलवा रहे होगे? जो आपको सैलरी मिली होगी उसी में से तो डलवा रहे होगे ना। तो अगर आप इसको और इसको, मतलब आप इसको अगर एक और बारी जोड़ लोगे तो ये तो दो बारी वैल्यू इंक्लूड हो जाएगी। तो दो बारी इंक्लूड नहीं करना, क्योंकि ये वाली जो वैल्यू होती है एम्प्लॉइज कंट्रीब्यूशन, ये ऑलरेडी पहले से ही इंक्लूडेड है। ठीक है, जब आप अपनी ये वाली सैलरी शो करोगे ना उसके अंदर ही वो इंक्लूड हो गई है। तो employers contribution to social security ही सिर्फ इंक्लूड करा जाता है। इसके यही तीन कंपोनेंट्स हैं, याद रखने हैं। Wages and salaries in cash, wages and salaries in kind, employers contribution to social security.
अगला है ऑपरेटिंग सरप्लस, जिसको income from property and entrepreneurship भी अपन बोलते हैं। क्या है? Rent, royalty, interest and profit. Rent, royalty, interest और प्रॉफिट इधर लिखा हुआ है। एंड अपने को क्या देखना है, रेंट और रॉयल्टी तो मेंशन्ड होंगे क्वेश्चन में। रेंट का वैल्यू जितना भी इकोनॉमी में रेंट का वैल्यू है वो दे रखा होगा, रॉयल्टी का वैल्यू जितना भी है वो दे रखा होगा। रॉयल्टी का मतलब तुम्हें पहले ही बताया था, नहीं सुना था तो जाके सुनो। जब मैंने ये ट्रांसफर और फैक्टर इनकम समझाया था तब रॉयल्टी का इनकम, रॉयल्टी का मतलब भी बताया था। इंटरेस्ट क्या होता है, जो सर हमको कैपिटल पे मिलता है, जो हम कहीं पैसा इन्वेस्ट करते हैं उस पर जो इंटरेस्ट मिलता है, that is interest and that is also a factor income, उसको भी इंक्लूड करा जाता है। ठीक है सर। और प्रॉफिट क्या है? प्रॉफिट दो तरीके का हो जाता है। प्रॉफिट फर्दर कैटेगराइज हो जाता है, ये डिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट्स की कैटेगरी में भी चला जाता है और अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट्स की कैटेगरी में भी ये चला जाता है। डिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट्स क्या होते हैं, ये जनरली ना कंपनी के रिस्पेक्ट में हम देख रहे हैं, ठीक है, कि जनरली एक कंपनी ही होती है जो प्रॉफिट अर्न करती है, उसके अलावा फैक्ट्रीज एंड इंडस्ट्रीज भी है, बट हम ना उसी रिस्पेक्ट में देख रहे हैं कंपनी के रिस्पेक्ट में, अगर तुमने कंपनी अकाउंटिंग पढ़ी हो तो, ठीक है। तो एक होता है अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट, जो एक कंपनी या इंडस्ट्री या फर्म या फैक्ट्री अपने पास बचा कर रखती है, उसको बांटती नहीं है, जो उसका मालिक होता है उसको नहीं देती, अपने पास रखती है। फर्म, फर्म अपने पास जो पैसा रखती है that is undistributed profit, जिसको रिटेन्ड अर्निंग्स या कॉर्पोरेट सेविंग्स के नाम से भी जाना जाता है। और जो पैसा कंपनी अपने पास नहीं रखती, जो उसके ओनर्स हैं, जो उसके मालिक हैं, उनमें बांट देती है, दैट इज डिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट्स। ठीक है, डिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट्स के भी दो भाग हो जाते हैं। डिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट जितना भी होता है उसमें से एक परसेंटेज तो सरकार ले जाती है कॉर्पोरेट टैक्स की फॉर्म में, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट का एक पार्ट कॉर्पोरेशन टैक्स का सरकार ले जाती है एंड एक पार्ट होता है डिविडेंड वाला, जो एक्चुअल शेयर होल्डर्स के पास चला जाता है। जो मालिक होते हैं, जो मालिक होते हैं उनके पास जो पैसा चला जाता है वो डिविडेंड, जो टैक्स की फॉर्म में देना पड़ता है कॉर्पोरेशन टैक्स, दोनों को जोड़कर डिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट बनता है और अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट जो फर्म अपने पास रखती है। तो प्रॉफिट की अगर बात करें तो ये रहा, देखो, अगर हमको प्रॉफिट निकालना हो सर, अगर हमको प्रॉफिट निकालना हो एंड कंपोनेंट्स मेंशन्ड हो, बहुत सारे कंपोनेंट्स दे रखे हैं एंड हमको प्रॉफिट का वैल्यू निकालना पड़े, तो corporation tax, retained earnings, dividend, इन तीनों को ऐड कर देना। इन तीनों को ऐड करके जो भी वैल्यू निकल कर आएगी वही तुम्हारा प्रॉफिट का वैल्यू होगा।
ठीक है? अगर कोई वैल्यू नहीं दे रखी या डायरेक्ट प्रॉफिट की वैल्यू दे दी, सर क्वेश्चन के अंदर हमको डायरेक्ट प्रॉफिट की वैल्यू दे दी तो इनकी ज़रूरत ही नहीं है, इनका कुछ काम ही नहीं रहेगा फिर। और अगर नहीं दे रखी तो इन सब एलिमेंट्स को ऐड कर देना और तुम्हारा प्रॉफिट निकल कर आ जाएगा। कुछ क्वेश्चन में ऐसा होगा रिटेन्ड अर्निंग्स होगा ही नहीं, रिटेन्ड अर्निंग्स मेंशनड ही नहीं होगा क्वेश्चन में, तो इसका मतलब वो क्या कहना चाहता है एग्जामिनर की रिटेन्ड अर्निंग्स ज़ीरो है। कॉर्पोरेशन टैक्स और डिविडेंड को जोड़ दूँगा सर तो उन्हीं दोनों को ऐड करके मेरा प्रॉफिट आ जाएगा। बहुत सारे क्वेश्चन आएँगे, क्वेश्चन जब करेंगे तब दिखाऊँगा ये चीज। अब हम ना फंस गए, अब हम फंस गए। मैंने जो कहा था मैं अपनी बात में ही फंस गया। मैंने तो कहा था कि भैया जो हमारा डोमेस्टिक इनकम है सर वो कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज और ऑपरेटिंग सरप्लस को ऐड करके आ जाता है। इसके तीन कंपोनेंट्स हैं, इसके चार कंपोनेंट्स हैं, ठीक है। और सर बट यार मैं ना ये जानबूझ के नहीं बताया, मैंने कहा कि कंफ्यूज होएँगे, लास्ट में बता दूँगा तुमको, लास्ट में धप्पा दे दूँगा। तो ये लो भैया धप्पा दे दिया। इन तीन चीजों को ऐड करके हमारा डोमेस्टिक इनकम का वैल्यू आता है। Mixed income of self employed याद है ना, जो बताया था मैंने, सीए हो गया, लॉयर्स हो गए, ये किसी के अंडर काम नहीं करते, ना इनकी कोई प्रॉपर्टी होती, ठीक है, ना ये इंटरेस्ट का पैसा कमा रहे होते, ना ये कहीं बिजनेस कर रहे होते कि प्रॉफिट कमाएँ। ये सेल्फ एम्प्लॉयड लोग होते हैं। सेल्फ एम्प्लॉयड लोग की जो सैलरी होती है, जो इनकम होती है, वो मिक्स्ड इनकम के अंदर चली जाती है। तो इससे सर डोमेस्टिक इनकम आपने बताया था, एनडीपी एट एफसी लिखते हैं उसको, net domestic product at factor cost. तो बस खत्म मामला, मामला सेट है, मामले में कोई दिक्कत ही नहीं है सर। अरे लोड ही नहीं है भाइयों, लोड कैसे होगा तुम बताओ सर। एनडीपी एट एफसी हमने निकाल लिया, बट आपने तो कहा है नेशनल इनकम निकालने को, तो किसने मना करा है नेशनल इनकम मत निकालो? एनडीपी तुम्हारे पास है, तुम्हारे पास अगर देखो कैसे लिखूं, नेट से नेट पर जाना है, मतलब कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। डोमेस्टिक से नेशनल पर जाना है, प्रोडक्ट प्रोडक्ट सेम है, एफसी एफसी सेम है, तो बस तुम्हें एक चीज करना है, एक कन्वर्जन करना है, सिर्फ डोमेस्टिक से नेशनल पर जाने वाला। डोमेस्टिक मुझे याद है यहाँ पर कहीं नीचे लिखी थी, नेशनल ऊपर लिखी थी। नीचे से ऊपर जाने के लिए ऐड होता है, क्या ऐड होता है? कनेक्टिंग लिंक एनएफआईए। तो इसीलिए मैंने एनडीपीएफसी में उसका कनेक्टिंग लिंक एनएफआईए को ऐड कर दिया। तो सर डोमेस्टिक इनकम में जब एनएफआईए ऐड होगा तो नेशनल इनकम निकल कर आ जाएगा। ये एनएनपी एट एफसी किसका वैल्यू है? नेशनल इनकम का। मैंने तभी तो कहा था, मैंने कहा चलो कोई नहीं यार, डोमेस्टिक इनकम ही निकलने दो, डोमेस्टिक इनकम ही निकाल दूँगा ना तो वहीं आधा मामला सेट हो जाएगा, वहीं आधा काम निकल जाएगा। तो बस डोमेस्टिक इनकम का वैल्यू इस तरीके से आ गया। <coughs> सॉरी, अगला मेथड, अगला बहुत जरूरी मेथड, बहुत इंपॉर्टेंट मेथड, क्वेश्चंस करेंगे, बिल्कुल क्वेश्चंस करेंगे, इनकम एक्सपेंडिचर दोनों मेथड्स के क्वेश्चन कराऊंगा, टेंशन मत लो। मेन काम ही नेशनल इनकम में प्रैक्टिस का है। बट यार देखो, मैं अगर क्लास में यहां पर मैं कितने क्वेश्चन भी करा दूं, तुमको पीवाईक्यूज दिखा दूंगा, बता दूंगा कैसे करना है, बट अगर तुमने प्रैक्टिस नहीं करी ना तो यूं मत सोचना कि नेशनल इनकम में नंबर आ जाएंगे। नेशनल इनकम में पांच नंबर प्रैक्टिकल के ही हैं और बचे हुए पांच थ्योरी से आते हैं, तो थोड़ा सा देख के चलना। पांच ये कभी कभी छह भी आ जाता है प्रैक्टिकल से, तो ये प्रैक्टिकल वाले पोर्शन खुद भी अपने एंड से प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है। यहां पर मैं सारे टाइप ऑफ क्वेश्चंस दिखा दूंगा, जितने भी आए हुए हैं, जितने भी कुछ अलग लगेगा तो वो भी बता दूंगा, बट अपने एंड से प्रैक्टिस जरूर करना, ठीक है। बहुत सारी बुक्स अवेलेबल है यार, ऑनलाइन मटेरियल अवेलेबल है, कोई ऐसे कुछ नहीं हो रहा है, ठीक है। बट ये है कि प्रैक्टिस जरूर कर लेना, या जितने मैं क्वेश्चन इधर कराऊं उन्हीं को दोबारा से कर लेना, उतना ही खुद कर लेना तो भी बहुत सफिशिएंट है। एक्सपेंडिचर मेथड, इसको इनकम डिस्पोजल मेथड के नाम से भी जाना जाता है। एक्सपेंडिचर मेथड में हम क्या करते हैं सर, हम नेशनल इनकम निकालेंगे किस तरीके से, हमारे खर्चे नाप कर, जितने भी हमारे खर्चे हैं, जितने भी हमारे एक्सपेंडिचर हैं, सबको जब ऐड कर देंगे, हमारे नहीं पूरी इकोनॉमी में जितने भी लोग हैं, पूरी इकोनॉमी में बहुत सारी चीजें आती है, उन सबके खर्चे जब हम ऐड कर देंगे तो सर हमारा क्या निकल कर आ जाएगा, नेशनल इनकम वहां से भी निकल जाएगा। बट कैसे निकलेगा, थोड़ा सा प्रोसीजर में चलेंगे। सर देखो, जैसे आपने आपका टोटल खर्चा पूरी इकोनॉमी का दस करोड़ रुपए हुआ, ठीक है, हमने सबसे उनसे पूछा तेरा खर्चा कितना हुआ साल का, तेरा कितना हुआ, तेरा कितना हुआ, तेरा कितना हुआ, सबसे जाके पूछ लिया, तो सबका ऐड करके दस करोड़ का खर्चा हुआ। इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि ये दस करोड़ का खर्चा उन्होंने गुड्स एंड सर्विसेज एक्वायर करने पे करा होगा, ठीक है भाई। अगर कोई खर्चा करता है तो कुछ सामान या सर्विस कुछ ना कुछ तो लेता है ना उसके बदले में, ठीक है। तो मैंने कहा ये जितना भी खर्चा हुआ होगा वो कोई गुड्स और सर्विसेज एक्वायर करने के लिए हुआ होगा, कुछ सामान या फिर सर्विस एक्वायर करने के लिए। तो इसका मतलब जो ये गुड्स और सर्विसेज का वैल्यू होगा वो भी तो दस करोड़ होगा सर। इसका मतलब the total value of goods and services भी दस करोड़ के बराबर होगा। अरे हाँ सर, सही बोल रहे हो, बिल्कुल ठीक बोल रहे हो, गलत थोड़ी बात है यार। अगर हमारे जितने भी इकोनॉमी में लोग हैं उनका खर्चा दस करोड़ का हुआ है, इसका मतलब ये है कि उन्होंने कुछ सामान खरीदा होगा दस करोड़ का, तो जो जितना भी सामान खरीदा होगा उसकी भी तो वैल्यू दस करोड़ ही होगी ना। तो जितना भी total value of goods and services in the economy generate हुआ वो भी दस करोड़ का ही था। मतलब क्या बोलना चाहते हो आप, इससे आप हमें क्या समझाना चाहते हो? तो मैं ये बताना चाहता हूं ये दस करोड़ क्या है, this is the Total value of the production of goods and services in the economy. इस इकोनॉमी के अंदर गुड्स एंड सर्विसेज का टोटल, उनके प्रोडक्शन में जो टोटल खर्चा लगा, ठीक है, production of goods and services में जितना भी पैसा लगा उसका वैल्यू भी 10 करोड़ ही होगा। ठीक है, तो आप अल्टीमेटली क्या बताना चाहते हो, सिंपल बात बताओ सर कि टोटल एक्सपेंडिचर जो होगा वो बराबर होगा total value of goods and services in the economy के। अब ये जीडीपी कहां से आ गया? तो मेरे भाइयों जीडीपी यही होता है। जीडीपी के नाम में ही ना इसकी डेफिनेशन छुपी है। ग्रॉस, ग्रॉस का मतलब होता है टोटल, डोमेस्टिक, और पी मतलब प्रोडक्ट। इसके नाम में ही इसकी डेफिनेशन है, ध्यान से सुनना। टोटल प्रोडक्शन, इसके नाम में ही देखो, टोटल प्रोडक्ट मतलब production, total production, total value of the production happened in the domestic territory of the country. क्या मतलब नहीं समझ आया? तो देखो सबसे पहले टोटल का इस्तेमाल करेंगे, total value of products, products क्या होते हैं? Goods and services. Total value of goods and services produced within the produced within the domestic territory. ठीक है, और डोमेस्टिक यहां से आ गया। तो जीडीपी के नाम में ही उसकी डेफिनेशन है। क्या मतलब sir? Total value of goods and services produced within the domestic territory. ठीक है, तो इसीलिए total value of goods and services किसके बराबर होगा? जीडीपी के बराबर। ठीक है, तो इसलिए जितना भी हमारा खर्चा होगा, मतलब सर हम जितना भी खर्चा मेजर करेंगे पूरी इकोनॉमी का खर्चा, वो अल्टीमेटली किसके बराबर होगा? जीडीपी एट एमपी के बराबर होगा, जीडीपी एट मार्केट प्राइस पे। अब कितने सेक्टर्स हैं हमारी इकोनॉमी में? टोटल चार सेक्टर्स हैं, हाउस होल्ड, फर्म्स, गवर्नमेंट्स और फॉरेन सेक्टर। ये चारों सेक्टर्स के हमें खर्चे देखने हैं, चारों सेक्टर के हमें एक्सपेंसेस देखने हैं, एक्सपेंसेस मेजर करने हैं। तो हाउस होल्ड सेक्टर का जो एक्सपेंस होता है उसका नाम होता है private final consumption expenditure.
ठीक है, अब ना देखो एक चीज और बताता हूं, एक होता है कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, एक होता है इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर। ये मैंने पहले ही बताया था, जो हाउस होल्ड करता है वो जनरली हाउस होल्ड, या सरकार भी, जनरली सरकार भी करती है, ठीक है, सरकार तो दोनों तरीके के एक्सपेंडिचर करती है, बट हाउस होल्ड जो होता है ना वो ना, अ, क्या कहते हैं, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करता है। क्यों? क्योंकि उसका काम कोई प्रॉफिट प्रॉफिट का नहीं है, वो सिर्फ अपनी यूटिलिटी के लिए करता है। एंड यूटिलिटी के लिए जब कोई भी चीज करी जाती है तो वो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर के अंदर आती है, कंजम्पशन खर्चे के अंदर आती है। बट इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर जो होता है ना सर, वो प्रॉफिट मोटिव से करा जाता है कि प्रॉफिट कमाने के लिए जब मैं खर्चा कर रहा हूं। एक तो खर्चा अपनी मौज मस्ती के लिए कर दिया, दैट इज कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। एक खर्चा मैं करता हूं कि ये खर्चा कर रहा हूं, बाद में इससे प्रॉफिट कमाऊंगा, दैट इज इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर। ठीक है, तो फर्म्स जो होती हैं, फर्म्स जो होती हैं वो करती हैं इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर एंड हाउस होल्ड करता है कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। गवर्नमेंट जो होती है ना वो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर भी करती है और इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर भी करती है, बट उसके इन्वेस्टमेंट की वैल्यू यहां पर इंक्लूड नहीं करी जाती, गवर्नमेंट के इन्वेस्टमेंट की वैल्यू यहां पर इंक्लूड नहीं करी जाती। यहां पर प्राइवेट सेक्टर का एक कंजम्पशन एक्सपेंडिचर देखेंगे। प्राइवेट सेक्टर में कौन आते हैं सर? जितने भी इंडिविजुअल्स हैं, आप, मैं, तुम्हारे पेरेंट्स, मेरे पेरेंट्स, सब इंडिविजुअल्स के अंदर आएंगे। उसके अलावा सर कोई भी नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है ना, अगर जैसे अगर आपके घर के पास कोई एनजीओ है या कोई भी ऐसा नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, तो वो भी प्राइवेट सेक्टर के अंदर, हाउस होल्ड सेक्टर के अंदर आएंगे। ये प्राइवेट सेक्टर जनरली किसके लिए होता है? हाउस होल्ड के लिए। फर्म्स कौन सा करती है? फर्म्स करती है इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर। इसका एक ये गंदा सा नाम है, इसके बारे में भी आगे डिस्कशन करेंगे। गवर्नमेंट का खर्चा क्या होता है? Government final consumption expenditure. Foreign sector का खर्चा क्या होता है? Net exports. फॉरेन सेक्टर से जो हमारे देश का खर्चा होता है, फॉरेन सेक्टर से, फॉरेन सेक्टर के द्वारा नहीं, फॉरेन सेक्टर के द्वारा नहीं, सॉरी, जो फॉरेन सेक्टर का, फॉरेनर्स का जो खर्चा है, जनरली चार सेक्टर्स होते हैं ना इकोनॉमी में, हाउस होल्ड, फर्म्स, गवर्नमेंट और फॉरेन सेक्टर। तो फॉरेन सेक्टर का जो खर्चा होता है उसको नेट एक्सपोर्ट्स के नाम से जाना जाता है। अभी डिटेल में पढ़ते हैं, डिटेल में भी बता देता हूं भाई, रटवाऊंगा नहीं। प्राइवेट का जो खर्चा होता है मतलब हाउस होल्ड सेक्टर का, हाउस होल्ड सेक्टर में कौन आते हैं? जितने भी इंडिविजुअल्स हैं। उसके अलावा सर कोई भी अगर एनजीओ है, ठीक है, एनजीओ या फिर एनपीओ, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस, भाई अकाउंट्स में भी सुना होगा तुमने, एनजीओ है, एनपीओज हैं, ये भी हाउस होल्ड सेक्टर के अंदर आते हैं। इनका जितना भी कंजम्पशन एक्सपेंडिचर होता है, अपनी यूटिलिटी के लिए जो भी एक्सपेंडिचर होता है, वो प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर में। जो गवर्नमेंट अपनी यूटिलिटी के लिए, अपने एम्प्लॉइज को सैलरी देने के लिए जो गवर्नमेंट का खर्चा होता है, बहुत सारे गवर्नमेंट के कंजम्पशन एक्सपेंडिचर होते हैं, जैसे कि अपने एम्प्लॉइज की सैलरी देना, normal day to day functioning of the government, वो सब गवर्नमेंट के कंजम्पशन एक्सपेंडिचर के अंदर आता है।
दिक्कत जो पेश करेगा हमारे सामने, जो परेशानी पेश करेगा ना, वो ये है ग्रॉस इन्वेस्टमेंट या जिसको इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर भी कहा जाता है। इसके ना दो तीन अलग अलग नाम है, प्लीज उन नामों को जरूर याद करना, वरना ना पेपर में बहुत कंफ्यूजन डालते हैं, पेपर में हमारा सर में दर्द कर देते हैं ये नाम। तो अब इन नामों को प्लीज ध्यान से देख लेना, समझ लेना, कर लेना देख के। <coughs> ग्रॉस इन्वेस्टमेंट को ना, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट को ही इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर और ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन भी कहा जाता है। तो मतलब ग्रॉस इन्वेस्टमेंट के दो और नाम है, इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर और ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन। ठीक है सर, समझ गया। नहीं भी समझा तो दोबारा देखना, दोबारा समझे आएगा, क्योंकि भाई ये नए नए नाम है। तुम पहली बारी पढ़ रहे हो, मैं 20-25 बारी पढ़ चुका हूं, तो मेरे लिए आसान है, पर तुम नई बारी पहली बार पढ़ रहे हो तो लिख के ही याद होंगे या क्वेश्चंस कर करके याद होंगे। इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर अगर नहीं दे रखा हो क्वेश्चन में तो आप कैसे निकालोगे? तो तुम बिजनेस इन्वेस्टमेंट और इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट को ऐड कर देना, तो वो तुम्हारा इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर आ जाएगा। ये इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट को ना चेंज इन स्टॉक के नाम से भी जाना जाता है and gross domestic fixed capital formation के नाम से जाना जाता है हमारी बिजनेस इन्वेस्टमेंट को। जनरली ये क्या होता है ना, जो ये होता है ना इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट, जो हम रॉ मटेरियल्स खरीदते हैं, जो हम अपनी इन्वेंट्री में स्टॉक्स डालते हैं, ठीक है ना, स्टॉक जनरली पता है ना, जो फिनिश्ड गुड्स होता है, तो जो वो स्टॉक होता है, इन्वेंट्री होता है, उसका जो इन्वेस्टमेंट होता है वो चेंज इन स्टॉक से रिप्रेजेंट करा जाता है। एंड जो बिजनेस का जो इनिशियल स्टेज पे पैसा लगता है ना, इनिशियल स्टेज पे जब बिजनेस सेटअप करते टाइम, तो उसको बिजनेस इन्वेस्टमेंट या फिर gross domestic fixed capital formation कहते हैं, क्योंकि वो अमाउंट फिक्स्ड हो जाता है ना। सर जो आपने शुरू में कैपिटल लगाया 10 करोड़ रुपए का, वो तो फिक्स्ड हो गया। इसीलिए बिजनेस इन्वेस्टमेंट मतलब इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर की इतनी सिंपल बात मुझे समझ आई कि ग्रॉस इन्वेस्टमेंट या इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर कैसे निकलेगा, बिजनेस इन्वेस्टमेंट और इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट को ऐड करके। ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन कैसे निकलेगा, gross domestic fixed capital formation और चेंज इन स्टॉक को ऐड करके। ये इन्हीं के ही अलग अलग नाम है, इनमें कंफ्यूज मत होना कि कुछ अलग अलग चीजें हैं। ये ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन के ही ये दूसरे नाम है, gross domestic fixed capital formation का ही ये दूसरा नाम है बिजनेस इन्वेस्टमेंट, और चेंज इन स्टॉक का ही ये दूसरा नाम है इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट। अब चेंज इन स्टॉक कभी कभी क्वेश्चन में नहीं दी होती, तो चेंज इन स्टॉक निकालना कोई बड़ी बात नहीं है। हमें क्लोजिंग स्टॉक देखनी है। क्लोजिंग स्टॉक कौन सी स्टॉक होती है सर? जो 31 मार्च को जो देखते हैं ना, फाइनेंशियल ईयर एंड होते time, closing stock and opening stock हमें चाहिए होती है।
ओपनिंग स्टॉक कब देखते हैं? एक अप्रैल को। तो हम क्लोजिंग माइनस ओपनिंग, हमें क्या करना है चेंज इन स्टॉक निकालने के लिए कि साल के एंड में कितनी स्टॉक थी एंड साल के शुरू में कितनी स्टॉक थी, दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दूँगा, क्लोजिंग माइनस ओपनिंग कर दूँगा, तो चेंज इन स्टॉक निकल कर आ जाएगा मेरा, मेरा दिक्कत खत्म, मेरी समस्या खत्म हो जाएगी सर। ठीक है, तो बस ये सारी वैल्यूज थी। क्वेश्चन है इससे रिलेटेड मेरे पास, ये लो भैया, ये जरूरी भी था क्वेश्चन। यहां पर दे रखा है net domestic fixed capital formation. सबसे पहले net domestic fixed capital formation का मैं दूसरा नाम लिखूंगा, इसी को बिजनेस इन्वेस्टमेंट भी कहा जाता है। उसके बाद इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट का मैं दूसरा नाम लिखूंगा, इनको चेंज इन स्टॉक भी कहा जाता है। मुझे याद होने चाहिए इनके दोनों के अलग अलग नाम। तो सर, और दूसरी चीज, ये कंजम्पशन ऑफ फिक्स्ड एसेट क्यों दे रखा है यहाँ पे, डेप्रीसिएशन क्यों दे रखा है, तो इसका भी मतलब बताता हूं कि देखो ये नेट वैल्यू दे रखी है। अरे ये नेट कहां से आ गया, ये तो ग्रॉस वैल्यू होती है हमेशा, ये तो sir gross domestic capital formation निकलता है ना, तो ये नेट कहां से आ गया? तो कोई बात नहीं भाई, नेट यहां पर मेंशन होता है, नीचे ग्रॉस पर जाना है तो डेप्रीसिएशन को ऐड कर देंगे। ठीक है सर, मतलब हमें ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन निकालने के लिए ये net domestic fixed capital formation में सबसे पहले तो डेप्रीसिएशन को ऐड करो सर। डेप्रीसिएशन ऐड करोगे तो ये gross domestic fixed capital formation बन जाएगा। जब डेप्रीसिएशन ऐड हुआ ना तो ये क्या बन गया, gross domestic fixed capital formation. उसके बाद इसमें आप चेंज इन स्टॉक को भी ऐड करना या इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट को भी ऐड करना, तो जाके ये इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट, तब जाके ये पूरा इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर या फिर ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन बनेगा। तो दस हजार में हमने डेप्रीसिएशन हमारा हजार और चेंज इन स्टॉक है दो हजार, टोटल वैल्यू हो गई तेरह हजार। तेरह हजार है ये रहा भैया। तो इसको प्लीज याद कर लेना। इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर क्या क्या नाम है, इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट या ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन, सबका मतलब एक ही है। ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन निकालना है तो gross domestic fixed capital formation plus change in stock कर देंगे। सर इसी के दूसरे नाम भी बता दो ना, तो बता देता हूं भाई। इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट निकालना है तो इन्वेंट्री, ओ सॉरी, इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर निकालना है तो बिजनेस इन्वेस्टमेंट और इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट इन दोनों को ऐड कर दूंगा तो भी मेरा इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर या ग्रॉस इन्वेस्टमेंट आ जाएगा। बात खत्म, पैसा हजम। ये लो लास्ट, ये देख लो, नेट एक्सपोर्ट्स क्या होता है? It is the expenditure by the foreign sector. ये निकलता है एक्सपोर्ट्स माइनस इंपोर्ट्स करके। इसमें भी एक चीज और सर, कभी-कभी नेट एक्सपोर्ट्स की वैल्यू नहीं दी होती तो हम कैसे निकाल लेंगे? एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट करके निकाल लेंगे। बट किसी क्वेश्चन में एक्सपोर्ट और इंपोर्ट नहीं दिए होते, उसकी जगह क्वेश्चन में हमको नेट इंपोर्ट्स का वैल्यू दे देता है, नेट इंपोर्ट्स का वैल्यू प्रोवाइड कर देता है। तो जैसा हमने एनएफआईए वाले केस में करा था, अगर तुमको याद हो, जब हमें एनएफआईए का वैल्यू निकालना होता था और net factor income to abroad दे रखा होता था, वही सेम यहां पर करेंगे। अगर हमको सर नेट एक्सपोर्ट्स निकालना है एंड नेट इंपोर्ट्स का वैल्यू प्रोवाइडेड है, तो बाहर एक बड़ा सा माइनस साइन लगा दूंगा मैं और आंसर आ जाएगा मेरा। मतलब सर अगर आपका नेट एक्सपोर्ट्स, अ, कितना है, टेन यूनिट्स है या टेन रुपीज है, तो माइनस लगा देना तो आपका नेट एक्सपोर्ट्स का वैल्यू आ जाएगा वो। तो आपका नेट एक्सपोर्ट्स कितना आ जाएगा, माइनस टेन आ जाएगा। बस इस चीज को ध्यान रखना, ये पेपर में आ जाता है इसलिए मैंने बता दिया है। बस यही चारों कंपोनेंट्स थे, private final consumption expenditure, government final consumption expenditure, gross investment and इसी को ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन भी कहा जाता है, साथ में नेट एक्सपोर्ट। चारों वैल्यूज को ऐड करके जीडीपी एट एमपी का में वैल्यू निकलता है, gross domestic product at market price निकल कर आता है। अब ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट से एनएनपी पर जाना है सर, हमें तो नेशनल इनकम निकालना था। अरे तो यार ये मैं नहीं बताऊंगा, मैं बिल्कुल नहीं बताऊंगा, वैसे मैंने बता रखा है बट तुम्हें आना चाहिए ये। अब इतनी देर बाद ये चीज आनी चाहिए। अब मैं ये नहीं कह रहा इतनी जल्दी याद हो जाएगा, मैं नहीं कह रहा भाई, एटलीस्ट हम वो टेबल तो साथ में रख सकते हैं ना, वो जो कन्वर्जन टेबल था, अगर मैंने नोट्स बनाए हैं तो उसको साथ में रख के एक बारी देख के इसको कर लेना, ठीक है। जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतने ज्यादा ये formulas याद होंगे। मैं ये नहीं कह रहा कि मैंने लिखवाया और तुमको याद हो गया, भैया सारे आइंस्टाइन है, नहीं हो गए याद, बट लिखोगे, एक जगह लिखोगे, बारी बारी देखोगे, बारी बारी क्वेश्चंस करोगे तो याद होंगे भाई, ऐसा नहीं है याद नहीं होंगे। ग्रॉस से नेट पर जाना है सर, बड़ी वैल्यू से छोटी वैल्यू की तरफ आना है, मतलब ऊपर वाली से नीचे, मतलब डेप्रीसिएशन सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। डोमेस्टिक से नेशनल पर आना है सर, डोमेस्टिक यहां थी, नेशनल यहां पे थी, तो नीचे से ऊपर जाऊंगा तो ऐड होगा। कनेक्टिंग लिंक क्या था, एनएफआईए, तो एनएफआईए ऐड हो जाएगा।
एमपी से एफसी पर जाना है, मार्केट प्राइस ऊपर था, फैक्टर कॉस्ट नीचे था, मतलब ऊपर से नीचे सब्ट्रैक्ट होगा। क्या था कनेक्टिंग लिंक? एनआईटी, तो एनआईटी सब्ट्रैक्ट कर देंगे। जीडीपी में से ये सारी चीजें सब्ट्रैक्ट और ऐड करके हमारा नेशनल इनकम का वैल्यू आ जाएगा। बस भाई अभी के लिए अपन रुकते हैं एंड एक बारी चीजों को एनालाइज करते हैं, ठीक है। वैल्यू एडेड मेथड अभी के लिए रुको, एक बारी चीजों को एनालाइज करो, सारी चीजों को देखो, ठीक है। इसके बाद मैं क्योंकि क्वेश्चन कराने वाला हूं, अब मुझे कराने हैं, बहुत देर हो गई है, क्वेश्चन नहीं कराता तो मुझे टेंशन सी हो जाती है। फैक्टर ट्रांसफर इनकम, मेहनत की कमाई बिना मेहनत की कमाई। उसके बाद सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम में हाउस होल्ड और फर्म सिर्फ दो ही सेक्टर थे, उनके बीच में कैसे चीजें घूमती थी वो देखा था। रियल और नॉमिनल फ्लो था। उसके अलावा सर तीन फेजेस भी थे। जब हाउस होल्ड सेक्टर पैसा कमाता था इनकम फेज, जब हाउस होल्ड सेक्टर का खर्चा होता था एक्सपेंडिचर फेज, जब रॉ मटेरियल्स को गुड्स एंड सर्विसेज में हमारी फर्म्स कन्वर्ट करती थी वो था प्रोडक्शन फेज। खत्म। डोमेस्टिक टेरिटरी कौन सी थी बता दिया था, सिर्फ हमारे इंडिया का नक्शा नहीं, उसके अलावा भी और तीन चीजें थी, याद करो कौन सी थी। नॉर्मल रेजिडेंट क्या था, नॉर्मल रेजिडेंट कौन था या डोमेस्टिक रेजिडेंट कौन था, तो जो हमारे देश में रहता है एक साल से ज्यादा और उसका इकोनॉमिक इंटरेस्ट भी यहीं पर होता है, ठीक है। उसके अलावा तीन एक्सेप्शन केस भी बताए थे, वो भी देख लेना। डोमेस्टिक और national income, NDP at FC, NNP at FC. Conversion rules खासकर देख लो, कन्वर्जन रूल्स एक बारी खोल लो, नहीं बनाए तो उसके नोट्स पे एक बारी बना लो। मेथड्स दो बता दिए हैं, इनकम और एक्सपेंडिचर मेथड, उनको भी एक बारी नोट्स पे लिख लो, क्योंकि अब क्वेश्चन कराऊंगा इन सारे टॉपिक से रिलेटेड जितने भी पीवाईक्यूज आए हैं सब कराऊंगा, ठीक है। बस एक मिनट दो जरा अपन पानी पी लें। तो बस अब इन टॉपिक्स को खत्म कर लिया है हमने, अब इससे रिलेटेड पीवाईक्यूज करने स्टार्ट कर देते हैं भाई, जितने भी पीवाईक्यूज है ना। एंड मैंने ना इसी हिसाब से कन्वर्जन करा है, ये आधे टॉपिक समझ लो। अब तुम इनमें से देखना, इनमें ना methods of calculating national income में मैंने अभी वैल्यू एडेड मेथड नहीं करा है, एक मेथड और होता है, बट वो हम अगले वाले पार्ट में करेंगे। अब अगर टोटल 20 क्वेश्चंस भी थे ना, तो 10 क्वेश्चंस पीवाईक्यू में इतने से हैं एंड 10 क्वेश्चन इतने से हैं, तो समझ लो 50-50 का वेटेज हो गया क्वेश्चन वाइज अगर देखा जाए, एंड मार्क्स वाइज भी इतना ही समझ लो, 50-50 का ही वेटेज समझ के चलो। तो भैया अभी सिर्फ 50% हमारा वो हुआ है, अगर तुम देखो तो।
पचास प्रतिशत अपनी क्लास खत्म हुई है और अभी भी क्वेश्चंस करने बाकी हैं, सिलेबस अभी। तो नेशनल इनकम हलवा नहीं है। तुम अगर सोच रहे हो, वही तुमको पहले भी कहा था डेढ़ घंटे में कर लेंगे, डेढ़ घंटे में हो जाएगा, डेढ़ घंटे में सर वन शॉट आना चाहिए, तो डेढ़ घंटे में अगर नेशनल इनकम का वन शॉट है तो वो तुम्हारे मार्क्स भी डेढ़ ही आएंगे, दस में से डेढ़ ही नंबर लेके आओगे अगर डेढ़ घंटे का, मतलब मैं ऐसे नहीं बोल रहा, but national income is a big chapter यार, एंड ये टाइम कंज्यूमिंग है, तुमको भी टाइम देना पड़ेगा, मैं भी ज्यादा टाइम दे ही रहा हूं। अब <coughs> सॉरी गाइस, डोमेस्टिक इनकम का वैल्यू निकालना है, मतलब एनडीपी एट एफसी अपने को निकालना है, net domestic product at factor cost, ठीक है। Rent, royalties, net indirect taxes, wages, ये सारे एलिमेंट्स जो मुझे दिखे ना, अब मुझे नहीं पता सर कौन से फॉर्मूला से निकालू, इनकम या एक्सपेंडिचर किसी से भी निकल सकता है। पहले तो एनडीपी डोमेस्टिक इनकम का वैल्यू तो सर इनकम मेथड से ही आता है, बट चलो अगर वो भी मुझे याद नहीं है ना, अगर मुझे इनकम मेथड के कंपोनेंट्स याद हैं, rent, royalties, wages and salaries, वही सारे कंपोनेंट्स यहाँ पे दे रखे हैं, मिक्स्ड इनकम, तो इनकी हेल्प से मैं क्या करूंगा, एनडीपी एट एफसी निकाल लूंगा। तो सर सबसे पहले आप क्या करोगे, एनडीपी एट एफसी निकालने के लिए आप वेजेस एंड सैलरीज, आप ना सिंपली कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज के अंदर ऑपरेटिंग सरप्लस और उसके अंदर mixed income of self employed डाल दोगे। भाई आंसर मैं किसी का भी नहीं निकालने वाला, किसी का भी आंसर नहीं निकालूंगा, आंसर तुमसे चाहिए मुझे फाइनल, ठीक है। कमेंट बॉक्स भर देना आंसर से कि सर ये वाला जो क्वेश्चन था, स्लाइड नंबर तुमको दिख रहा होगा भाई, इसके अंदर तुम्हारा आ रहा होगा ना, ये देख लेना, स्लाइड नंबर 53 वाले क्वेश्चन का ये आंसर है। फिर देखना वहां पे बातें करना, एक दूसरे से पूछना कि भाई तेरा भी यही आ रहा है, तेरा भी यही आ रहा है। अब मैं बस तरीका बता देता हूं, कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज के लिए क्या-क्या चीजें होती हैं। Rent, wages and salaries in cash, wages and salaries in kind, and social security contribution by employer. Social security contribution by employer नहीं है तो wages and salaries in cash and kind अपने को दे रखा है 1700, तो इसका कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज का वैल्यू है 1700। चलो भैया ये तो ऐसे ही मिल गया। सर ऑपरेटिंग सरप्लस कैसे निकालेंगे, ऑपरेटिंग सरप्लस का वैल्यू कैसे आएगा? तो ऑपरेटिंग सरप्लस में रेंट भी होता है, रॉयल्टी भी होता है, मतलब ये वैल्यू हमारा ऑपरेटिंग सरप्लस में जाएगा। रेंट, रॉयल्टी, इंटरेस्ट दिख रहा है कहीं पे? इंटरेस्ट, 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 इंटरेस्ट कहीं नहीं है इंटरेस्ट, मतलब इंटरेस्ट की वैल्यू जीरो है।
उसके अलावा प्रॉफिट दिख रहा है, प्रॉफिट भी नहीं दिख रहा, बट प्रॉफिट के तीन कंपोनेंट्स दिख रहे हैं। एक तो corporate tax, second one is dividend, third one is retained earnings. मतलब ये वाली वैल्यू साथ में 300, साथ में 400, इनको ऐड करके 400 प्लस 400, 1100 मेरा आया प्रॉफिट। 1100 प्रॉफिट का वैल्यू है। 1300 भी ऐड करना है इसके अंदर क्योंकि वो रेंट और रॉयल्टी का पार्ट है। 1100 प्लस 1300 कितना हो गया, ऑपरेटिंग सरप्लस हो गया मेरा 2400। ऑपरेटिंग सरप्लस भी आ गया। Mixed income of self employed question में दे ही रखी है, कितनी है 1400। बस अब आगे कुछ नहीं करना। ये सर मुझे पता है इनकम मेथड के अंदर एनडीपी एट एफसी का वैल्यू कैसे आता था, इन तीनों कंपोनेंट्स को ऐड करके तीनों कंपोनेंट्स की वैल्यू मैंने निकाल दी है, बस आगे ऐड कर लेना। अगला क्वेश्चन देखो सर, और ये मिक्स्ड है 2023 और 24 दोनों के क्वेश्चन मिक्स्ड है इसके अंदर। Suppose the GDP at market price of a country in a particular year was this crores, net value <coughs> मतलब जीडीपी एट एमपी का वैल्यू दे रखा है भाई, अपने को क्या दे रखा है सर, अपने को जीडीपी एट एमपी का वैल्यू प्रोवाइडेड है क्वेश्चन के अंदर जो कि है 1100। उसके बाद net factor income from abroad दे रखा है, एनएफआईए भी अपने को प्रोवाइडेड है जो कि है ये रहा सौ कर, सौ करोड़। नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस भी दे रखा है सर 150 करोड़, एंड नेशनल इनकम दे रखा है 850। नेशनल इनकम मतलब N N P at F C, वो कितना है 850। तो सर आपने क्या करा, आप क्या करो, आप ना इन ये वाली वैल्यू से ना नेशनल इनकम आपको पता है 850, इसको ऐसे ही रहने दो, साइड में लिख दो। आप ना इन वाली जीडीपी से एनएनपी की तरफ आओ, कन्वर्जन करो, ठीक है। कन्वर्जन तुमको सिखा भी दिया है बट दोबारा देख लो। ग्रॉस से नेट की तरफ जब आप आओगे, बिगर से स्मॉलर वैल्यू की तरफ जब आप आओगे, ऊपर से नीचे वाली वैल्यू की तरफ, तो आप क्या करोगे, अपने जीडीपी के अंदर से डेप्रीसिएशन को सब्ट्रैक्ट करोगे। उसके बाद डोमेस्टिक से नेशनल पर आने के लिए आप क्या करोगे, डोमेस्टिक से नेशनल पर आने के लिए NFIA, net factor income from abroad को ऐड करोगे। एमपी से एफसी पर आने के लिए मार्केट प्राइस भी बिगर वैल्यू थी, उससे एफसी पर आने के लिए, छोटी वैल्यू पर आने के लिए आप क्या करोगे, एनआईटी को सब्ट्रैक्ट करोगे। अब इनमें से बहुत सारी ऐसी वैल्यूज हैं जो मुझको पता है। एनएफआईए का वैल्यू क्वेश्चन में दे रखा है जो कि है 100 करोड़, एनआईटी का वैल्यू मुझे दे रखा है वो है 150, डेप्रीसिएशन नहीं पता, इसी का वैल्यू निकालना है। एनएनपी एट एफसी का भी वैल्यू पता है, सबका वैल्यूज प्रोवाइडेड है, इसका भी ये 1100। सर इसको बस ये आपके पास linear equation in one variable बन गया है, डेप्रीसिएशन का फाइनल वैल्यू निकाल लेना, ठीक है। डेप्रीसिएशन का ही फाइनल वैल्यू क्वेश्चन में मांगा है, है ना। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, next move on to the next question. Choose the correct, एक second, choose the correct alternative to fill in the blanks 1 and 2। ये first fill in the blank है, ये second fill in the blank है। अब क्या होता है, factors of production, land, labour, capital and entrepreneur इधर जाते हैं सर, एंड उसके बदले में इसको ये क्या देता है, उसके बदले में फैक्टर इनकम प्रोवाइड करी जाती है, है ना। फर्म्स के लिए वो फैक्टर पेमेंट होती है, बट हाउस होल्ड के लिए वो फैक्टर इनकम होती है। तो फैक्टर फैक्टर इन दोनों में से कोई करेक्ट आंसर है, बी और सी में से। उसके आगे बाद सर वो जो गुड्स एंड सर्विसेज फर्म्स बनाती है वो goods and services household के पास जाते हैं। हाउस होल्ड उन गुड्स एंड सर्विसेज के बदले में क्या करते हैं, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करते हैं सर। मुझे अभी भी याद है, payment for goods and services मतलब गुड्स एंड सर्विसेज जब हाउस होल्ड खरीदता है तो वो कोई प्रॉफिट के कमाने के लिए नहीं खरीदता, अपनी यूटिलिटी के लिए, अपनी सेटिस्फैक्शन के लिए, तो मतलब कंजम्पशन के लिए खरीदता है। तो फैक्टर और कंजम्पशन ये हमारा सही आंसर है, option number C. Operating surplus के अंदर क्या नहीं आता, तो compensation of employees it is not a part of operating surplus. Justify the following statement. Depreciation is the fall in the value of asset due to expected obsolescence. इसका आंसर भी बता देता हूं भाई। डेप्रीसिएशन मैंने तुमको एक सिंपल सी बात बताई कि फिक्स्ड एसेट, फिक्स्ड एसेट का वैल्यू जब फॉल होता है उसी को डेप्रीसिएशन बोलते हैं सर, ठीक है। तो डेप्रीसिएशन क्या है, fall in the value of asset, बिल्कुल सही दे रखा है, तो मैं इस स्टेटमेंट से अग्री करता हूं, यस, ठीक है। Due to expected obsolescence, expected मतलब क्या होता है कि ऐसे वैल्यू इतनी कम हो रही है जितनी हमने सोची थी। यार हम सर कोई भी गाड़ी खरीदते हैं तो हमको पता है उसकी वैल्यू 2-4 साल बाद कम हो जाएगी, तो वो एक्सपेक्टेड होता है। तो जब एक्सपेक्टेड वैल्यू गिरती है ना तो वो डेप्रीसिएशन के अंदर आती है। अब इसका 3 मार्क्स का क्वेश्चन है तो हम आगे क्या लिखेंगे, बट जब ये वैल्यू अनएक्सपेक्टेड ऑब्सोलेंस की वजह से गिरती है ना, जब ये वैल्यू अनएक्सपेक्टेड ऑब्सोलेंस की वजह से गिरती है तो हम उसको एक वर्ड से डिनोट करते हैं। उस वर्ड का नाम क्या होता है, कैपिटल लॉस, ठीक है। तो depreciation and capital loss are two different things and यही हमें एग्जामिनर को इस तीन मार्क्स के क्वेश्चन में बताना है। पहले तो लिखेंगे यस, एक मार्क्स तो उसी का मिल जाएगा। पहली statement yes, depreciation is the fall in the value of asset due to expected obsolescence, बस एक मार्क्स मिल गया। उसके बाद आगे स्टेटमेंट जस्टिफाई करेंगे, if this value, uh, if the value of asset falls due to unexpected obsolescence तो उसको कैपिटल लॉस कहते हैं। फिर डेप्रीसिएशन और कैपिटल लॉस के बारे में बता देंगे, ठीक है। बस कि कैपिटल, अ, जो डेप्रीसिएशन होती है वो expected obsolescence and normal wear and tear की वजह से होती है, एंड ये अनएक्सपेक्टेड ऑब्सोलेंस की वजह से जो वैल्यू डाउन होती है उसको कैपिटल लॉस कहते हैं। कैपिटल लॉस का एग्जाम्पल भी लेना है तो मान के चलो हम कहीं पे, मेरा बिजनेस है फैक्ट्री में, फैक्ट्री में आग लग जाती है, जो उसकी वजह से एसेट्स का वैल्यू कम होगा, दैट इज कैपिटल लॉस, उसको डेप्रीसिएशन नहीं कहते। ओ भैया, on the basis of data given below on an imaginary economy, estimate the net domestic product at factor cost, NDP at FC। अब देखो सर, दोबारा से मेरा दिमाग चलेगा और मैं सोचूंगा कि एनडीपी एट एफसी है ना, तो एनडीपी एट एफसी मतलब मैं इनकम मेथड से निकाल लूंगा, डोमेस्टिक इनकम का वो है ना, तो इनकम मेथड यूज करके मैं ये निकाल लूंगा। बट अगर वो करा तो फंस जाओगे, अटक जाओगे, उलझ जाओगे। सारी कंपोनेंट्स देखो, household consumption expenditure, government final consumption expenditure, gross domestic fixed capital formation, सारे कंपोनेंट्स एक्सपेंडिचर मेथड के हैं। तो यहां पर एक्सपेंडिचर मेथड अप्लाई होने वाला है, एक्सपेंडिचर मेथड का इस्तेमाल होने वाला है, जिसके चार कंपोनेंट्स होते हैं। एक तो हाउस होल्ड कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, इसी को प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर भी कहते हैं, पहला कंपोनेंट। दूसरा गवर्नमेंट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, ये दूसरा कंपोनेंट है सर। सर ये ना ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन हमको चाहिए होता है, ना कि फिक्स्ड। ये फिक्स्ड वर्ड हटाना है। इस फिक्स्ड वर्ड को हटाने के लिए सर इसमें ऐड कर दो किसको, इसी को, चेंज इन स्टॉक को, नेट एडिशंस इन स्टॉक को। तो सर इन दोनों वैल्यूज को ऐड कर दूंगा ना, तो जो तेरह सौ मेरा अमाउंट आएगा, ये मेरा थर्ड कंपोनेंट है। ये मेरा एक पहला कंपोनेंट, दूसरा कंपोनेंट पहला है दो हज़ार, फिर है पंद्रह सौ, थर्ड कंपोनेंट आ गया तेरह सौ। थर्ड कंपोनेंट है क्या, जिसको ग्रॉस इन्वेस्टमेंट बोलते हैं या ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन बोलते हैं, वो आया तेरह सौ। उसके बाद एक्सपोर्ट्स का वैल्यू ये रहा, इंपोर्ट्स का वैल्यू ये रहा, तो नेट एक्सपोर्ट्स यहीं पर निकाल देता हूं।
700 एक्सपोर्ट्स माइनस इंपोर्ट 700 माइनस 200 तो कितना आ जाएगा? 500 वैल्यू आ गई मेरे फोर्थ कंपोनेंट की। इन चारों कंपोनेंट्स को ऐड करके वन टू थ्री और फोर तुम्हारे सामने चारों कंपोनेंट्स हैं, इससे वैल्यू निकलेगी जीडीपी एट एमपी की। अब जीडीपी एट एमपी से हमें निकालना है एनडीपी एट एफसी। अब एनडीपी एट एफसी इससे कैसे निकालेंगे ये मैं नहीं बताने वाला। ग्रॉस से नेट पे जाना है, एमपी से एफसी पे जाना है। ग्रॉस से नेट पे जाने के लिए डेप्रिसिएशन सब्ट्रैक्ट होता है, ये रही डेप्रिसिएशन की वैल्यू। एंड एमपी से एफसी पर जाने के लिए एनआईटी सब्ट्रैक्ट होता है, ये रही एनआईटी की वैल्यू। सारी वैल्यूज प्रोवाइडेड है, ठीक है, सारे कंपोनेंट्स प्रोवाइडेड है, सारी चीज समझा भी दी है, बस फाइनल आंसर नहीं निकालूंगा। फाइनल आंसर तुमसे चाहिए, तुमसे भी थोड़ी मेहनत चाहिए भाई, सारी मेहनत अपन नहीं करेंगे। National income is always greater than domestic income. Do you agree with the given statement? Support your answer with a valid reason in the estimation of GDP using expenditure method. पहले ये वाला देखते हैं ना, ऊपर वाला part. National income is always greater than domestic income. क्या NNP at FC is always greater than NDP at FC? Sir ये पता लगाने के लिए आप इन दोनों के बीच का डिफरेंस देख लो। सर इन दोनों के बीच का डिफरेंस क्या होगा? देखो एन और एन सेम है, नेशनल और डोमेस्टिक फर्क है, product product same, FC FC same. तो सर नेशनल से डोमेस्टिक पर आने के लिए आपको क्या सब्ट्रैक्ट करना पड़ता था? तो नेशनल से डोमेस्टिक पर आने के लिए आपको एनएफआईए सब्ट्रैक्ट करना पड़ता था। तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस क्या है? एनएनपीएफसी और एनडीपीएफसी, इन दोनों के बीच का डिफरेंस है एनएफआईए। इन दोनों के बीच का डिफरेंस है NFIA, net factor income from abroad. तो सर इनका डिफरेंस अगर कैसा आया, देखो अगर इनका डिफरेंस जीरो आया तो ये दोनों वैल्यूज बराबर हो जाएंगी, क्योंकि अगर इधर जीरो आया तो ये इधर नेगेटिव है, इधर जाके पॉजिटिव, दोनों वैल्यू बराबर। इनका वैल्यू एनएनपी हमेशा, देखो अब क्या बोला है, अगर यहां पर वैल्यू कितना आया, हम लिखते हैं अगर एनएफआईए का वैल्यू प्लस, प्लस हंड्रेड आया, एनएफआईए का वैल्यू प्लस हंड्रेड लिख देते हैं, तो हमारा ना उस केस में यहां पर देखो, उस केस में क्या हो जाएगा, एनएनपी, एनएनपी लिख देता हूं, एफसी हटा देता हूं अभी, is equals to hundred plus NDP.
तो सर क्या हुआ, अगर मेरा क्लास हल्का सा दिमाग लगाए तो उसको पता लगेगा कि एनएनपी बराबर है 100 प्लस एनडीपी के। तो एनडीपी एक छोटी वैल्यू है जिसमें मुझे 100 ऐड करना पड़ रहा है, तब जाके वो एनएनपी के बराबर हो रहा है। तो सर इस वाले केस में तो national income is greater than domestic income. But sir अगर ऐसा हो जाता, एनएनपी एट एफसी लिखा हुआ है, यार ये कैमोफ्लाज कर रहा है, और कौन से कलर है, NNP at FC minus NDP at FC, इस बारी एनएफआईए का वैल्यू नेगेटिव आया, एनएफआईए नेगेटिव आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है सर, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम इसको आगे फर्दर कंटिन्यू कैसे करेंगे, ये माइनस हंड्रेड है इसको यहाँ ले आएँगे एंड ये माइनस एनडीपी है इसको इधर ले जाएँगे। तो NNP plus hundred is equals to NDP. अरे सर मतलब अब हमें एनएनपी में हंड्रेड ऐड करना पड़ रहा है तब जाके वो एनडीपी के बराबर हुआ है, मतलब इस केस में NNP is less than NDP. And ये सारी स्टेटमेंट जो मैं लिख रहा हूं, ये जो बना रहा हूं, इसी को तुमको लिख कर आना है, तभी मार्क्स मिलेंगे। ये तुम्हारा होगा सेकंड पॉइंट, ये होगा थर्ड पॉइंट। फर्स्ट पॉइंट में क्या लिखोगे, नो, तुम एग्री करते हो इस चीज से, तो no I do not agree, national income is not always greater than domestic income. उसके बाद तुम कारण दोगे कि if the value of NFIA is positive then in that case national income is greater than domestic income. But in case where the value of NFIA is negative, उस केस में सर नेशनल इनकम का वैल्यू कम हो जाता है डोमेस्टिक इनकम से। ये पूरा लिख के आओगे, एग्जाम्पल दिखा के आओगे, तब तीन नंबर मिलेंगे। In the estimation of GDP, in the estimation of gross domestic product using expenditure method, हाँ जी एक्सपेंडिचर मेथड से जीडीपी निकालना आता है। Focus lies only on expenditure by the residents. गलत गलत गलत, यहीं पे ही गलत। सर डोमेस्टिक वर्ड आ गया ना, मतलब डोमेस्टिक इनकम, डोमेस्टिक प्रोडक्ट आ गया, तो मतलब हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, यार यहाँ दिखा देता हूं, मतलब हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, टेरिटरी के बारे में। याद है डोमेस्टिक इनकम में, डोमेस्टिक इनकम कौन सी इनकम होती थी कि हमारे देश की टेरिटरी के अंदर कमाई जाए, भले ही उसे रेजिडेंट कमाए या नॉन रेजिडेंट कमाए, डजेंट मैटर। तो इसीलिए ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है। डू यू एग्री, तो no I do not agree, और फिर आगे पूरे रीजंस लिखने हैं कि नहीं, अगर डोमेस्टिक प्रोडक्ट की बात हो रही है, दिस मींस कि ये नॉर्मल, अ, डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर कमाई गई इनकम है, ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है कि रेजिडेंट ही कमाए इसको। ये चीज स्टेटमेंट लिखनी पड़ेगी।
Which of the following represents real flow? Real flow कौन रिप्रेजेंट कर रहा है? गुड्स एंड सर्विसेज फर्म से हाउस होल्ड की तरफ जाते हैं, हाउस होल्ड से फैक्टर पेमेंट्स नहीं जाती, फैक्टर पेमेंट्स तो फर्म्स से हाउस होल्ड की तरफ जाती है। गुड्स एंड सर्विसेज यहां से जा रहे हैं, ये सही है, यही हमारा सही आंसर है। देखो फर्म्स गुड्स एंड सर्विसेज बनाती है, वो हाउस होल्ड को देती है, and households are the owners of factors of production, तो वो फैक्टर सर्विसेज फर्म्स को प्रोवाइड करते हैं। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। Difference between national income at MP and national income at FC. National income तो सेम है, मतलब एनएनपी एट एमपी और एनएनपी एट एफसी में क्या डिफरेंस है? तो सर हमें एमपी से एफसी पर आना है, इन दोनों के बीच का कनेक्टिंग लिंक क्या था? जैसे अभी पिछले क्वेश्चन में डोमेस्टिक और नेशनल के बीच का कनेक्टिंग लिंक एनएफआईए था, तो उन दोनों के बीच का डिफरेंस भी एनएफआईए ही रहा। यहां पर एमपी और एफसी के बीच का कनेक्टिंग लिंक क्या है? उन दोनों के बीच का कनेक्टिंग लिंक होता है एनआईटी, नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस, तो उनका डिफरेंस भी क्या होगा? Net indirect taxes, and option number A हमारा सही आंसर होगा। Not considered a normal resident of India, इन चारों में से नॉर्मल रेजिडेंट ऑफ इंडिया कौन नहीं है? An Indian working in located in New York, ये रहा भैया, लो आगे जाना ही नहीं पड़ा। एक इंडियन वर्कर है, है तो ये इंडियन सिटीजन, सिटीजन इंडियन है, बट सर अमेरिकन कंपनी में काम कर रहा है, जो अमेरिकन कंपनी न्यूयॉर्क में है एक साल से ज्यादा, तो मतलब एक साल से ज्यादा अमेरिका में काम कर रहा है एंड अमेरिका में ही इसका इकोनॉमी ऑफ इंटरेस्ट लाई करता है। इसका मतलब ये अब अमेरिका का रेजिडेंट बन चुका है, यूएसए का रेजिडेंट बन चुका है, इंडिया का नहीं रहा अब ये रेजिडेंट। ठीक है, तो this person is not an normal resident of India. आगे चलते हैं सर। ओके सर, एनआईटी का वैल्यू निकालना है। एनआईटी का वैल्यू कैसे निकालेंगे? ये एनएनपी और जीएनपी दे रखा है, ठीक है सर, हमें ना जीएनपी एट एफसी और नीचे एनएनपी एट एमपी प्रोवाइडेड है, तो हम क्या करेंगे, ग्रॉस से आएंगे नेट पर। तो सर जब हम ग्रॉस से नेट पर आते हैं ना, तो हमको डेप्रीसिएशन को सब्ट्रैक्ट करना पड़ता है सर। नेशनल नेशनल सेम है, प्रोडक्ट प्रोडक्ट सेम है, कुछ नहीं करना। सर एफसी से एमपी पर आना पड़ता है ना, तो एनआईटी को ऐड करना पड़ता है। ठीक है सर, अब मुझे किस किस की वैल्यू पता है? मुझे इसकी वैल्यू पता है, मैं फाइनल वैल्यू दोबारा से नहीं निकालूंगा, फाइनल वैल्यू तुम ही निकालोगे। एनएनपी एट एमपी का वैल्यू मुझे पता है, क्वेश्चन में ही दे रखा है, जो कि है 1400। जीएनपी एट एफसी का भी वैल्यू मुझे क्वेश्चन में दे रखा है, जो कि है 1300।
Depreciation, consumption of fixed capital, ये भी डेप्रीसिएशन भी मुझे क्वेश्चन में दे रखा है जो कि है 100। एनआईटी नहीं दे रखा, इसको इक्वेशन को सॉल्व करके एनआईटी का वैल्यू आ जाएगा। देख लो कैसे छचुंदर से क्वेश्चन आ रहे हैं तीन मार्क्स के इसमें, तीन मार्क्स का क्वेश्चन है ये, और मैंने नहीं बनाया ये पीवाईक्यू का ही क्वेश्चन है। Value of net national product at FC, NNP at FC का कॉस्ट निकालना है यूजिंग द फॉलोइंग इंफॉर्मेशन। ये सारे कंपोनेंट्स जो मुझे दिखाई दिए ये एक्सपेंडिचर मेथड के दिखाई दे रहे हैं। एक्सपेंडिचर मेथड के तो दिखाई दिए, देखो हाउस होल्ड कंजम्पशन एक्सपेंडिचर ये तो हो गया फर्स्ट, जो प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर कहलाता है। बिजनेस फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर, साथ ही साथ पब्लिक फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट। देखो फिक्स्ड नाम जुड़ गया ना, तो मतलब ये कौन से वाला है sir? Gross domestic fixed capital formation वाला। एंड इस बारी फिक्स्ड एक पार्ट में नहीं, इन्होंने दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया इसको, business fixed investment, investment expenditure और पब्लिक फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट। तो दोनों को ऐड करना है, 800 और 70, इन दोनों को ऐड कर देना। उसके बाद इसमें change in inventory, change in stock, इसको भी ऐड कर देना। तो सर इन दोनों को ऐड करूंगा, 80 प्लस 70 870, उसमें एन, अ, चेंज इन स्टॉक को ऐड कर दूंगा ना, तो 870 माइनस 50, तो इन तीनों को ऐड करके वैल्यू कितनी निकल कर आ रही है, कितनी आएगी 870 माइनस 50, 820। तो 820 आई मेरी ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन या फिर ग्रॉस इन्वेस्टमेंट की वैल्यू। ठीक है, 820 ये वैल्यू आया है जो कि है अपने सेकंड पार्ट, फर्स्ट वाला कंपोनेंट मिल ही गया था। गवर्नमेंट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर ये थर्ड कंपोनेंट है। Excess of imports over exports 100 दे रखा है, ये हमारा फोर्थ कंपोनेंट है। सर फिर दोबारा पागल बना रहे हो आप हमारा। आपने कहा था excess of import over exports मतलब पता है क्या होता है कि इंपोर्ट माइनस एक्सपोर्ट्स कितना है सर, 100। तो मतलब ये तो नेट इंपोर्ट्स का वैल्यू है, हमें नेट इंपोर्ट्स थोड़ी चाहिए क्वेश्चन में जो कि 100 है, हमें तो नेट एक्सपोर्ट्स चाहिए। तो इसका भी तुम्हें जुगाड़ बता दिया था, नेट एक्सपोर्ट्स अगर चाहिए तो नेट इंपोर्ट्स का जो वैल्यू है उसके आगे माइनस का साइन लगा देना, तो ये नेट एक्सपोर्ट्स आ जाएगा। तो ये हो गया अपना चौथा कंपोनेंट। चार components, net exports, private final consumption expenditure, government final consumption expenditure और ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन या फिर जिसको ग्रॉस इन्वेस्टमेंट भी कहते हैं। सारी चीजें निकाल दी हैं इधर।
बस चारों कंपोनेंट्स मिल गए। इन चारों कंपोनेंट्स को ऐड करके जीडीपी एट एमपी निकलेगा। वन टू थ्री फोर चारों कंपोनेंट्स ऐड करके उसके बाद हमें एनएनपी एट एफसी पर जाना है। एनएनपी एट एफसी पर कैसे जाएंगे? ग्रॉस से नेट पर जाना है, डोमेस्टिक से नेशनल पर, ये चीज बता चुका हूं, कन्वर्जन रूल्स लगाने हैं। अगला टॉपिक है disposition phase of circular flow of income involves flow of. अब चलो सर आपने तो डिस्पोजिशन फेज बताया ही नहीं, व्हाट इज डिस्पोजिशन फेज? तो डिस्पोजिशन फेज एक्सपेंडिचर फेज का ही एक दूसरा नाम है। एक्सपेंडिचर फेज जो था ना, एक्सपेंडिचर फेज में क्या होता था सर? एक्सपेंडिचर फेज में हमारा हाउस होल्ड करता था खर्चा। कौन सा खर्चा करता था? गुड्स एंड सर्विसेज खरीदने पर। गुड्स एंड सर्विसेज खरीदने पर जब हमारा हाउस होल्ड सेक्टर खर्चा करता था वो आता था एक्सपेंडिचर फेज में, उसी को डिस्पोजिशन फेज कहते हैं। तो इन्होंने क्या लिखा है? Involves flow of factor income which comprises of rent, wages, interest and profit. गलत, ये तो इनकम फेज की बात कर रहा है। ये क्वेश्चन में कौन सा फेज बता रहा है? जो हमें फैक्टर इनकम मिलती थी हाउस होल्ड को, वो तो इनकम फेज कहलाता था, एक्सपेंडिचर थोड़ी। तो इसीलिए आई रिफ्यूट दिस स्टेटमेंट, ये स्टेटमेंट रॉन्ग है। आई रिफ्यूट मतलब कि मैं इस स्टेटमेंट को डिफेंड नहीं कर रहा, ये स्टेटमेंट गलत है। आगे रीजंस मैं नहीं दूंगा, रीजंस जो मैंने बोला है वही रीजंस हैं, यही सेम रीजंस हैं। द मतलब ये लिखना है, the flow of factor income which is rent, wages, interest and profit from firms to household is known as income phase of the circular flow. पहला स्टेटमेंट, ठीक है। एंड डिस्पोजिशन फेज का बताना फिर, disposition phase is also known as expenditure phase and expenditure phase is the payment for goods and services from household to firms, ठीक है। तो इसीलिए ये दोनों एक अलग स्टेटमेंट है, इसीलिए मैंने रिफ्यूट करा। तीन मार्क्स के पॉइंट हो गए, एक मार्क्स तो मिल जाएगा रिफ्यूट करने का, उसके बाद जो दो पॉइंटर्स बताए तो पूरे तीन मार्क्स कंप्लीट। अरे कितने हैं बाबा, ओ भैया, ये अभी के लिए हटा दो, ठीक है। ये प्रिकॉशंस वाला पार्ट है, ये बाद में कराऊंगा। प्रिकॉशंस वाला पार्ट सबसे एंड में कराऊंगा। क्या होते हैं प्रिकॉशंस, क्या क्या प्रिकॉशंस हमें लेने चाहिए, नेशनल इनकम कैलकुलेट प्रिकॉशंस बताया ना, सावधानियां क्या बरतनी चाहिए वो लास्ट में देखेंगे। नेशनल इनकम का वैल्यू निकालना है, estimate the value of national income. Gross final consumption, government final दे रखा है, प्राइवेट फाइनल दे रखा है।
फर्स्ट कंपोनेंट मिल गया, सेकंड कंपोनेंट मिल गया, ग्रॉस डोमेस्टिक फिक्स्ड दे रखा है ना, तो सर इसमें चेंज इन स्टॉक को ऐड कर देना, ठीक है, इन दोनों को ऐड कर देना, 30 प्लस 20 तो हो जाएगा 50, तो ये आपका थर्ड कंपोनेंट हो गया जिसको ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन भी कहते हैं। उसके बाद नेट एक्सपोर्ट्स का वैल्यू भी दे रखा है, ये हो गया आपका फोर्थ कंपोनेंट जो कि है माइनस चालीस। चारों कंपोनेंट्स मिल गए, इन चारों को ऐड करके दोबारा से जीडीपी एट एमपी निकलेगा। जीडीपी एट एमपी से एनएनपी एट एफसी तक मैं सिखा चुका हूं कैसे आते हैं। ग्रॉस से नेट पर आने के लिए डेप्रिसिएशन सब्ट्रैक्ट सारी चीजें बता चुका हूं। इनकरेक्ट स्टेटमेंट ढूंढनी है। Excess of GNP over GDP is possible, ये तो वही वाला क्वेश्चन आ गया ना जो अभी हमने देखा था, अगर याद करो। नेशनल से डोमेस्टिक पर जाना है, डोमेस्टिक से नेशनल पर जाना है, नेशनल से डोमेस्टिक पर जाना है, नेशनल से डोमेस्टिक पर जाना है। तो सर क्या केस पॉसिबल था अगर आपको याद हो तो सर तीनों ही केसेस पॉसिबल थे। ये जीडीपी मतलब जो, अ, जीएनपी है, नेशनल इनकम भी बड़ा हो सकता था, डोमेस्टिक इनकम भी बड़ा हो सकता था, या डोमेस्टिक और नेशनल इनकम बराबर भी हो सकते थे, ठीक है। तो यही देखो, ये भी केस पॉसिबल है कि नेशनल इनकम बड़ा हो, एक्सेस मतलब बड़ा हो। ये भी केस पॉसिबल था कि डोमेस्टिक इनकम बड़ा हो, बिल्कुल सही है। ये भी केस पॉसिबल था कि डोमेस्टिक और नेशनल इनकम बराबर हो, बट ये तो कोई केस ही नहीं था सर कि डोमेस्टिक और नेशनल इनकम को जब हम ऐड करेंगे तो वो जीरो के बराबर आएगा, ऐसा तो कोई भी केस नहीं पड़ा था, इसीलिए यही इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। Economic territory and political frontier are one of the same thing, बिल्कुल गलत, बिल्कुल गलत। इकोनॉमिक टेरिटरी में और भी चीजें आती हैं, पॉलिटिकल फ्रंटियर के अलावा territorial waters, domestic ships and aircraft, बहुत सारी चीजें थी, तो ये गलत है statement. American embassy in India is a part of economic territory of India, ये भी गलत भाई, दोनों ही स्टेटमेंट्स गलत हैं, दोनों ही स्टेटमेंट गलत हैं। अमेरिकन एम्बेसी सर कहीं भी हो वो अमेरिकन टेरिटरी का ही पार्ट रहेगी। American embassy is a part of the economic territory of America, not India. Sir एक और आ गया न्यूमेरिकल, ओके ब्रा न्यूमेरिकल करते हैं दोबारा से। अपने को जीएनपी एट एफसी का निकालने value, GNP at FC, wages salaries, इसके सारे कंपोनेंट्स पता है कौन से वाले हैं, इनकम मेथड वाले।
इनकम मेथड के कंपोनेंट्स हैं सारे के सारे। कैसे निकालेंगे? वेजेस एंड सैलरीज, सबसे पहले कौन कौन से कंपोनेंट थे? कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज होता है। कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज के अंदर क्या क्या आता है? Wages and salaries in cash और काइंड, और social security contribution. Social security contribution दूर दूर तक नहीं है क्वेश्चन में, सिर्फ वेजेस एंड सैलरीज है। तो ये जो वेजेस एंड सैलरीज है, अगर सोशल सिक्योरिटी नहीं दे रखा मतलब वो जीरो होगा। तो कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज तो सर आ गया 2000। उसके बाद सर इसमें ऑपरेटिंग सरप्लस को ऐड करो, ओएस को ऐड करो। ऑपरेटिंग सरप्लस में होता है रेंट रॉयल्टी नहीं दे रखा तो वो जीरो होगा। रेंट और इंटरेस्ट प्रोवाइडेड है सर 700। प्रॉफिट का वैल्यू नहीं दे रखा सर, बट उसके चेले, जो प्रॉफिट के चेले हैं, जो प्रॉफिट के सब पार्ट्स हैं वो दे रखे हैं। कॉर्पोरेट टैक्स, डिविडेंड और अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट। तो ये 1, 2 और 3, इन तीनों को ऐड कर दो सर। बिल्कुल ऐड कर देता हूं तीनों को। 500 प्लस 300 800, 800 और 150 कितना हो गया 950। ऑपरेटिंग सरप्लस का वैल्यू आ गया 950। Mixed income of self employed, mixed income, mixed income नहीं दे रखी, मतलब mixed income of self employed कितनी है? जीरो, नहीं दे रखी मतलब जीरो। तो इसका टोटल करके कितना आ रहा है? 2950। तो मेरी आई है एनडीपी एट एफसी की वैल्यू, ठीक है ना, याद है नहीं है? NDP at FC domestic income निकल के आती है इनकम मेथड से, तो अभी तो एनडीपी एट एफसी का वैल्यू है। अब इससे जीएनपी एट एफसी तक कैसे जाना है वो तुम देखो। जीएनपी एट एफसी तक जाने का सफर तुम अपना खुद तय करो, वो मैं नहीं कराऊंगा। एफसी एफसी सेम है, प्रोडक्ट प्रोडक्ट सेम है। नेट से ग्रॉस पर जाने के लिए डेप्रिसिएशन ऐड होगा, डोमेस्टिक से नेशनल पर जाने के लिए net factor income from abroad NFIA add होगा। एक और क्वेश्चन, कोई दिक्कत नहीं है। एनडीपी एट एफसी निकालना है। कंपोनेंट्स जब मैंने देखे तो कंपोनेंट्स मुझे दिखाई दिए एक्सपेंडिचर मेथड के। अब भैया मुझे कैसे दिखाई दे रहे हैं, तो बस कंपोनेंट्स देख के पता लग जाता है। प्रैक्टिस प्रैक्टिस पर डिपेंड करता है। मेरी इतनी प्रैक्टिस हो गई है कि फटाफट कंपोनेंट देखते हैं एंड आइडिया हो जाता है। तो तुम भी अपनी उतनी प्रैक्टिस रखने की कोशिश करना गाइस। पहला component gross domestic fixed capital formation, नहीं नहीं सर, इसमें ये देखो इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट याद है ना, इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट को ही चेंज इन स्टॉक कहते थे, तो इन दोनों को ऐड करो।
फिक्स्ड वाली वैल्यू में चेंज इन स्टॉक जो कि माइनस फोर्टी है उसको ऐड कर दिया, तो 160 वैल्यू निकल कर आई मेरे पहले कंपोनेंट की, जिसको ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन बोलते थे। उसके अलावा गवर्नमेंट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, ये दूसरा component, household private, household या फिर प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर तीसरा कंपोनेंट, एक्सपोर्ट और इंपोर्ट प्रोवाइडेड है, एक्सपोर्ट कितना है 50, इसमें से इंपोर्ट माइनस कर दो, 60 माइनस कर दो, तो माइनस टेन मेरा फोर्थ कंपोनेंट है जिसको हम नेट एक्सपोर्ट्स बोलते हैं। एक, दो, तीन और चार। पहला कंपोनेंट 160, दूसरा 320, तीसरा component 470 and last net exports minus दस। तो चारों कंपोनेंट्स को जब मैं ऐड करूंगा तो जीडीपी एट एमपी निकलेगा। वन, टू, थ्री, फोर, चारों कंपोनेंट्स तुम्हारे सामने हैं, इन चारों को ऐड करना तो जीडीपी एट एमपी आएगा एंड फिर उससे हमें एनडीपी एट एफसी निकालना है। ग्रॉस से नेट पर जाना, एमपी से एफसी पर जाना, वो तुम्हारा काम है। ये देखो यहाँ पे वैल्यू भी प्रोवाइडेड है। एमपी से एफसी पर जाने के लिए तो एनआईटी सब्ट्रैक्ट होगा and consumption of fixed capital, ये डेप्रीसिएशन का वैल्यू भी क्वेश्चन में दे रखा है। क्या होगा डेप्रीसिएशन बताओ भाई। ग्रॉस से नेट पर जाने के लिए सर डेप्रीसिएशन सब्ट्रैक्ट होता है। अब ये छुचुंदर से क्वेश्चन है, ये फटाक से कर लेते हैं। करेक्ट इक्वेशन ढूंढना है, देख लो भैया ये नहीं है करेक्ट, क्योंकि देखो नेट से ग्रॉस पर जाने के लिए डेप्रीसिएशन तो ऐड होगा, बट नेट से डोमेस्टिक तक आने के लिए एनएफआईए सब्ट्रैक्ट भी तो होता है, तो गलत। एनडीपी एनएनपी, एनडीपी गलत। देखो नेशनल से, मतलब हमें सर नेशनल से डोमेस्टिक की तरफ आना था, तो एनएफआईए का रिलेशन होता है, एनएफआईए इनके बीच का कनेक्टिंग लिंक होता है। ये सही है, ये सही है, ऑप्शन नंबर सी हमारा सही है। तुम भी देख लो सर, डोमेस्टिक में जब आप एनएफआईए को ऐड करते हो तभी नेशनल वैल्यू निकल कर आती है, इसीलिए ऑप्शन नंबर सी हमारा सही है। Identify the correct equation from the following, इन चारों में से दोबारा से वैसा ही क्वेश्चन आ गया इस बारी। तुम भी देखो, मैं भी देखता हूं। एनडीपी एनएनपी नहीं हो रहा। अच्छा ये तो सेम ही क्वेश्चन है यार, सेम ही क्वेश्चन दो बार डल गया, सेम ही क्वेश्चन है, यही सेम आंसर है इसका, सेम है ना क्वेश्चन। हम्म, तो इसको उड़ा देते हैं, वैसे ही कमी नहीं है क्वेश्चंस की।
भैया अब आगे चलते हैं। सारे क्वेश्चन करा दिए जितने भी आए हुए थे। न्यूमेरिकल्स जनरली आते हैं इनकम एक्सपेंडिचर से और वैल्यू एडेड से भी। वैल्यू एडेड अब स्टार्ट कराऊंगा। उससे अलावा जितने भी क्वेश्चन वो पुराने वाले टॉपिक से थे ना, फैक्टर, ट्रांसफर इनकम या फिर सर्कुलर फ्लो से तुम देख सकते हो कितने क्वेश्चन थे। सर्कुलर फ्लो से क्वेश्चन आता ही है, सर्कुलर फ्लो से पूरा चार नंबर का भी क्वेश्चन आता है, वो भी दिखा दूंगा अभी तुमको। और भी क्वेश्चन आते हैं, अभी देखते हैं। वैल्यू एडेड मेथड को स्टार्ट करते हैं पहले तो भाई। हो गई है class resume. Value added method पे अब आगे चलेंगे। What is value added method, ये value of output, cost of raw material, सब क्या चीजें हैं। देखो वैल्यू एडेड को ना पता है कैसे समझ के चलना, मैंने कैसे याद करा था, तो ना एक तरीके से प्रॉफिट समझ लो। फर्म कितना प्रॉफिट कमा रही है, that is the value added by the firm. मैं, मैं कितना वैल्यू ऐड कर रहा हूं, अगर मैं एक बिजनेस चला रहा हूं मान के चलो, वैल्यू एडेड के लिए ना अपने आप को एक बिजनेसमैन मान के चलो, तो मैं वैल्यू कितना ऐड कर रहा हूं, what is the value added by my firm. तो अगर मैंने सौ रुपए का रॉ मटेरियल खरीदा और मैंने फिर वो रॉ मटेरियल से जो भी सामान बनाया, फिनिश्ड गुड बनाया, उसको मैंने डेढ़ सौ रुपए का बेच दिया, तो सर आपने सौ रुपए की चीज को डेढ़ सौ का बना के बेच दिया, तो आपने वैल्यू कितना ऐड करा, आपने पचास रुपए का वैल्यू इकोनॉमी के अंदर ऐड करा। आपने सौ रुपए की चीज को कुछ अच्छा बना के डेढ़ सौ रुपए का बेच दिया, ठीक है। तो इसी को वैल्यू एडेड बोलते हैं। तो बस इसके लिए हमें क्या करना है, हमने कितने का सामान बेचा, वैल्यू ऑफ आउटपुट कितना था, कितने का सामान बेचा गया, तो value of output is the selling price. Selling price समझ लो, वो जो डेढ़ सौ रुपए था ना वो हमारा सेलिंग प्राइस था। वैल्यू एडेड क्या हो गया, हमारी कंपनी का प्रॉफिट। वैल्यू ऑफ आउटपुट क्या हो गया sir, selling price. Cost of raw material क्या हो गया, कॉस्ट प्राइस। बस ये है नहीं, बस ये ना रिलेट करके चलो, ये सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस तो एक कमोडिटी के लिए होता है, हम पूरी इकोनॉमी की बात कर रहे हैं। पूरी इकोनॉमी में कितना वैल्यू एडेड हुआ, तो जो जितना भी आउटपुट बना होगा उसका सेलिंग प्राइस जो होगा, डेढ़ सौ रुपए जो सेलिंग प्राइस था, उसमें से कितना कॉस्ट का हमने रॉ मटेरियल खरीदा, सौ रुपए का रॉ मटेरियल खरीदा था सर, तो डेढ़ सौ माइनस सौ, पचास is the value added by the economy, fifty is the value added by the economy. यही होता है वैल्यू एडेड मेथड, बस इतना सा सीन है। वैल्यू एडेड को जीवीए एट एमपी कहा जाता है, gross value added at market price. Value of output को जीवीओ एट एमपी कहा जाता है, gross value of output at market price.
कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल को इंटरमीडिएट कंजम्पशन के नाम से जाना जाता है। अब इंटरमीडिएट कंजम्पशन और एक फाइनल कंजम्पशन होता है जिसके बारे में अभी तुमको आगे पता लग जाएगा, सारी बात बता दूंगा। बस पहले इतना समझ लो कि कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल नामक को हम इंटरमीडिएट कंजम्पशन के नाम से जानते हैं। चलो सर, जो हमारा रॉ मटेरियल का कॉस्ट होता है वो उसको इंटरमीडिएट कंजम्पशन कहते हैं। सर जीवीओ एट एमपी निकाल दो, आपको जीवीओ एट एमपी क्वेश्चन में दे रखा है, इंटरमीडिएट कंजम्पशन भी क्वेश्चन में दे रखा है। तो सर दोनों को सब्ट्रैक्ट करोगे, 10,225 वैल्यू आई, 10,025 वैल्यू आई, यही आपका करेक्ट आंसर है सर। ठीक है ना। इंटरमीडिएट कंजम्पशन मतलब जो रॉ मटेरियल्स का कॉस्ट था, जो 100 रुपए का रॉ मटेरियल याद है ना, 100 रुपए के रॉ मटेरियल को कैसे हमने 150 रुपए का बना के बेच दिया, 50 रुपए वैल्यू ऐड करा। इस बारी आ, कितने का रॉ मटेरियल था, इस बारी 2225 का रॉ मटेरियल था एंड हमने उसे 12250 में बेचा, तो हमने कितना वैल्यू ऐड कर दिया इकोनॉमी के अंदर, हमने 10,025 रुपए का वैल्यू ऐड कर दिया इकोनॉमी के अंदर। ठीक है सर, समझ गया मैं बात आपकी। बस अब ना इनके कंपोनेंट्स के बारे में बताओ, क्या ग्रॉस वैल्यू ऑफ आउटपुट हमें डायरेक्टली क्वेश्चन में दिया होगा? तो मैं कहता हूं नहीं, बिल्कुल डायरेक्टली नहीं दिया होगा, तुमको सेल्स प्लस में चेंज इन स्टॉक करना पड़ेगा। चेंज इन स्टॉक तो सर हमको आता है, अभी आपने निकालना सिखाया था, कहां पे सिखाया था भाई चेंज इन स्टॉक निकालना? जल्दी जल्दी जल्दी, कहां पर सीखा था हमने चेंज इन स्टॉक निकालना? चेंज इन स्टॉक हमने सीखा था जब वो एक्सपेंडिचर मेथड में ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन निकालना होता था, तो gross domestic fixed capital formation में चेंज इन स्टॉक ऐड करा जाता था। तो चेंज इन स्टॉक तो सर वहां पे हमने निकालना सीख लिया है। सेल्स निकालने के सर दो तरीके हैं। पहला तरीका price of output multiply by quantity sold, जितना भी प्राइस है मल्टीप्लाई बाय क्वांटिटी, आपकी सेल्स कितनी हुई है, आपने 10 यूनिट्स बेचे, ठीक है, एंड 10 यूनिट्स का प्राइस कितना था, 150 रुपए, तो 150 मल्टीप्लाई बाय 10, 150 मल्टीप्लाई बाय 10 कितना हो गया, 1500 रुपए। तो price into quantity is the value of sales, यही निकालना था, निकल गया ये। ठीक है, चलो सर इतनी बात आपने बता दी, अब और आगे भी चल लो, थोड़ा सा और समझा दो, जब इतना समझा रहे हो तो, तो बिल्कुल और समझा देंगे भाई। सर एक तो तरीका ये है सेल्स निकालने का, दूसरा तरीका है आप इन तीनों चीजों को ऐड कर दो। डोमेस्टिक सेल्स मतलब जो आपने अपने देश के अंदर सामान बेचा, अगर आपको प्राइस और क्वांटिटी के बारे में नहीं पता तो आप दूसरा तरीका अपनाओ, जब एक हाथ से घी नहीं निकल रहा तो दूसरे से घी निकाल लो। कैसे निकालोगे? आप देखना कि आपने अपने देश के अंदर कितना सामान बेचा, देश के बाहर कितना सामान बेचा और आप खुद कितना सामान खा गए। तो वो तीनों चीजों को जब आप ऐड कर दोगे तो आपका सेल्स का वैल्यू आ जाएगा।
देश के अंदर कितना सामान बेचा, एक्सपोर्ट मतलब देश के बाहर कितना बेचा, और कितना सामान मैं खुद खा गया, तीनों को ऐड करके मेरी सेल्स की वैल्यू आ जाएगी। तो दो तरीके थे सेल्स निकालने के, उसमें चेंज इन स्टॉक ऐड करूँगा, तब जाके जीवीओ एट एमपी निकल कर आएगा, gross value of output at market price निकल कर आएगा। ठीक है भाई, तो कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल या फिर इंटरमीडिएट कंजम्पशन जो होता है sir, cost of raw material है जिसको इंटरमीडिएट कंजम्पशन बोलते हैं, वो भी डायरेक्टली प्रोवाइडेड होगा क्वेश्चन में, तो कभी-कभी हो भी सकता है, कभी-कभी हम निकाल भी लेंगे। रॉ मटेरियल है ना, तो रॉ मटेरियल का हम क्या कर सकते हैं, तुम बताओ। अगर मुझे रॉ मटेरियल लेना है तो मैं क्या कर सकता हूं? मैं अपने आसपास वाली सब्जी मंडी में जाऊँगा, ठीक है, अगर मेरा मोमोज बनाने का काम है या कोई ऐसा काम है, ठीक है, मेरे होटल है अगर, तो आसपास वाली मंडी में जाऊँगा, वहाँ से जाके सब्जियाँ खरीद लूँगा एंड उससे मैं अपना आउटपुट जनरेट करूँगा जो मैं सब्जियाँ बनाऊँगा, ठीक है ना, जो मैं शाही पनीर दाल मखनी बनाऊँगा। या तो मैं दूसरा ऐसा काम कर सकता हूँ कि वो जो सब्जियाँ है मैं कहीं बाहर दूसरे देश से इंपोर्ट कर लूँ, ठीक है। तो सर रॉ मटेरियल का भी यही हिसाब है, या तो आप बाहर से इंपोर्ट कर सकते हो या अपनी डोमेस्टिक इकोनॉमी में कहीं से भी खरीद सकते हो। तो domestic purchase of raw material plus import जब आप कर दोगे, domestic purchase of raw material plus imports जब आप कर दोगे, इंपोर्ट्स ऑफ what, imports सबका नहीं, इंपोर्ट्स ऑफ रॉ मटेरियल, जब इन दोनों को ऐड कर दोगे तो आपका क्या आएगा, तब आपका इंटरमीडिएट कंजम्पशन का वैल्यू आएगा, ठीक है ना। तो बस अब अपने को फाइनली वैल्यू एडेड मेथड के फॉर्मूला के बारे में सब पता लग गया। GVA gross value added at market price sir कैसे निकलता है, तो वो निकलता है GVO at MP minus intermediate consumption करके। जीवीओ एट एमपी के दो कंपोनेंट्स होते हैं, sales plus change in stock, उसमें से इंटरमीडिएट कंजम्पशन को सब्ट्रैक्ट करना है। अरे सर ये क्या कराने लग रहे हो, हमको क्या पता ये जीवीओ क्या होता है, हमको तो जीडीपी निकालना आता था या हमको एनडीपी निकालना आता था या एनएनपी निकालना आता था, ये जीवीए क्या है? तो कुछ नहीं, जीवीए कुछ डिफरेंट नहीं है, जीवीए ही अपना जीडीपी का वैल्यू है। मतलब तुमको अगर जीडीपी निकालना है तो तुम्हारे पास जितने भी जीवीए प्रोवाइडेड होंगे उन सबको ऐड कर देना। क्या, क्या कर देना, ऐड कर देना। जैसे सर एक तो आपने अपनी फैक्ट्री का जीवीए निकाला, ऐसे ही इकोनॉमी में 100 फैक्ट्रीज हैं तो 100 की 100 फैक्ट्रीज का जीवीए जो भी आया, ग्रॉस वैल्यू एडेड आया, उस सबको ऐड कर देंगे तो हमारा जीडीपी एट एमपी आ जाएगा। सर हमारी इकोनॉमी में तीन सेक्टर्स हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी। तो प्राइमरी सेकेंडरी का जीवीए निकाला, सेकेंडरी का निकाला, टर्शरी का निकाला, तीनों का ऐड कर दिया, जीडीपी आ जाएगा, ठीक है। और बस हमारी, हमारी पूरी इकोनॉमी में तीन फर्म्स हैं, और एक फर्म का नाम है firm A, firm B, firm C, और इसके अलावा कोई है ही नहीं फर्म। तो तीनों फर्म्स का जीवीए निकालेंगे एंड तीनों फर्म्स का जीवीए ऐड कर देंगे तो भी जीडीपी आ जाएगा। तो बस यही सीन है। जीवीए अगर हमें दे रखा है तो अल्टीमेटली वही हमारा जीडीपी का वैल्यू है, वही हमारा जीडीपी का वैल्यू है। अगर मान के चलो सिर्फ एक ही फर्म है, जैसे वहां पर कुछ मेंशन्ड ही नहीं है एंड क्वेश्चन में स्पेसिफिकली बस क्वेश्चन दे दिया तुमको और कहा सारे एलिमेंट्स यही वाले हैं, सेल्स, चेंज इन स्टॉक, तो तुमने जीवीए एट एमपी का वैल्यू निकाल दिया, बट तुम कंफ्यूज हो गए कि जीडीपी कैसे निकालें या एनडीपी कैसे निकालें। तो जो जीवीए का वैल्यू आया है वही जीडीपी एट एमपी बन जाएगा। ऐसा क्यों? क्योंकि हम अज्यूम कर लेंगे कि इकोनॉमी में और कोई फर्म है ही नहीं, जो भी वैल्यू दे रखी है वो एक ही फर्म की है एंड पूरी इकोनॉमी में वही एक फर्म है, या जो भी वैल्यूज हमें क्वेश्चन में है वो पूरी इकोनॉमी की है। ठीक है, तो उस केस में जो भी जीवीए आता है वही हमारा जीडीपी का वैल्यू हो जाता है। अगर दो फर्म्स है तो दो फर्म्स का ऐड कर देना, तीन है तो तीन का कर देना, चार है तो चार का कर देना, एक है तो बस उसी एक एक फर्म का जीवीए हमारा जीडीपी बन जाता है। अगला कॉन्सेप्ट देखते हैं, वो है स्टॉक एंड फ्लो वेरिएबल। ठीक है, अब अपना ना बेसिकली ये देखो तो अब जाके हमारा 70% कोर्स कंप्लीट हुआ है जब हमने वैल्यू एडेड मेथड कंप्लीट कर लिया। अभी वैल्यू एडेड मेथड से और क्वेश्चंस भी करेंगे, बट अब जाके 70% मान के चलो कंप्लीट हुआ है। कितनी देर में हुआ है मुझे भी नहीं पता, शायद 3 घंटे हो गए हो। बट यार इसको वो मत समझना कि 3 घंटे है, मतलब अब तो चलो 3 घंटे अगर तुमने ली है ना, 3 घंटे तक तुम पहुंच गए हो, इसका मतलब तुम पढ़ने ही बैठे हो। पर ना बहुत सारे ऐसे आएंगे यार कि नेशनल इनकम 1 घंटे में खत्म कर ले, आखिरी दिन में देख रहे होंगे ना, कुछ कुछ ऐसे होंगे जो आखिरी दिन में भी देखेंगे। तो आखिरी दिन में नेशनल इनकम की तैयारी तो वैसे ही छोड़ देना। ये वन शॉट वीडियो उनके लिए बनाई जा रही है जो एक तो रिवीजन करना चाहते हैं तो उनका सारा रिवीजन हो जाए, एंड कुछ ऐसे भी होते हैं जो नवंबर दिसंबर में जागते हैं, नवंबर दिसंबर में पढ़ाई का जोश आता है, तो उनके लिए भी है कि भैया 6 घंटे की वीडियो मिली जिसमें सब कुछ करा दिया। ठीक है, अब आगे देखो, स्टॉक का मतलब क्या होता है, फ्लो का मतलब क्या होता है, इनके नाम से ही इनके मतलब निकाल लो। स्टॉक मतलब कोई रुकी हुई चीज, फ्लो मतलब बहती हुई चीज, वही बात है सर। स्टॉक वेरिएबल एक वो वेरिएबल होता है जो एक पॉइंट ऑफ टाइम पर मेजर करा जाता है, एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पर। ठीक है सर, मतलब कोई एक ऐसी चीज जो कहीं रुकी हुई है एंड वो उसी मतलब एक पर्टिकुलर टाइम पर उसको मेजर करा जाएगा। जैसे कि जैसे कि सर एग्जांपल दे दो ना थोड़े से, तो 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 जैसे कि हम अपना गवर्नमेंट बजट निकालते हैं, गवर्नमेंट बजट साल में एक बार ही निकाला जाता है। उसके अलावा आ, हम अपना क्लोजिंग स्टॉक हो गया, क्लोजिंग स्टॉक कब निकाला जाता है सर? 31 मार्च को। ओपनिंग स्टॉक हो गया फर्स्ट अप्रैल को। जो at a particular point of time measure करे जाएं, those variables are known as stock variables. जो ऐसे वेरिएबल हैं जो कंटिन्यूअसली चलते रहते हैं, कंटिन्यूअसली मेजर होते रहते हैं, which are measured over a period of time, continuously measure करे जा रहे हैं, हम उनको करे जा रहे हैं, वो होते हैं फ्लो वेरिएबल्स। बस यही इनके बीच का डिफरेंस है, देख लो। Whose quantity can be calculated at a particular point of time, जिसकी value particular point of time पे मेजर करी जाती है स्टॉक वेरिएबल, जिसकी value over and over time period measure हम करते जाते हैं करते जाते हैं, क्योंकि वो कंटिन्यूअसली चलती जाती है वो चीज, तो उसको मेजर करने के लिए हमें उसके पीछे पीछे उसको मेजर करना पड़ता है, तो उसका measurement over the period of time चलता रहता है। इसमें कोई टाइम डायमेंशन नहीं होता। टाइम डायमेंशन क्यों नहीं होता? क्योंकि ये चलता नहीं रहता, कंटिन्यूअसली नहीं चलता रहता, ये एक स्पेसिफाइड पॉइंट ऑफ टाइम पे मेजर करा जाता है, इसलिए इसका कोई टाइम डायमेंशन नहीं होता। इसका टाइम डायमेंशन होता है क्योंकि ये फ्लो होता रहता है। कोई भी कंसेप्ट अगर फ्लो वेरिएबल के अंदर आता है तो वो फ्लो होता रहता है एंड उसको मेजर करने के लिए हमें कंटिन्यूअसली मेजरमेंट करना पड़ेगा। कंटिन्यूअसली मेजरमेंट मतलब उसका एक टाइम डायमेंशन होता है, ठीक है। Measured per minute, per hour, per day, मतलब हम उसको पर डे मेजर करे जा रहे हैं, हर घंटे मेजर कर रहे हैं, हर आवर, हर सेकंड मेजर कर रहे हैं, तो वो फ्लो वेरिएबल का एक करेक्टरिस्टिक है। जैसे कि बैलेंस शीट सर साल के एंड में बनाई जाती है। वेल्थ, किसी आदमी की वेल्थ जर्नली तब मेजर करी जाती है जब वो अपनी विल बनाता है। नेशनल इनकम सर साल के एंड में मेजर करी जाती है। मनी सप्लाई, मनी सप्लाई मैंने तुमको जब मनी एंड बैंकिंग वाला टॉपिक कराया था तब बताया था कि money supply is a stock variable. And अब समझना, money supply is measured at a point of time ना, at a particular point of time. तो कोई चीज अगर पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पे मेजर करी जाती है, इसीलिए money supply is a stock variable. Opening stock एक अप्रैल, क्लोजिंग स्टॉक इकतीस मार्च। ये सारे एग्जांपल देखो, capital formation, profits, loss, change in money supply, change in stock, ये सब फ्लो वेरिएबल्स हैं। ये सारे फ्लो वेरिएबल्स हैं सर। कैपिटल फॉर्मेशन मतलब क्या होती है? इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट तो हम बिजनेस में कभी भी कर सकते हैं ना सर, जब हमारा मन चाहे हम अपने बिजनेस में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। उसके अलावा प्रॉफिट सर वो भी आता जाता रहता है, हम काम करते रहेंगे तो प्रॉफिट आता रहेगा आता रहेगा, उसको मेजर करते रहेंगे।
लॉस भी आता जाता रहता है। चेंज इन मनी सप्लाई, देखो मनी सप्लाई जो है वो एक स्टॉक वेरिएबल है, बट जो मनी सप्लाई में चेंजेस आ रहे हैं that is a regular, those changes are regular and इसीलिए वो एक फ्लो वेरिएबल है। वैसे ही ओपनिंग एंड क्लोजिंग स्टॉक तो फिक्स्ड है, स्टॉक वेरिएबल है, बट जो स्टॉक के अंदर चेंजेस आ रहे हैं, जो इन ओपनिंग और क्लोजिंग स्टॉक के अंदर चेंजेस आ रहे हैं, चेंज इन स्टॉक, वो हमारा फ्लो वेरिएबल कहलाता है। क्योंकि नाम में ही चेंज है ना, समझ लो चेंज अगर किसी के नाम में अगर चेंज आ रहा है मतलब वो कंटिन्यूअसली चेंज होता जा रहा है, एंड जो चीज कंटिन्यूअसली चेंज हो रही है वो फ्लो वेरिएबल का पार्ट होती है। चलो सर आगे और चल लो, आगे आगे चलो, बिल्कुल आगे चलेंगे। अरे भाई ये कितना आगे चला जाता है, इसको पहले खत्म होना है। अरे बस बस रुक जा रुक जा, अरे यार धीरे धीरे करना पड़ेगा यार। चलो भैया अगले कंसेप्ट पे आते हैं। पहले अगले कंसेप्ट से पहले ना अपन जैसे चलो वो एंड में दिखाऊंगा। अब आते हैं फाइनल गुड या फिर फाइनल एक्सपेंडिचर वाले टॉपिक पे। व्हाट इज फाइनल गुड और व्हाट इज फाइनल एक्सपेंडिचर, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। फाइनल और इंटरमीडिएट गुड नामक दो चीजें होती हैं, तो इनको मैं बहुत अच्छे से समझाऊंगा, ध्यान से सुनना। फाइनल गुड के बारे में पहले देखते हैं। फाइनल गुड क्या होते हैं सर? अ, जो गुड्स या जो खर्चा, फाइनल एक्सपेंडिचर भी एक ही बात है सर। हम कोई सामान खरीदते हैं, कोई गुड खरीदते हैं तो उस पर खर्चा होता है, तो इसीलिए final good and final expenditure is one of the same thing. तो सर जो खर्चा या कोई खर्चा जो ऐसा होता है जो हम या तो कंजम्पशन पर्पस के लिए करते हैं या तो इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए करते हैं, वो खर्चा फाइनल एक्सपेंडिचर कहलाता है। या कोई गुड अगर मैंने कंजम्पशन एक्सपेंडिचर के लिए खरीदा या फिर इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर के लिए खरीदा, वो सर फाइनल एक्सपेंडिचर या फाइनल गुड का पार्ट होगा। अब ये क्या बोलने लग रहे हो, क्या बोलने लग रहे हो, इसका मतलब तो बता दो। कंजम्पशन एक्सपेंडिचर क्या होता है पहले ही बता चुका हूं। कंजम्पशन एक्सपेंडिचर वो एक्सपेंडिचर जो प्रॉफिट मोटिव से नहीं करा जाता, ऐसा एक्सपेंडिचर जो सिर्फ करा जा रहा है, कंज्यूमर करता है जनरली इसको अपनी सेटिस्फैक्शन, अपनी यूटिलिटी के लिए। इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर क्यों करा जाता है? इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर मतलब ये भी एक तरीके का खर्चा है, बट ये करा जाता है आगे जाके प्रॉफिट कमाने के लिए, कि आगे जाके प्रॉफिट कमाऊंगा इसलिए ये खर्चा मैं कर रहा हूं सर, ठीक है। तो ये हो जाता है अपना sir investment expenditure. Consumption expenditure कितने होता है? कंज्यूमर्स वांट के लिए।
कंज्यूमर अपनी वांट सेटिस्फाई करने के लिए, वांट्स को सेटिस्फाई करने के लिए कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करता है। तो अगर ये दो एक्सपेंडिचर करे जाएँगे तो वो फाइनल एक्सपेंडिचर कहलाएँगे या फिर फाइनल गुड वो चीज कहलाएगी। फाइनल गुड का एक फीचर और होता है कि it crosses the production boundary. Final good में क्या होता है कि ये ना प्रोडक्शन बाउंड्री क्रॉस कर चुका होता है। इसका मतलब क्या है, ये एक ऐसा गुड होता है, मैं इसका एक एग्जांपल भी देता हूं तुमको फाइनल और इंटरमीडिएट, जिससे थोड़ा सा और क्लैरिटी आएगा। अ, जैसे सर आपने एक वो खरीदा, जैसे अभी हमने वो बात कर रहे थे ना फर्म की, फर्म ने सौ रुपए का सामान लिया, उसको डेढ़ सौ में कन्वर्ट कर दिया। तो वो जो सौ रुपए का फर्म ने सामान लिया ना, वो उसने कंजम्पशन और इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए नहीं लिया था सर। ना उसने उस सामान को कंज्यूम करा, ना उसने उसको इन्वेस्टमेंट पे लगाया, ना उसने उससे प्रॉफिट कमाने का सोचा था। मतलब उसने वो सामान को क्या करा जनरली, उसने वो सामान को कन्वर्ट कर दिया, उसने एज अ रॉ मटेरियल उसका इस्तेमाल करा और उसको कन्वर्ट कर दिया। तो वो जो मैंने चीजें खरीदी थी सौ सौ रुपए की जो चीजें खरीदी थी, रॉ मटेरियल्स खरीदे थे, उसको मैंने एक दूसरी चीज में कन्वर्ट कर दिया जो मैंने डेढ़ सौ रुपए की बेची। अब यार ये क्या चीजें की बातें हो रही हैं, तो आ, क्या समझें यार, मैंने ये हेलमेट के एग्जांपल से समझाता हूं, रुक जाओ रुक जाओ। तो अपन ना ये समझते हैं, देखो इस हेलमेट में ये ग्लास लगा है, ठीक है। अब ये हेलमेट की कंपनी है, इसने ये चीजें खरीदी होंगी, ये ग्लास खरीदा होगा, ये मेटल का, ये जो भी है, ये सब चीजें इसने अंदर वो लगा है, कॉटन होती है, क्या होती है, वो सब चीजें इसने खरीदी, वो सब इसका रॉ मटेरियल्स था, वो सब चीजें रॉ मटेरियल थी। बाद में इसने तैयार करके पूरा हेलमेट मुझको दे दिया, ये पूरा तैयार करके हेलमेट मेरे पास आ गया है सर। तो अब ये दोनों ही गुड्स हुए ना, ये दोनों ही तो खर्चा हुआ। एक तो फर्म ने खर्चा करा, फर्म ने ये जो ग्लास ये सब चीजें खरीदी, इन सब चीजों पे खर्चा करा सर, इन सब चीजों पे खर्चा करके उसने एक नया प्रोडक्ट बना दिया हेलमेट। अब इसमें से इंटरमीडिएट खर्चा कौन सा है और फाइनल खर्चा कौन सा है? तो जो वो रॉ मटेरियल्स थे ना, वो ना सर प्रोडक्शन बाउंड्री के अंदर थे, मतलब उनकी अभी प्रोडक्शन पूरी कंप्लीट नहीं हुई थी। तो कोई भी ऐसा प्रोडक्ट जिसका प्रोडक्शन अभी पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है, उसका प्रोडक्शन होना अभी बचा है, वो कहां, वो क्या कहलाता है सर?
वो कहलाता है हमारा इंटरमीडिएट गुड, क्योंकि वो अभी भी प्रोडक्शन बाउंड्री के अंदर लाए करता है, वो अभी भी प्रोडक्शन बाउंड्री के अंदर लाए करता है। जो सर, जो आपने ये ग्लास खरीदा ना, ग्लास, ये जो ग्लास है ये अभी आपने खरीदा क्योंकि आप इसकी अभी फर्दर प्रोसेसिंग करोगे, और बाद में जब ये पूरा हेलमेट बन के तैयार हो गया, अब इसकी कोई फर्दर प्रोसेसिंग नहीं होनी, अब ये सीधा मार्केट में बिकेगा। किस पर्पस के लिए बिकेगा बताता हूं। अब ये मार्केट में बिकेगा, इसने सारी प्रोडक्शन बाउंड्री को क्रॉस कर दिया और अब ये मार्केट में कंजम्पशन एक्सपेंडिचर के तौर पर बिकेगा। मैंने एज अ कंजम्पशन एक्सपेंडिचर इसको खरीदा, ठीक है, इसको रख देते हैं। तो वो गुड्स जो प्रोडक्शन बाउंड्री को क्रॉस कर चुके होते हैं, those are known as final goods. And final goods का दो कैरेक्टरिस्टिक और, फाइनल गुड्स क्यों खरीदे जाते हैं, या तो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर पर्पस के लिए या इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर पर्पस के लिए, ठीक है। इंटरमीडिएट गुड्स की फर्दर प्रोसेसिंग होनी बची है। किस चीज की फर्दर प्रोसेसिंग होनी बची रहती है सर? जो या तो रॉ मटेरियल होता है उसकी फर्दर प्रोसेसिंग होनी अभी बाकी होती है, और रीसेल पर्पसेस। अब देखो फाइनल गुड्स के, फाइनल एक्सपेंडिचर के दो पर्पसेस थे, एक था या तो कंजम्पशन पर्पस के लिए लिया जाएगा या इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए। इन्वेस्टमेंट पता है ना, इन्वेस्टमेंट वो पर्पस होता है कि हम कहीं पे अपना पैसा लगा रहे हैं एंड इन रिटर्न हमको उस पैसे के साथ प्रॉफिट भी मिलेगा, वो होता है जनरली इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर। बट यहां पर अब तुम बोलोगे कि सर ये रॉ मटेरियल्स, ये रीसेल पर्पस के लिए जो आप सामान खरीद रहे हो ये भी तो आपका इन्वेस्टमेंट है, बट ये मेरा इन्वेस्टमेंट नहीं है। ये मेरा इन्वेस्टमेंट क्यों नहीं है? क्योंकि मैं इनको यूज कर लूंगा प्रोडक्शन के अंदर, मैं इनको यूज कर लूंगा फर्दर प्रोडक्शन के अंदर, इन रॉ मटेरियल्स को यूज कर लूंगा कि इससे मैं अदर फाइनल गुड्स बना सकूं, ठीक है। वो ग्लास का इस्तेमाल करा मैंने हेलमेट बनाने के लिए, तो वो जो ग्लास था that is, वो मैंने किस लिए खरीदा था? वो एज अ रॉ मटेरियल खरीदा था। तो इंटरमीडिएट गुड क्या कहलाते हैं? अगर आपने इंटरमीडिएट गुड, अगर आपने कोई सामान रॉ मटेरियल के तौर पे खरीदा है तो इंटरमीडिएट गुड होगा। अगर आपने कोई सामान रीसेल पर्पस के लिए खरीदा है, सर आप पेन, ये आपका पेन है, आप इस आप एक पेन की दुकान है आपकी, तो आपने ये पेन खरीदा एंड बेच दिया, और आप यही करते हो, आप मतलब जहां कहीं से भी खरीदते हो ना, आप पेन खुद इस्तेमाल के लिए नहीं खरीदते, बेचने के लिए खरीदते हो, तो वो जो पेन मैं खरीद रहा हूं वो मेरा एक इंटरमीडिएट खर्चा कहलाएगा।
तो दो चीजें हैं सर, या तो अगर आपने कोई चीज रीसेल पर्पस के लिए ली है या तो एज अ रॉ मटेरियल आप उसका इस्तेमाल कर रहे हो, तो वो आपका इंटरमीडिएट गुड कहलाएगा, इंटरमीडिएट एक्सपेंडिचर कहलाएगा। इंटरमीडिएट एक्सपेंडिचर में एक ये चीज और जुड़ जाती है, इंटरमीडिएट एक्सपेंडिचर में ना कोई भी रिपेयर है, रिपेयरिंग और मेंटेनेंस कॉस्ट होती है ना, अगर मेरी एक फैक्ट्री है, वहां पर मैं पेंटिंग का काम करा रहा हूं, रिपेयरिंग करा रहा हूं, मेंटेनेंस करा रहा हूं, तो all these repairing and maintenance cost by a firm, firm के द्वारा करी गई रिपेयरिंग और मेंटेनेंस कॉस्ट इंटरमीडिएट एक्सपेंडिचर का ही पार्ट होता है। इन एग्जाम्पल से और अच्छा समझ आएगा, पहले ये देख लेते हैं। हमने गुड्स को डिवाइड कर दिया on the basis of their nature, ठीक है। फाइनल गुड्स कौन से होते हैं सर? जो कंजम्पशन पर्पस या इन्वेस्टमेंट पर्पस से कोई चीज खरीदी जाती है। जो आपने हेलमेट खरीदा वो आपने अपने कंजम्पशन पर्पस के लिए, अपनी सेफ्टी के लिए, अपनी सेटिस्फैक्शन के लिए खरीदा। सर ये जो बोर्ड आपने खरीदा है, ये बोर्ड आपने खरीदा है हम बच्चों को पढ़ाने के लिए, ये भी तो आपका खर्चा है, तो जिसको आप कौन से खर्चे के अंदर डालोगे? तो ये मेरा कोई रॉ मटेरियल नहीं है, मुझे इस बोर्ड की कोई फर्दर प्रोसेसिंग नहीं करनी या मुझे इसको रीसेल नहीं करना, मैं इसको इस्तेमाल कर रहा हूं तुम लोगों को पढ़ाने के लिए, फिर तुम लोगों से फीस लूंगा, तुम लोगों से फीस लूंगा तो मेरा प्रॉफिट होगा। तो ये जो बोर्ड मेरा है, this is my investment expenditure, तो ये भी मेरा फाइनल गुड ही कहलाएगा। इन्वेस्टमेंट के लिए, कंजम्पशन के लिए अगर कोई चीज खरीदी जा रही है तो वो फाइनल गुड कहलाएगी। सर अगर रीसेल पर्पस के लिए कोई चीज खरीदी जा रही है, खरीदी जा रही है, या रॉ मटेरियल के तौर पर कोई चीज खरीदी जा रही है, वो जो हेलमेट में ग्लास लगा था वो एक रॉ मटेरियल था, तो सर वो इंटरमीडिएट गुड कहलाएगा। सर ये जो आप पेन की आपकी जो दुकान है वहां पर आप पेन खरीदते हो, pen purchased by Ishan sir और Ishan stationery, pen purchased by Ishan stationery, वो क्या होगा? वो एक इंटरमीडिएट गुड होगा, क्योंकि स्टेशनरी के अंदर तो पेन बेचने के लिए खरीदा जाता है, रीसेल पर्पस के लिए खरीदा जाता है, ठीक है। तो ये इंटरमीडिएट गुड्स और फाइनल गुड्स की करेक्टरिस्टिक होती है। इसको मत भूलना, प्लीज मत भूलना कि रिपेयरिंग और मेंटेनेंस कॉस्ट जो होती है ना बाय the firms, ये भी इंटरमीडिएट एक्सपेंडिचर का ही पार्ट होता है। ये बाद में बताऊंगा, इससे पहले ये देखते हैं। एक चीज ध्यान रखने वाली क्या है कि ये इंटरमीडिएट एक्सपेंडिचर्स जो होते हैं ये नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं करे जाते, नेशनल इनकम में ये इंक्लूड नहीं होते। Purchase of milk and vegetable by hotel, hotel अगर मिल्क और वेजिटेबल खरीद रहा है तो उनको एज अ रॉ मटेरियल इस्तेमाल करेगा, ठीक है। इनसे बाद में सब्जियां बनाएगा, अच्छी अच्छी दाल मखनी राजमा वो सब बनाएगा, तो इनका रॉ मटेरियल की तरह इस्तेमाल कर रहा है। Chalks and dusters by the school, ये भी एक इंटरमीडिएट गुड है।
ठीक है, ये एक इंटरमीडिएट गुड क्यों है? क्योंकि चॉक्स एंड डस्टर का अभी फर्दर प्रोसेसिंग होना बाकी है, इनका पूरा अभी फर्दर प्रोसेसिंग नहीं हुआ, इनको इस्तेमाल करा जाएगा बाय दी स्कूल्स, ठीक है, एज अ रॉ मटेरियल इस्तेमाल करा जाएगा, इसीलिए ये एक इंटरमीडिएट एक्सपेंडिचर होता है। Expenditure on the repair of machinery, expenditure on white wash of the building, ये दोनों ही मेंटेनेंस एंड रिपेयरिंग कॉस्ट के अंदर आ गई, तो ये भी इंटरमीडिएट एक्सपेंडिचर है। Purchase of raw material, raw material ये तो नाम से ही आ गया सर, रॉ मटेरियल के लिए अगर कोई चीज परचेज करी जा रही है तो वो तो इंटरमीडिएट एक्सपेंडिचर का ही पार्ट होगी। Installations of machines by firm, अब मैं हूं, मेरी फर्म है, मैंने ये मशीन इंस्टॉल करी, स्मार्ट बोर्ड इंस्टॉल करा, तो मैंने इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए इंस्टॉल करा गया होगा, और इन्वेस्टमेंट पर्पस वाली चीज फाइनल एक्सपेंडिचर का पार्ट होती है। स्कूल फीस, बस फेयर, अब मैं जो स्कूल की फीस भरता हूं या मैं जो बस का भाड़ा देता हूं वो मैं क्यों देता हूं? वो मेरा कंजम्पशन एक्सपेंडिचर है, वो मेरा कंजम्पशन एक्सपेंडिचर है, क्योंकि एज अ स्टूडेंट मैंने स्कूल में फीस क्यों दे रहा हूं? क्योंकि मैं स्कूल से एजुकेशनल सर्विसेज का इस्तेमाल कर रहा हूं। एंड बस फेयर क्यों दे रहा हूं? क्योंकि मैंने बस में ट्रैवल करा, वो उसकी सर्विसेज का इस्तेमाल करा, इसीलिए मैंने बस फेयर दिया। कोई भी परचेज्ड बाय हाउनी, परचेज्ड बाय हाउस होल्ड, अगर कोई भी चीज हाउस होल्ड के द्वारा परचेज करी जा रही है, जैसे क्लोथ्स, वेजिटेबल्स, मिल्क, ये सब भी फाइनल एक्सपेंडिचर का पार्ट है। ट्रैक्टर परचेज्ड बाय फार्मर, ये एक इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर है, and investment expenditure final expenditure का पार्ट होता है, एंड ये नेशनल इनकम में इंक्लूड करे जाते हैं। तो क्या याद रखना है? एक तो फैक्टर और ट्रांसफर इनकम की बात याद रखो। फैक्टर इनकम नेशनल इनकम में इंक्लूड होती है, ट्रांसफर इनकम नहीं होती। फाइनल एक्सपेंडिचर नेशनल इनकम में इंक्लूड होता है और इंटरमीडिएट एक्सपेंडिचर नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं करा जाता है। बस सर बात खत्म, पैसा हजम, आगे चलो सर अब। अच्छा ये भी रह गया यार, ये भी करा देते हैं। ये एक बहुत जरूरी क्वेश्चन है जो पेपर में भी पूछा जाता है, ठीक है, पेपर में भी पूछा जा चुका है। क्या एक machinery purchased is always a final expenditure? क्योंकि सर आपने ही कहा अगर कोई मशीन खरीदी जाती है फर्म के द्वारा तो जनरली वो मशीन क्या होती है, इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर कहलाती है। तो क्या ये हमेशा इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर होगा? तो हमेशा इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर नहीं होगा, हमेशा फाइनल एक्सपेंडिचर नहीं होगा।
देखो, अगर कोई machine as an investment purpose के लिए ली जा रही है या फिर कंजम्पशन पर्पस के लिए ली जा रही है, वॉशिंग मशीन मेरी मम्मी ने खरीदी तो कंजम्पशन पर्पस के लिए हुई सर। वॉशिंग मशीन किसी लॉन्ड्री हाउस ने खरीदा तो इन्वेस्टमेंट के लिए खरीदी, लॉन्ड्री हाउस ने वॉशिंग मशीन खरीदी कि बाद में इस पे लोग इस्तेमाल करें और वहां से वो प्रॉफिट कमा सके, ठीक है। तो इन दोनों केसेस के अंदर तो फाइनल एक्सपेंडिचर है, बट एक तीसरा केस और आ जाता है जहां पर हमने वॉशिंग मशीन खरीदी, किसने खरीदी है? साई इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड ने, एंड वो इस वॉशिंग मशीन को रीसेल करेगा। तो अगर कोई चीज रीसेल पर्पस या रॉ मटेरियल के तौर पर खरीदी जाती है तो वो इंटरमीडिएट एक्सपेंडिचर होता है, ठीक है। That's why machinery purchased is not always a final expenditure, वो इंटरमीडिएट एक्सपेंडिचर भी हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, ठीक है। ये देख लिया, ये देख लिया, इसके अलावा कुछ और <coughs> ये भी देख लो भैया। प्रॉब्लम ऑफ डबल काउंटिंग क्या है? What is problem of double counting? Counting one item more than once is called double counting. This problem leads to over estimation of national income. अगर हम किसी चीज की वैल्यू एक से ज्यादा बारी इंक्लूड कर लेते हैं नेशनल इनकम को कैलकुलेट करने में, नेशनल इनकम को कैलकुलेट करते टाइम हम किसी चीज की वैल्यू एक से ज्यादा बारी डाल देते हैं तो हमारे नेशनल इनकम की वैल्यू बढ़कर आती है, ओवर एस्टिमेट आती है। ओवर एस्टिमेट मतलब ज्यादा वैल्यू निकल कर आती है, जो एक गलत है ना। कभी भी नेशनल इनकम हमेशा एक्यूरेट आनी चाहिए, ज्यादा नहीं आनी चाहिए, ठीक है। तो डबल काउंटिंग की वजह से हमेशा नेशनल इनकम की वैल्यू ज्यादा आती है। डबल काउंटिंग को अवॉइड करने के लिए हम वैल्यू एडेड मेथड का इस्तेमाल कर सकते हैं या सिर्फ फाइनल गुड्स की वैल्यू को जोड़ सकते हैं, इंटरमीडिएट की वैल्यू को नहीं जोड़ना, इंटरमीडिएट गुड्स की वैल्यू को मत जोड़ो। एंड हम ये इंश्योर कैसे करते हैं कि हम फाइनल गुड्स की वैल्यू जोड़ रहे हैं? तो हम ये दो दोनों मेथड्स का इस्तेमाल करा ना, इनकम मेथड और एक्सपेंडिचर मेथड, ये जो दोनों मेथड्स का सर अपन ने इस्तेमाल करा है इनकम और एक्सपेंडिचर मेथड का, तो, तो, तो इन दोनों मेथड्स में हमेशा फाइनल गुड्स की वैल्यू को ही कंसीडर करा जाता है, इंटरमीडिएट की नहीं। तो जो हम, अ, मेथड्स फॉलो करते हैं इनकम, एक्सपेंडिचर और वैल्यू एडेड मेथड, उनसे कभी भी problem of double counting originate होती ही नहीं है। तो बस याद रखना कि प्रॉब्लम ऑफ डबल काउंटिंग कब ओरिजिनेट नहीं होगी, जब हम इन तीनों मेथड्स का इस्तेमाल करेंगे जो हम करते आ रहे हैं। उसके अलावा डबल काउंटिंग की वजह से नेशनल इनकम की वैल्यू ज्यादा हो जाती है, ओवर एस्टिमेट हो जाती है।
Types of goods on the basis of nature हम देख चुके हैं। फाइनल गुड्स होते हैं, इंटरमीडिएट गुड्स होते हैं, देख चुके हैं। On the basis of user, मतलब कौन इस्तेमाल कर रहा है उन गुड्स को, उसके बेसिस पे भी हम कैटेगराइजेशन कर सकते हैं। एक होता है कंजम्पशन, एक होता है प्रोड्यूसर। कंजम्पशन मतलब जिसको कंज्यूमर इस्तेमाल करता है, प्रोड्यूसर मतलब जिसको प्रोड्यूसर इस्तेमाल करता है। प्रोड्यूसर गुड्स दो तरीके के होते हैं, पहला तरह, दूसरा तरीका। पहले होते हैं capital goods. Capital goods generally long run के लिए इस्तेमाल करे जाते हैं, लॉन्ग टाइम पीरियड के लिए। जैसे कोई मशीन खरीदी, प्लांट खरीदा, बिल्डिंग खरीदी, all these are capital goods. And ये कौन खरीदता है? हमेशा एक प्रोड्यूसर खरीदता है। सिंगल यूज प्रोड्यूसर गुड्स भी होते हैं, जैसे कि हमारे रॉ मटेरियल्स। रॉ मटेरियल्स क्या है सर? जो आपने वो हेलमेट का ग्लास था, that is a raw material. किसने खरीदा था वो? प्रोड्यूसर ने, जो वो हेलमेट बनाने वाली कंपनी थी उसने खरीदा था, ठीक है। सिंगल यूज था, उसका इस्तेमाल करा, उससे हेलमेट बना, फेंक दिया, मतलब बेच दिया, ठीक है ना। तो कैपिटल गुड्स और सिंगल यूज प्रोड्यूसर गुड्स ये दो टाइप के होते हैं। सिंगल यूज नाम में ही लिखा है, सिंगल यूज के लिए होते हैं, शॉर्ट रन के लिए होते हैं। वहीं कंजम्पशन गुड्स कंज्यूमर के द्वारा इस्तेमाल करे जाते हैं। ये तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है, तीनों पार्ट्स देख लेना। सेमी ड्यूरेबल, जैसे कि हमारे कपड़े, शूज, क्रॉकरी, जो हम अपने घर में बर्तन वर्तन लेके आते हैं, all these are semi durable goods, क्योंकि ये कंज्यूमर ही लेकर आते हैं। ड्यूरेबल गुड्स जो AC, car, fridge, all these are durable goods, पांच साल दस साल के लिए आराम से इस्तेमाल करे जाते हैं। सर सिंगल यूज गुड्स भी होते हैं, जो आप चॉकलेट, टॉफी, ब्रेड ये सब खाते हो, these are single use consumer goods और कंजम्पशन गुड्स। ठीक है, एक ये क्वेश्चन देखो, फिर और आगे चलते हैं भैया। तो हमने अभी बस अभी अभी कैपिटल गुड्स के बारे में देखा। कैपिटल गुड्स कौन से थे भाई? सर प्रोड्यूसर गुड्स थे। कौन से थे? प्रोड्यूसर गुड्स थे। प्रोड्यूसर गुड्स कौन से? जो बहुत टाइम पीरियड के लिए इस्तेमाल करे जाते हैं, लॉन्ग रन के लिए, सेवरल ईयर्स के लिए, which are used in the production process for several years. And ये गुड्स जो थे ना सारे मशीनरीज और ये सब, इनमें डेप्रीसिएशन भी होता है, डेप्रीसिएशन लॉस भी देखने को मिलता है। तो दोनों ही सही है, both A and C are correct. ठीक है, Those goods which satisfy human wants directly. Human wants मतलब human wants sir, human wants मतलब ह्यूमन की सेटिस्फैक्शन है ना। तो वो कौन से गुड्स थे? कंजम्पशन गुड्स थे जो कंजम्पशन पर्पस के लिए इस्तेमाल करे जाते थे, जिनको कंज्यूमर गुड्स भी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर है। इनमें से फ्लो वेरिएबल कौन सा है? फ्लो वेरिएबल मतलब जो कंटिन्यूअसली मेजर होता रहता है, which is measured over a period of time. Wealth flow variable नहीं है। क्वांटिटी ऑफ मतलब मनी मतलब मनी सप्लाई, मनी सप्लाई तो वैसे ही at a particular period of time measure करा जाता है, तो वो एक स्टॉक वेरिएबल है। कंजम्पशन जो है ना वो एक फ्लो वेरिएबल है सर, यही करेक्ट आंसर होगा। कंजम्पशन क्यों एक फ्लो वेरिएबल है? क्योंकि कंजम्पशन तो चलती रहती है, सुबह लंच कंज्यूम करा, फिर डिनर करा, फिर ब्रेकफास्ट करा, ये कंजम्पशन तो चलता रहता है। ये भी एक कंजम्पशन ही है ना भाई, वो भी एक कंजम्पशन ही है सर जो हम खाना खा रहे हैं। As a result of double counting, national income is overestimated, underestimated. तो भैया ओवर एस्टिमेटेड, नेशनल इनकम की वैल्यू ज्यादा हो जाती है डबल काउंटिंग की वजह से। डबल काउंटिंग की वजह से नेशनल इनकम की वैल्यू बढ़कर आती है and that is not a good sign. And उसको एलिमिनेट करने के लिए हम क्या करते हैं, हमने आपको सिखा दिया है बबुआ। हम्म, ये कहां से खुल गया, इधर खोलते हैं, ठीक है। अब आ गए इस कंसेप्ट पे, ये वाला कंसेप्ट देख लो, खतरनाक दर्दनाक, मतलब समझ लो बस अब आखिरी की चीजों पे आ गए हैं हम, बिल्कुल आखिरी की चीजों पे पहुंच गए हैं। उसके बाद बस पीवाई क्यूज हैं और एक, एक चीज और भी है वो भी करेंगे, बस अब समझ लो हो गया है मामला, ठीक है। तो अब अगर तुमने इतनी देर तक रुके हो तो थोड़ी देर और रुको, बस अब खत्म होने वाला है, नेशनल इनकम निपटने वाला है। GDP at MP, gross domestic product at market price की वैल्यू कैसे निकालते हैं सर? दो तरीके बता दिए आपने, वैल्यू एडेड मेथड भी बताया था, एक्सपेंडिचर मेथड भी बताया था। अब ये नॉमिनल और रियल जीडीपी नामक क्या चीज आ गई? व्हाट इज नॉमिनल और रियल जीडीपी, ये क्या चीजें हैं? आपने हमें जीडीपी एट एमपी का फॉर्मूला बताया था वैल्यू एडेड मेथड से, वो होता था sales plus change in stock minus cost of raw material. But अब मैं तुमसे कहता हूं कि stock of raw material and cost, sorry, stock of change in stock और कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल्स को निग्लेक्ट कर दो, इन दोनों टर्म्स को प्लीज निग्लेक्ट कर दो। तुम मेरे कहने से बात मानो, मैं तुम्हें कहता हूं कि सेल्स जो है ना वही मेरा जीडीपी का वैल्यू है एंड उसके सेल्स होता क्या है? क्वांटिटी इनटू प्राइस। तो मैं तुमसे कहता हूं कि जीडीपी का वैल्यू क्या है? क्वांटिटी इनटू प्राइस है। इनको भी निग्लेक्ट कर देते हैं। एक नया कंसेप्ट समझ रहे हैं ना, नॉमिनल और रियल जीडीपी, तो उसके लिए हमने ये कुछ कुछ वैल्यूज थी जिनको निग्लेक्ट कर दिया। हमको पता है कि जीडीपी एट एमपी की एग्जैक्ट वैल्यू इन्हीं की हेल्प से आती है, बट अभी के लिए निग्लेक्ट कर दिया, छोड़ दिया। तो सर जीडीपी की वैल्यू कैसे निकलेगी? क्वांटिटी इनटू प्राइस करके, क्योंकि आपने बताया था सेल्स का फॉर्मूला होता है क्वांटिटी मल्टीप्लाई बाय प्राइस। ठीक है भाई, आगे चलते हैं। अब पढ़ते हैं रियल और नॉमिनल जीडीपी के बारे में। नॉमिनल जीडीपी निकालने के लिए भी और रियल जीडीपी निकालने के लिए भी हमको क्वांटिटी मल्टीप्लाई बाय प्राइस करना पड़ता है, और रियल जीडीपी निकालने के लिए भी सर हमको क्वांटिटी मल्टीप्लाई बाय प्राइस करना पड़ता है। बट कौन सा प्राइस और कौन सी क्वांटिटी? रियल जीडीपी के लिए क्वांटिटी तो वही जिस साल का हम रियल जीडीपी निकाल रहे हैं। 2024 का निकालेंगे तो उसी साल की क्वांटिटी, 2014 का निकालेंगे तो उसी साल की क्वांटिटी। नॉमिनल जीडीपी के लिए भी वही सेम चीज है क्वांटिटी को लेकर। दिक्कत आती है प्राइस। प्राइस कौन सा ले? रियल जीडीपी में लिया जाता है बेस प्राइस या base year price. Nominal GDP में लिया जाता है करंट प्राइस या फिर करंट ईयर प्राइस। ये होता है नॉमिनल जीडीपी का फॉर्मूला, ये होता है रियल जीडीपी का फॉर्मूला। देखो यहां पर भी लिखा है एंड इधर भी लिखी रखा है। Base year price is multiply by quantity of output, इसमें भी यही है। इसमें क्या फॉर्मूला है? Current year price is multiply by quantity of output. दोनों में क्वांटिटी ऑफ आउटपुट सेम है, बस यहां पर बेस ईयर प्राइस आ जाता है, इधर करंट ईयर प्राइस आ जाता है। इससे फर्क क्या पड़ता है, क्या दिक्कत परेशानी, क्या समस्या देखने को मिलती है, सब देखेंगे। बस पहले इतना समझो कि देखो क्वांटिटी इंटू प्राइस करना है, बट कौन से वाला प्राइस वही इन दोनों को डिफरेंशिएट कर देता है। नॉमिनल जीडीपी में करंट ईयर प्राइस को कंसीडर करा जाता है एंड रियल जीडीपी में बेस ईयर प्राइस को कंसीडर करा जाता है। बेस ईयर जो होगा वो क्वेश्चन में मेंशन्ड होगा कि कौन सा बेस ईयर है। यहां पर बेस ईयर हमारा 2014 है और हमारा करंट ईयर जो है वो है 2024। तो इन दोनों की जीडीपी नहीं निकालते, सिर्फ नीचे वाले के जीडीपी का वैल्यू निकालते हैं। तो सर नॉमिनल जीडीपी कितना होगा? नॉमिनल जीडीपी आप कैसे निकालोगे? करंट ईयर प्राइस कितना है सर? 2024 का प्राइस कितना है? वो है 15, और क्वांटिटी कितना है? 100।
तो सर नॉमिनल जीडीपी कितना आ गया? 1500। वहीं पे रियल जीडीपी निकालना तो बेस ईयर प्राइस कितना है? बेस ईयर प्राइस 10 है, मल्टीप्लाई बाय 100 कर दो सर, तो ये कितना आ गया? 1000। ठीक है, तो आपका रियल जीडीपी कितना आया? 1000, जो कि यहाँ पे लिख भी रखा है। नॉमिनल जीडीपी कितना आया? 1500। इसको जीडीपी एट कांस्टेंट प्राइसेस भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि हमेशा बेस ईयर प्राइस लिया जाएगा, बेस ईयर हमेशा सेम रहता है। जैसे 2014 यहाँ पे बेस ईयर है, अब हम 2025 का भी निकालें जीडीपी, 2026, 27, 28, 29 कभी का भी निकालेंगे तो सर बेस ईयर तो सेम ही रहने वाला है, कांस्टेंट ही रहने वाला है। इसीलिए इसको जीडीपी एट कांस्टेंट प्राइसेस कहा जाता है एंड इसको GDP at current year prices कहा जाता है। ठीक है, जितनी सारी चीजें समझाई वही यहां पर लिखी है और कुछ एक्स्ट्रा नहीं है। तो अब आते हैं अगली चीज पे, रियल और नॉमिनल जीडीपी में से बेटर कौन सा है, रियल और नॉमिनल जीडीपी में से अच्छा जीडीपी कौन सा है। Real GDP is better than nominal GDP because real GDP is affected, is not affected by change in price level, it is only affected by physical quantity of output. चलो सर क्या बोल दिया, क्या समझाना चाहते हो? तो ना यार जीडीपी हमें क्या बताती है कि हमारे कंट्री का प्रोडक्शन, हमारे कंट्री में सर कितना प्रोडक्शन हो रहा है, कितना आउटपुट बन रहा है। तो कितना आउटपुट बन रहा है वो क्या बताती है, वो हमारी जीडीपी बताती है। तो सर अगर आप एक केस देखो, अगर आप ना यहां पर देखो, अब आपको एक चीज दिखाता हूं जो मैंने बात बोली, 2014 है मेरा बेस ईयर, 2015 तो करंट ईयर है एंड 2016 भी मेरा करंट ईयर है। तो अब मैं इस क्वांटिटी को भी नहीं बढ़ा रहा, रुक जाओ जरा, को ठीक कर देते हैं। इन सबको ही उड़ा देता हूं ना।
ये है हंड्रेड। देखो बेस ईयर प्राइस जो है, बेस ईयर प्राइस मेरा है 2014, बेस ईयर मतलब बेस ईयर जो है वो मेरा 2014, तो बेस ईयर प्राइस कितना रहने वाला है सर? 10। तो जब भी आप रियल जीडीपी निकालोगे तो आपका प्राइस हमेशा कांस्टेंट रहेगा, प्राइस आपका हमेशा 10 रहेगा। जब भी आप रियल जीडीपी निकालो, चाहे 2014 का निकालो, 15 का निकालो, सोलह, 16 का निकालो, हमेशा प्राइस आपका 10 ही रहने वाला है, क्योंकि इसको जीडीपी एट कांस्टेंट प्राइसेस कहा जाता है। वही नॉमिनल जीडीपी क्या निकलेगी सर? अगर 2015 का निकालोगे तो प्राइस लेवल 15 हो जाएगा, 2016 का निकालोगे तो प्राइस लेवल 20 हो जाएगा। तो चलो सर दोनों साल का आप जीडीपी निकाल के दिखाओ मुझे। इसका जीडीपी निकाला 2015 का नॉमिनल वाला, तो 15 मल्टीप्लाई बाय 100, क्योंकि करंट ईयर प्राइस लेना होता है, तो ये हो जाएगा सर 1500। इसका निकालो सर 2016 का, तो 20 मल्टीप्लाई बाय 100, तो ये हो जाएगा 2000। रियल जीडीपी निकालो सर, प्राइस मतलब सेम रहने वाला है, रियल जीडीपी में प्राइस 10 ही रहेगा, बट क्वांटिटी कितना है? क्वांटिटी सर 2015 में भी 100 था और 2016 में भी ये 100 ही है, तो क्वांटिटी कितना आ गया? 1000। तो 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 अब दोनों जीडीपीज में से अच्छा जीडीपी कौन सा है? Which is the better GDP, तुम खुद बताओ दोनों में से अच्छा जीडीपी कौन सा है। देखो सर, हमारे कंट्री के अंदर क्वांटिटी, ये पूरे साल के अंदर, इन दोनों सालों के अंदर 15 और 16 के अंदर क्वांटिटी में कुछ फर्क आया? प-, 15 में भी 100 यूनिट्स बनते थे, 16 में भी 100 यूनिट्स बनते थे, मतलब सर कुछ डेवलपमेंट ही नहीं हुई इकोनॉमी के अंदर। जब कुछ डेवलपमेंट हुई नहीं तो ये नॉमिनल जीडीपी कौन सी कहानी बता रहा है? ये नॉमिनल जीडीपी तो झूठी कहानी बता रहा है। नॉमिनल जीडीपी हमें दिखा रहा है कि कंट्री के अंदर डेवलपमेंट हुई है, 500 यूनिट्स की डेवलपमेंट हुई है, तो ये तो गलत कहानी बता रहा है ना। सच्ची कहानी किसने बताई? रियल जीडीपी ने। सच्चा मसीहा कौन है? रियल जीडीपी है। उसने बताया कि वैल्यू 1000 थी और इस बारी भी 1000 ही है, ठीक है। तो जब प्राइसेस को कांस्टेंट रखा जाता है रियल जीडीपी के अंदर, तो वो हमको एक एग्जैक्ट फिगर बताता है हमारी इकोनॉमी के बारे में कि इकोनॉमी में एक्चुअल प्रोडक्शन इंक्रीज हुआ भी है या नहीं हुआ। जैसे कि यहां पर 2015 से लेके 2015 टू 2016 अगर हम देखें सर, नो डेवलपमेंट है, कोई डेवलपमेंट नहीं हुआ, कोई आउटपुट में इंक्रीज नहीं हुआ, है ना। हमको देखने को मिल रहा है ना सर, 100 यूनिट्स थे और इस बारी भी 100 यूनिट्स है, तो कोई डेवलपमेंट नहीं हुआ पूरे साल में। बट नॉमिनल जीडीपी क्या दिखा रहा है? नॉमिनल जीडीपी तो कुछ अलग ही फिगर दिखा रहा है। नॉमिनल जीडीपी कह रहा है 500 यूनिट्स की बढ़ोतरी हुई है, जीडीपी के अंदर 500 यूनिट्स राइज हुए हैं। एंड रियल जीडीपी क्या बता रहा है?
रियल जीडीपी बता रहा है नो डेवलपमेंट। तो कौन एक अच्छा इंडिकेटर है, which is a better indicator? तो सर नो डेवलपमेंट हुई है वो हमको पता लग रहा है, बट रियल जीडीपी सच्ची कहानी बता रहा है, नॉमिनल जीडीपी झूठी कहानी बता रहा है। यही सारी चीजें यहाँ पर लिखी है कि real GDP is not affected by the change in price level. Price level कम हो ज्यादा हो, रियल जीडीपी को उससे फर्क नहीं पड़ता क्योंकि वो प्राइस को कांस्टेंट लेके चलता है। It is only affected by the quantity of output. इसीलिए real GDP is a better indicator. अब आते हैं जीडीपी डेफ्लेटर वाले टॉपिक पर। जीडीपी डेफ्लेटर वाला टॉपिक जो कि हमारा प्राइस इंडेक्स का टॉपिक है। जीडीपी डेफ्लेटर का फॉर्मूला है nominal GDP divided by real GDP multiply by 100। Sir nominal GDP भी निकालनी आती है, रियल जीडीपी भी निकालनी आती है, मल्टीप्लाई बाय 100 भी करना आता है, तो बस यही इसका फॉर्मूला है। नॉमिनल जीडीपी 1200, प्राइस इंडेक्स दे रखा है 120, रियल जीडीपी निकालनी है। प्राइस इंडेक्स कितना है? प्राइस इंडेक्स है 120, नॉमिनल जीडीपी है 1200। भाई फॉर्मूला भी लिख देते हैं ना एक बारी, चलो तुम्हारे लिए फॉर्मूला भी लिख देते हैं। जीडीपी डेफ्लेटर का फॉर्मूला होता है nominal GDP upon real GDP multiply by 100। GDP deflator कितना दे रखा है? 120 दे रखा है। नॉमिनल जीडीपी कितना है? 1200 है। रियल जीडीपी नहीं पता तो एक्स ले लिया, मल्टीप्लाई बाय 100, ये डिवाइड है इधर जाके मल्टीप्लाई, एंड ये मल्टीप्लाई था तो इधर जाके divide. X is equals to 1200 divided by 120 multiply by 100। एक जीरो से एक जीरो काटा, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व टेन जा, वैल्यू आ गई 1000। रियल जीडीपी का वैल्यू कितना निकल कर आया? 1000। भैया खत्म सर, जीडीपी डेफ्लेटर के क्वेश्चंस खत्म। जीडीपी डेफ्लेटर के क्वेश्चंस अपने समझ लो खत्म। बस यही था real GDP deflator. Nominal GNP, real GNP और जीएनपी डेफ्लेटर। सर आपने तो जीडीपी डेफ्लेटर बताया था, ये जीएनपी डेफ्लेटर या अगर मान के चलो national income deflator, domestic income deflator, NNP deflator, NDP deflator, ये अगर आ जाए तो हम क्या करेंगे? तो भाई बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं है, जीएनपी डेफ्लेटर है ना, बस तुम्हें इतना याद रखना है, ऊपर रहती है नॉमिनल वैल्यू, नीचे रहती है रियल वैल्यू, मल्टीप्लाई बाय करना है 100। नॉमिनल वैल्यू तुमने देख रखी है 125, real value is 100, multiply by 100। तो सर जीएनपी डेफ्लेटर का वैल्यू आ गया 125।
ठीक है सर, ये भी देख लो सर, जैसे अभी आप बोल रहे थे रियल इनकम है 400, प्राइस इंडेक्स है 100 और नॉमिनल इनकम क्या होगी? अरे ये इनकम हो, जीएनपी हो, एनएनपी हो, फैंडीपी हो, कुछ भी हो, मुझे फर्क नहीं पड़ता सर। मुझे पता है नॉमिनल ऊपर आएगा, मुझे सिर्फ इतनी सी बात पता है, नॉमिनल ऊपर आएगा, रियल नीचे आएगा, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करना है। प्राइस इंडेक्स मुझे दे रखा है क्वेश्चन में, प्राइस इंडेक्स सर 100 प्रोवाइडेड है, नॉमिनल वैल्यू नहीं दे रखी, इसको एक्स मान लेते हैं, रियल वैल्यू 400 दे रखी है, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड कर देते हैं। अब क्या करूंगा, ये इधर इसको डिवाइड में है, इधर मल्टीप्लाई ले जाते हैं, मल्टीप्लाई बाय 400, ये इधर मल्टीप्लाई में है तो इधर नीचे डिवाइड में आ जाएगा, इज इक्वल्स टू एक्स। 400 से 400 कट गया, एक्स का वैल्यू कितना आ गया 400। एक्स क्या था, मतलब हमारा नॉमिनल इनकम भी कितना आ गया 400। Nominal income is also 400, real income is also 400। बस कुछ भी नहीं था, जो भी हो इनकम डेफ्लेटर, जीएनपी डेफ्लेटर, हमें एक चीज याद रखनी है, नॉमिनल अपॉन रियल इंटू 100, बस ये फॉर्मूला याद रखो, कुछ भी दिक्कत नहीं आएगी। बस आज का, आज का, आज का, आज का लास्ट तो नहीं बोलूंगा, अभी भी सेकंड लास्ट है, खत्म नहीं हो रही हैं चीजें, बट हो जाएंगी, जल्दी हो जाएंगी। क्या टाइम हो गया भाई? <coughs> टाइम तो ज्यादा ही हो गया है, बट स्टिल बहुत खींच दिया है भाई, बहुत ज्यादा खींच दिया है। नेशनल मनी एंड बैंकिंग में अगर हमने 3 घंटे लगाए थे ना, तो उस हिसाब से तो हमने बहुत तगड़ा खींच दिया है। बस ये है भाई, इतना टाइम लगेगा ही लगेगा, अगर सारी चीजें करनी है, सारी चीजें समझनी है तो तुम कम टाइम नहीं देख सकते। बस अब तुम्हारा यही काम है। चलो तुम्हारी 5 घंटे की भी मैं वीडियो बनाऊं तो 5 घंटे एक बारी बैठ के देख ली, नोट्स बना लिए, बाद में रिवीजन करना है टू एक्स पे देख लेना, 2 घंटे में खत्म हो जाएगी वीडियो। ठीक है सर। जीडीपी के बारे में आप बता चुके हो जितना बताना था, GDP deflator, GNP deflator, real GDP, nominal GDP सब बता दिया है। अब एक कहानी और बताता हूं। जीडीपी की डेफिनेशन तो मुझे पहले ही पता थी, money value of all goods and services produced within the domestic territory of the country. Sir इसके नाम में ही पता होती है ये चीजें, हमने ये मैंने पहले ही बता दिया था कि जितना भी प्रोडक्शन हो रहा है इकोनॉमी के अंदर उसका जो मनी वैल्यू है that is the value of GDP. ये तो सर जीडीपी है। अगर सर जीडीपी राइज हुआ तो उससे क्या फर्क पड़ेगा, जीडीपी के राइज होने से क्या फर्क पड़ता है सर? मतलब प्रोडक्शन राइज हो रहा है, प्रोडक्शन राइज हो रहा है, इसका मतलब सर क्वांटिटी हमारी कंट्री के अंदर आउटपुट भी राइज होगा, मतलब ज्यादा प्रोडक्शन होएगी ना, तो हम ज्यादा सामान बना रहे हैं, ज्यादा सामान बना रहे हैं, ज्यादा सर्विसेज बना रहे हैं, तो हमें ज्यादा लोगों को हायर करना पड़ेगा, ज्यादा लेबर हायर करनी पड़ेगी। ज्यादा लेबर हायर होगी तो सर इंप्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज बढ़ेंगी। इंप्लॉयमेंट अगर लोगों को मिलेगी तो इकोनॉमी के अंदर इनकम लेवल भी राइज हो जाएगा। सर अगर इंप्लॉयमेंट राइज होगी तो इनकम लेवल भी राइज होगा, तो इनकम लेवल भी सर राइज हो जाएगा। अगर लोगों का इनकम लेवल राइज होगा तो इसका मतलब यह है कि इकोनॉमी के अंदर वेलफेयर भी इंक्रीज हो जाएगा। अब वेलफेयर क्या होता है? Welfare is the social wellbeing of the population, कि पॉपुलेशन खुश है या नहीं है, लोग खुश हैं या नहीं है, ठीक है, उनको किस किस चीजों से खुशी मिलती है। मुझे किस चीज से खुशी मिलती है? जब मैं बाहर ठंडी आ, साफ हवा में रनिंग कर सकता हूं, दैट इज माय वेलफेयर, ठीक है। अगर मैं बाहर पॉल्यूटेड हवा में रनिंग कर रहा हूं तो ये मेरी वेलफेयर को खराब कर रही है। इकोनॉमी को जो नेगेटिवली इफेक्ट करती हैं चीजें, that reduces the welfare of the economy, और जो पॉजिटिवली इफेक्ट करती हैं that increases the welfare of the economy. तो जब भी किसी आदमी का या पूरी इकोनॉमी का इनकम लेवल राइज होता है तो वेलफेयर लेवल भी राइज होता है। तो ये जो सर आपने ये जो थ्योरी बताई, क्या इस थ्योरी में दम है भी, या ये आपने ऐसे ही बस मजाक में बता दी थ्योरी? जो आपने ये थ्योरी बताई कि अगर जीडीपी बढ़ेगा तो वेलफेयर भी हमेशा बढ़ती है, क्या इस थ्योरी में दम है जो आपने एक मनगढ़ंत सी कहानी मेरे को बताई? तो मैंने कहा नहीं, इस थ्योरी में दम नहीं है। GDP is not an appropriate indicator of welfare. मतलब जो मैंने कहानी सी तुमको सुनाई ना, वो कहानी झूठ थी। <laughs> वो कहानी एक हाइपोथेसिस था, मतलब ऐसा हो सकता है, यूं नहीं गलत नहीं है भैया, लोगों की इनकम इंक्रीज होगी तो लोग अच्छी जगह घूमने जाएंगे, अपना अच्छा सेटिस्फाई होंगे, अपनी यूटिलिटी को मैक्सिमाइज करेंगे, होएगा। बट ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ जीडीपी बढ़ने की वजह से ही वेलफेयर इंक्रीज होगा, कुछ और कारण भी हो सकते हैं जिसकी वजह से वेलफेयर इंक्रीज हो, एंड वो कारण जीडीपी में ना रिफ्लेक्ट हो रहे हो, ठीक है ना। तो वही इसने कहा कि जीडीपी एक इंडिकेटर तो है, यहां पर दिखाता हूं, वही यहां पर इसने कहा कि GDP is an index of welfare of the people in the economy, but it is not an adequate measure. हाँ, वो बात सच है जो आपने कहानी बताई थी ना सर, वो बात सच है, थोड़ी थोड़ी सच है, पूरी सच नहीं है।
अब जो बंदा बोल रहा है कि ये बात पूरी सच नहीं है, जिस भी बंदे ने ये बात बोला कि ये बात पूरी सच नहीं है, जिसने ये नो बोला, वो थे वकील साहब। वकील साहब लेकर आ गए अपने आ, क्या कहते हैं, सबूत। वकील साहब ने सबूत पेश करे, उन्होंने कहा ये मेरे पास पांच सबूत हैं, इन पांच सबूतों से मैं बता सकता हूं GDP is not an appropriate indicator of welfare. पांच सबूत हैं, इन पांचों सबूतों के बारे में बात करनी है। Externality, non monetary transactions, industry behind GDP growth, black money और inequality in distribution of GDP. इन सब चीजों के बारे में बात करूंगा। उससे पहले तुमको यह बता दूं, कुछ टर्म्स बता देता हूं ना, एक्सटर्नैलिटी क्या होता है, क्या चीज होती है ये। तो कोई एक ऐसे काम, कोई एक ऐसा काम किसी और ने करा वो काम एंड उसका बेनिफिट और हार्म मुझे मिल रहा है। मेरे घर के बाहर एक अंकल आए, उन्होंने बहुत अच्छा सा गार्डन खोला, जिस गार्डन की वजह से मुझे अच्छे अच्छे फ्लावर्स देखने को मिलते हैं, मुझे अच्छी हवा दे आती है मेरे घर में, अच्छा ऑक्सीजन आता है, ऑक्सीजन कंटेंट इंक्रीज होता है। तो वो किसी और आदमी ने वो गार्डन लगाया बट फायदा मुझे हुआ, दैट इज एन एक्सटर्नैलिटी। मेरे घर के पास एक फैक्ट्री खुल गई, उस फैक्ट्री से काला धुआं आ रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड आ रहा है, वो फैक्ट्री मैंने नहीं लगाई, किसी और ने लगाई, बट उसका नुकसान मुझे झेलने को मिला। तो जब किसी और की काम की वजह से हमें कोई नुकसान या फायदा होता है, that is known as externalities. Are those activities that harm or benefit but neither being paid nor purchased. ठीक है, जिसके जो हमें हार्म या फिर बेनिफिट देखने को मिलता है बट उस बेनिफिट के लिए हमने कोई पैसा नहीं दिया होता, फ्री का बेनिफिट और फ्री का हार्म होता है। वो दो भागों में बटा होता है, एक नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी एंड एक पॉजिटिव एक्सटर्नैलिटी। सर जो आपके घर के पास फैक्ट्री खुली थी जहां से स्मोक आ रहा था, वो आपकी वेलफेयर को नेगेटिवली इफेक्ट कर रही थी, तो वो एक नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी है। जो आपके घर के पास गार्डन खुला, वहां से आपको प्योर ऑक्सीजन मिल रहा था, तो वो आपका एक पॉजिटिव एक्सटर्नैलिटी है। Any act which benefits the other person without being paid for that, any act which harms the other person, बस बेनिफिट और हार्म का फर्क है, without being paid for that harm, उसको बोला जाता है नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी। ये देखो तुम्हारे घर के सामने सर गार्डन खुल गया, तो ये एक पॉजिटिव एक्सटर्नैलिटी का एग्जाम्पल है। एक फैक्ट्री खुल गई तो ये एक नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी का एग्जाम्पल है। नॉन मॉनेटरी ट्रांजैक्शंस, इसके बारे में भी बता देता हूं। एक्सटर्नैलिटी खत्म, वो कुछ सबूत हैं जो अभी पेश करेगा, बट उन सबूतों का मतलब भी तो हमें पता होना चाहिए ना। हम पहली बारी अगर सुनेंगे एक्सटर्नैलिटी तो हमें क्या पता क्या होता है, तो बता दिया तुमको एक्सटर्नैलिटी क्या होता है।
अब नॉन मॉनेटरी ट्रांजैक्शंस क्या होती हैं? What are these non monetary transactions? तो वो ट्रांजैक्शंस जिनको हम मनी की टर्म्स में मेजर नहीं कर सकते, कोई ट्रांजैक्शन जिसको पैसों में मेजर नहीं करा जा सकता, पैसों में तोला नहीं जा सकता, वो होती है नॉन मॉनेटरी ट्रांजैक्शन। मेरी मम्मी मेरे लिए खाना बना रही है, मुझे पढ़ाई करवा रही है, तो उनका पर्पस ये है कि मेरे से पैसे लेंगी कि हाँ भैया तेरे को पढ़ाई करा रही हूं, अब कल तू मुझे कमा के पैसे ला के दियो, मजदूरी करियो और पैसे ला के दियो। नहीं, उनका पर्पस ही नहीं है वहां से पैसे कमाना। तो कुछ ऐसी ट्रांजैक्शंस भी होती हैं सर जिनका पर्पस पैसे कमाना नहीं होता, बट वो वेलफेयर को इंक्रीज करती हैं। मेरी मम्मी ने मुझे पढ़ाया, मेरी वेलफेयर इंक्रीज हुई ना, मेरा एजुकेशनल लेवल बढ़ा, एजुकेशन लेवल बढ़ा, मैंने कुछ अच्छा सीखा होगा, तुम लोगों को पढ़ा रहा हूं तभी पढ़ा रहा हूं, है ना। तो बस यही सीन है कि कुछ ऐसी नॉन मॉनेटरी ट्रांजैक्शंस रहती हैं जिनकी वजह से वेलफेयर तो इंक्रीज होता है, बट वो जीडीपी में रिफ्लेक्ट नहीं होती क्योंकि हम उसको मनी की टर्म्स में मेजर नहीं कर पाते। Services of family members to each other are the example of such non monetary transactions. ठीक है, ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं उन नॉन मॉनेटरी ट्रांजैक्शंस के। अब इन सबूतों के बारे में बात करेंगे, बस फटाक से बात करते हैं इन सबूतों के बारे में। तो अब हम इनकी बात कर रहे थे ना, हम इन सबूतों के बारे में बात कर रहे थे कि इनके क्या सबूत हो सकते हैं कि सर हम ये बोल सके कि GDP is not an appropriate index for calculating the welfare of the economy. अब एक एक करके सारी चीजों के बारे में बात करते हैं, फिर समझ लो अपने सारे टॉपिक्स खत्म हैं। इसके बाद पीवाई क्यूज करा दूंगा जो बचे कुचे रह गए हैं, ठीक है। आधा पोर्शन पीवाई क्यूज का पहले ही करा दिया था, आधा अभी इसके ये चीज खत्म होने के बाद ही करा दूंगा। देन एक लास्ट एक छोटू सा टॉपिक रहेगा जिसमें ना अपन सारी चीजें रिवाइज कर लेंगे। एंड ना प्रिकॉशंस होते हैं जो बहुत जरूरी रहते हैं अपने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, जिसमें ना यूं पूछा जाता है this is included in national income और नॉट। वो हमको तब पता होगा जब हम एक बारी पूरा रिवीजन करेंगे कि भैया इनकम मेथड में क्या-क्या चीजें थी, क्या-क्या नहीं आनी चाहिए, एक्सपेंडिचर मेथड में क्या आना चाहिए, क्या नहीं आना चाहिए, ये सब चीजें देख लेंगे। वैल्यू एडेड मेथड में कौन-कौन से कंपोनेंट्स होने चाहिए, कौन से नहीं होने चाहिए, वहां से हमको पता लग जाएगा, अ, कि कौन सा एलिमेंट नेशनल इनकम में इंक्लूड होगा या कौन सा नहीं होगा। वो बिल्कुल लास्ट में पंद्रह मिनट देख लेंगे एंड वो सारी चीजें रिवाइज करते करते ही सारी प्रिकॉशंस अपन कर लेंगे। बस एक बार ये देख लो फटाफट। पहला हमारा सबूत है एक्सटर्नैलिटी। एक्सटर्नैलिटी के बारे में मैंने तुमको पहले ही बता दिया। एक्सटर्नैलिटी क्या होता है कि जब कोई एक ऐसा काम होता है जिसमें हमारा कोई रोल नहीं है, हमारा कुछ रोल नहीं है उस एक्सटर्नैलिटी को करने में, एंड स्टिल हमें क्या देखने को मिलता है? हमें वहाँ पर यह देखने को मिलता है कि हमें उस चीज से बेनिफिट या नुकसान हुआ, ठीक है। तो सर एक एग्जांपल लेके चलते हैं एक्सटर्नैलिटी का। जैसे हमारे घर के पास फैक्ट्री खुली, फैक्ट्री खुलने की वजह से इकोनॉमी में जीडीपी तो इंक्रीज हो गया सर, जीडीपी हो गया इंक्रीज, बट लोगों की वेलफेयर थी यहाँ पर, देखो वेलफेयर और जीडीपी पहले बराबर थे, फैक्ट्री बनने की वजह से जीडीपी बढ़ गया, बट फैक्ट्री बनने की वजह से लोगों को गंदा पॉल्यूशन, कार्बन डाइऑक्साइड इनहेल करना पड़ रहा है, उनका वेलफेयर हो गया कम। तो सर ये अप्रोप्रिएट इंडिकेटर कैसे है? जीडीपी तो बढ़ा तो वेलफेयर बढ़ना चाहिए था, बट वेलफेयर हो गया कम। इसकी वजह से पहला सबूत कौन सा आया? एक्सटर्नैलिटी का सबूत आया, जिसने बताया कि GDP is not an appropriate indicator of welfare. पहला सबूत तुम्हारे सामने सबूत पेश कर रहा हूँ, जैसे तुम मेरे जज साहब हो, मैं तुम्हारे सामने सबूत पेश कर रहा हूँ, ठीक है। Second is non monetary transactions. Non monetary transactions क्या? जैसे हमने पहले ही बात कर ली थी, कोई भी जो घर के काम होते हैं जो हमारे पेरेंट्स, तुम्हारे मम्मी पापा तुम्हारे लिए कर रहे हैं, ठीक है, तुम्हारे को खाना बना के खिलाना, तुम्हारी पढ़ाई करवाना, all these are non monetary transactions. तुमको घर में पढ़ाते हैं, होमवर्क करवाते हैं तुमसे, तुम्हारे साथ बैठ के तुम्हारे प्रोजेक्ट्स बनवाते हैं, all these are non monetary transactions. Sir non monetary transactions के केस में क्या होता है, ये रही जीडीपी, ये रहा वेलफेयर, ठीक है। नॉन मॉनेटरी ट्रांजैक्शंस की वजह से एक फैमिली का, एक इंडिविजुअल का वेलफेयर तो हो रहा है सर राइज, वेलफेयर राइज हो रहा है, बट जीडीपी पर कुछ फर्क नहीं है, जीडीपी यहीं का यहीं है। क्यों? क्योंकि ये एक नॉन मॉनेटरी ट्रांजैक्शन है, ये कभी भी मनी वैल्यू में मेजर करा ही नहीं जाएगा। तो GDP is unaffected, welfare is growing. तो इधर भी हमने क्या सबूत पेश करा कि GDP is not an appropriate indicator of welfare. Third, industry behind GDP growth, कि सर जीडीपी ग्रोथ तो हो गया, ये रहा जीडीपी, दोबारा से ये रहा वेलफेयर, जीडीपी तो ग्रो कर गया सर, जीडीपी ग्रो कर गया, बट ये जीडीपी ग्रो पता है किस वजह से करा है? ये जीडीपी ग्रो करा है तंबाकू और सिगरेट्स और लिकर इंडस्ट्री की वजह से। सर ये चलो ठीक है जीडीपी ग्रो कर गया, बट ये किस इंडस्ट्री की वजह से ग्रो करा आप देख रहे हो? इस इंडस्ट्री की वजह से लिकर, तंबाकू और सिगरेट की इंडस्ट्री की इंक्रीज, जीडीपी तो बढ़ा दिया इसने, बट साथ ही साथ वेलफेयर को कम कर दिया। तो दोबारा से तीसरा सबूत यहाँ पर पेश हो गया कि इंडस्ट्री भी इंपॉर्टेंट होती है, किस इंडस्ट्री की वजह से जीडीपी राइज हो रहा है, that is equally important. Third is black money. Sir black money कौन सी मनी है जो कभी भी पैसों में मेजर, मतलब वो कभी भी ऑफिशियली दिखाई नहीं जाती। जब कोई चीज ऑफिशियली दिखाई नहीं जाएगी तो वो हमारे जीडीपी में रिफ्लेक्ट नहीं होगी। जीडीपी रहा यहीं का यहीं, और जिस बंदे ने ब्लैक मनी कमाई या जिस इंडिविजुअल ने, जिस ऑर्गेनाइजेशन ने ब्लैक मनी कमाई, उसकी वेलफेयर हो गई राइज, बट जीडीपी तो यहीं का यहीं है। जैसे नॉन मॉनेटरी ट्रांजैक्शंस थी उसी हिसाब से ब्लैक मनी भी है। जीडीपी अनअफेक्टेड, बट जिसके पास वो ब्लैक मनी है उसकी वेलफेयर राइज हो जाती है। तीसरा इसका सर हमने सबूत दे दिया।
Fifth is inequality in distribution of GDP. दोबारा से देखते हैं सर। सर दोबारा से जीडीपी हुआ राइज, जीडीपी और वेलफेयर बराबर, जीडीपी हो गया राइज, बट ये जीडीपी राइज हुआ एंड इस जीडीपी के राइज का जो बेनिफिट था ना वो सारे अमीर लोग उठा गए। जो वो जीडीपी के बेनिफिट मतलब जीडीपी राइज होने की वजह से लोगों की इनकम इंक्रीज हुई, तो कौन से लोगों की इनकम इंक्रीज हुई? जो अमीर लोग थे, गरीब लोग उस जीडीपी ग्रोथ का फायदा ही नहीं उठा पाए। तो distribution, inequality in the distribution of GDP is the third evidence, और ये पांच, पांच इज द फिफ्थ एविडेंस, और पांचों एविडेंस से हमने ये साबित कर दिया, जज साहब तुम्हें बता दिया कि देख लो पांचों एविडेंस दे दिए हैं जिससे साबित होता है GDP is not an appropriate indicator of welfare. And सीधा तीन नंबर का, चार नंबर का इतनी बार क्वेश्चन पूछा गया ये पीवाईक्यू में इतनी बार, तो अगर तुमको ये पांचों चीजें मेरी समझाई हुई भी याद है ना तो अपनी लैंग्वेज में भी लिख दोगे तो भी मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। तो प्लीज अपने तीन चार नंबर पक्के करो, बहुत चांसेस होते हैं इसके आने के। और अगर तुम्हें प्रॉपर लैंग्वेज में चाहिए तो देखो ये सारी चीजें मैंने लिख भी दी है। How externality is not an indicator, inequalities in GDP distribution, industry behind GDP growth, ये भी एक सबूत है, नॉन मॉनेटरी ट्रांजैक्शंस, ये भी एक सबूत था सर, और ब्लैक मनी। पांचों चीजें इंग्लिश लैंग्वेज में भी लिख के तुमको दे दी, और अगर इंग्लिश लैंग्वेज नहीं याद करनी तो भैया जो मैंने समझाया है वो सुन लेना और अपनी खुद की लैंग्वेज में बना के लिख लेना चीजों को। ये लो एक क्वेश्चन देख दो। क्वेश्चन है which of the following makes GDP an inappropriate index of welfare. ये वो पांचों सबूतों में से पूछ रहा है कि कौन सा सबूत यहां पर है, ठीक है ना। कोई वही पांचों सबूत थे ना जिन्होंने कहा था कि GDP is an inappropriate index of welfare. तो सर उन पांचों सबूत में नॉन मॉनेटरी ट्रांजैक्शन भी था, एक्सटर्नैलिटीज भी थी, composition and distribution of GDP भी थी। कॉम्पोजिशन वही वाला पार्ट है सर, कॉम्पोजिशन तो बताया नहीं। तो ये जो इंडस्ट्री बिहाइंड जीडीपी ग्रोथ है ना, इसी को कॉम्पोजिशन बोलते हैं, कॉम्पोजिशन ऑफ जीडीपी, कि जीडीपी ग्रो कर रहा है बट उसके पीछे कॉम्पोजिशन क्या है, कौन सी इंडस्ट्री इन्वॉल्व है उसके पीछे, वो भी बताओ। तो all of these is the correct answer here, option number D जो है वो हमारा करेक्ट आंसर होगा सर। ठीक है भाई, GDP, deflator, real GDP, nominal GDP सब तुमको बता दिया है, ठीक है, सारी चीजें तुमको बता दी हैं। अब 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 अपन आते हैं, हमने सर अब क्या कर लिया है, फटाफट टाइम ना खराब करते हुए जल्दी से भाई जल्दी से बताता हूं। स्टॉक फ्लो भी कर लिया, ठीक है, सबसे ऊपर चलते हैं।
ठीक है, ये पहला पार्ट अपना पूरा कंप्लीट हो गया है। इसके तो हमने क्वेश्चंस भी कर लिए सर, इसकी बात मत करो। अब हमने क्या करा, इसके हमने क्वेश्चंस भी कर लिए थे। पहला पार्ट तुम्हें कहा था कि एक पार्ट करके थोड़ा चाय कॉफी पी लेना एंड उसके बाद सेकंड पार्ट उठाना। अब हमने वैल्यू एडेड मेथड भी कर लिया, उसके अलावा हमने स्टॉक एंड फ्लो वेरिएबल भी कर लिया, स्टॉक वर्सेस फ्लो वेरिएबल भी कर लिया, टाइप्स ऑफ गुड्स भी कर लिए। टाइप्स ऑफ गुड्स कौन कौन से थे भाइयों बहनों? टाइप्स ऑफ गुड्स कौन से थे सर? दो कैटेगरीज में डिवाइडेड थे, on the basis of nature और on the basis of user. Nature के बेसिस पे थे final and intermediate good, user के बेसिस पे थे कंज्यूमर और प्रोड्यूसर गुड्स। इसके अलावा क्या करा, इसके अलावा अभी जो लास्ट वाला टॉपिक था real and nominal GDP, deflator, ठीक है। डेफ्लेटर में जीडीपी क्यों नहीं लिख रहा? क्योंकि सर सभी डेफ्लेटर्स का फॉर्मूला सेम है, चाहे वो जीडीपी हो, जीएनपी हो, income deflator, NNP deflator, NDP deflator, सारे डेफ्लेटर्स का फॉर्मूला सेम ही होता है। And last but not the least GDP and welfare, मत भूलना भाई, इसको मत भूलना, बहुत फेवरेट क्वेश्चन है। थ्योरेटिकल, जब थ्योरी, थ्योरेटिकल पार्ट पूछा जाता है ना नेशनल इनकम से, तो सबसे पहले एग्जामिनर के दिमाग में जीडीपी एंड वेलफेयर ही खटकता है। अब इन सारे पार्ट से रिलेटेड पीवाईक्यूज कराऊंगा एंड लास्ट में तुमको बता दिया है कैसे कराना है, ठीक है। जल्दी से भाई बिना टाइम खराब करते हुए अब फटाक से पीवाईक्यूज पे पहुंच जाते हैं, जो हमारे सेकंड पार्ट के पीवाईक्यूज हैं। चलो भाई सर, सबसे पहले हमसे क्या कहा, सबसे पहले हमसे कहा एनवीए एट एफसी का वैल्यू निकालने के लिए। हमें एनवीए एट एफसी नहीं आता, बट सर हमको जीवीए एट एमपी निकालना आता है, ठीक है। Gross value added at market price sir मुझको निकालना आता है, वो आप मुझको आप बता चुके हो वैल्यू एडेड मेथड के अंदर। वो होता है sir sales plus change in stock minus intermediate consumption, ठीक है, minus intermediate consumption. Intermediate consumption क्या होता है? कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल्स भी बोलते हैं इसको, और रॉ मटेरियल्स अगर तुमको याद हो तो रॉ मटेरियल्स का एक और भी नाम था single use producer goods. Types of goods में ये सब कराया हुआ है। रॉ मटेरियल्स को सिंगल यूज प्रोड्यूसर गुड्स भी कहते थे, तो ये लिखा सिंगल यूज प्रोड्यूसर गुड्स, यही हमारा इंटरमीडिएट कंजम्पशन का वैल्यू है। किसका वैल्यू है? आईसी बोल लो, परचेज ऑफ रॉ मटेरियल बोल लो, उसका वैल्यू 120 दे रखा है। ये तो मिल गया सर। चेंज इन स्टॉक भी डायरेक्टली मिल गया मुझे, ये रहा। अब आगे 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 सर सेल्स नहीं है, दो टाइप की सेल्स है, डोमेस्टिक सेल्स और एक्सपोर्ट्स। तो मैंने कहा था अगर सेल्स नहीं दे रखी हो तो दोनों टाइप की सेल्स, डोमेस्टिक सेल्स जितना हम अपने देश में बेच रहे हैं और जितना हम बाहर एक्सपोर्ट कर रहे हैं, दोनों को ऐड कर देंगे। तो 200 प्लस 10 ये हो गया 210। चेंज इन स्टॉक कितना है? चेंज इन स्टॉक है माइनस दस, माइनस इंटरमीडिएट कंजम्पशन कितना है? माइनस एक सौ बीस। तो जीवीए एट एमपी का वैल्यू कितना आ गया? 120 माइनस दस, दो सौ, दो सौ माइनस सौ, सौ और 80 आया वैल्यू। भाई अब मैंने जीवीए एट एमपी का वैल्यू निकाला है, तुमको निकालना है इससे सर जीवीए एट एमपी से हमको एनवीए एट एफसी पर जाना है, मतलब हमें ग्रॉस से नेट पर जाना है। तो ये जो भी वैल्यू होगा इसमें डेप्रीसिएशन सब्ट्रैक्ट कर दूंगा, जो भी वैल्यू क्या 80 है, 80 में से डेप्रीसिएशन सब्ट्रैक्ट करूंगा और एमपी से एफसी पर जाना है तो सर नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस की वैल्यू भी सब्ट्रैक्ट कर दूंगा। नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस डायरेक्टली दे रखे हैं क्वेश्चन में, डेप्रीसिएशन नहीं दे रखा। डेप्रीसिएशन का एक फॉर्मूला भी कराया था तुमको, अकाउंट्स में भी कराया जाता है, नहीं करा तो यहां से देख लेना, ठीक है। ये देखो फिक्स्ड कैपिटल गुड जो हमने खरीदा था सर, कितने का वो सामान खरीदा था? 15 का खरीदा था, बाद में कबाड़ में कितने का बेच दिया? नहीं दे रखा, मतलब स्क्रैप वैल्यू प्रोवाइडेड नहीं है ना क्वेश्चन में, मतलब स्क्रैप वैल्यू जीरो है, कुछ भी नहीं बिका, कबाड़ी ने कहा क्या गुड है मेरे को ऐसी दे दो फ्री में, ठीक है, तो जीरो स्क्रैप वैल्यू है। और एक्सपेक्टेड लाइफ कितनी है? 5, तो 15 divided by 5 is equals to 3। तो सर हमें जीवीए एट एमपी कितना था? 80 माइनस डेप्रीसिएशन आया 3, नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस है 20। तो सर एनवीए एट एफसी का वैल्यू कितना आ गया मेरा? एनवीए एट एफसी का वैल्यू आया 60 माइनस 3 57। भाई मैंने पहला क्वेश्चन अपने आप से कर दिया क्योंकि वैल्यू एडेड मेथड का एक भी क्वेश्चन नहीं कराया था। अब कोई भी क्वेश्चन आएगा तो मैं सिर्फ वैल्यूज बता दूंगा एंड फाइनल आंसर तुमसे चाहिए मुझको, ठीक है। फाइनल आंसर तुम्हारा देखूंगा मैं चैट बॉक्स में। स्टेटमेंट 1 है, स्टेटमेंट 2 है अपने पास। सर आगे बता दो।
GDP is the sum total of the gross value, gross market value of all final goods and services added by all sectors in the economy during a fiscal year. तो बिल्कुल सही sir, gross value added at market price is equals to GDP at MP होता है। मतलब सर जितने भी सेक्टर्स होते हैं, तीन सेक्टर्स हैं मान के चलो, पहला, दूसरा, तीसरा, एक को प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी, या और भी जितने सेक्टर्स हैं इकोनॉमी के अंदर, तीनों सेक्टर्स का जब या चारों सेक्टर्स का जब जीवीए जोड़ दिया जाता है तो जीडीपी एट एमपी निकल कर आता है। ये आपने मुझे बता रखा है, वीडियो के अंदर ही बताया है, नहीं पता इसका मतलब वीडियो भी ध्यान से नहीं देखा है। Gross value added at market price is equal to the excess of value of output minus intermediate consumption. अरे सर अभी तो बताया, अभी पिछले क्वेश्चन में ही बात करी है, जीवीए एट एमपी होता क्या है, what is GVA at MP? तो वो होता है sir GVO at MP minus intermediate consumption. जो sales plus change in stock था ना, वो जीवीओ एट एमपी का ही वैल्यू था, gross value of output at market price. तो ये भी सही स्टेटमेंट है, both the statements are true. Option number C जो है वो हमारा सही आंसर है। अगला question, many goods and services क्या है sir? Many goods and services which may contribute to welfare but are not included in the estimating, are not included in estimating GDP. अरे सर, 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 सर मुझे याद आ गया, मुझे अभी याद आ गया, कौन सी ऐसी ट्रांजैक्शंस थी, बहुत सारे ऐसे गुड्स होते हैं जो वेलफेयर में कंट्रीब्यूट करते हैं बट सर वो जीडीपी में इंक्लूड नहीं होते। तो इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल कौन सा हो जाएगा? एक तो सर जितनी भी हमारे नॉन मॉनेटरी ट्रांजैक्शंस होते हैं सर, जितने भी नॉन मॉनेटरी ट्रांजैक्शन हो सकते हैं, इसमें बहुत सारे एग्जाम्पल जोड़ सकते हो। अगर तुम, अ, कोई भी ऐसी एक्टिविटी कर रहे हो जिससे तुमको खुशी मिल रही है, तुम पेंटिंग कर रहे हो, तुम्हारे मम्मी पापा तुम्हारे को पढ़ाई करवा रहे हैं, तुम्हारे को खाना पीना करवा रहे हैं, ये सारे नॉन मॉनेटरी ट्रांजैक्शंस के एग्जाम्पल हैं। ऐसे तुम तीन चार जितने मर्जी एग्जाम्पल यहां पर लिख के आ जाना और फिर एग्जामिनर को बताना कि इन ऑल these examples ये साफ-साफ क्लियर है कि इन सब के अंदर वेलफेयर इंक्रीज हो रहा है, बट ये सारी ट्रांजैक्शन नॉन मॉनेटरी ट्रांजैक्शंस हैं जो कभी भी मनी की टर्म्स में मेजर नहीं करी जाएँगी, मनी की टर्म्स में मेजर नहीं होंगी मतलब जीडीपी में इंक्लूड नहीं होंगी। ठीक है, तो इसका एग्जाम्पल जितने भी नॉन मॉनेटरी ट्रांजैक्शन लिख सकते हो उतने लिख देना, वही हमसे एग्जाम में मांगा गया है। Do you agree with the given statement? तो yes I agree with the given statement से ही एक नंबर मिल जाएगा। उसके बाद दो एग्जाम्पल्स एक्सप्लेन कर देना, या सिर्फ इतना बता देना नॉन मॉनेटरी ट्रांजैक्शंस जितनी भी होती हैं उसमें वेलफेयर इंक्रीज होता है बट जीडीपी इज अनअफेक्टेड, पूरे तीन मार्क्स मिल जाएँगे। फाइनल गुड्स और इंटरमीडिएट गुड्स के बीच का डिफरेंस पूछा है, क्या क्या डिफरेंस थे सर? सारी चीजें बता देना, सारी चीजें कर रखी है हमने फाइनल और इंटरमीडिएट गुड्स के बारे में। सबसे पहला, फाइनल गुड्स नेशनल इनकम में इंक्लूड होते हैं, इंटरमीडिएट गुड्स नेशनल गुड्स में नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं होते। Final goods crosses the production boundary, ये प्रोडक्शन बाउंड्री को क्रॉस कर चुके हैं। इंटरमीडिएट गुड्स ने प्रोडक्शन बाउंड्री क्रॉस नहीं करी है, intermediate goods lies within the production boundaries. चलो ठीक है सर, दो तो आपने बताई दिए, तीसरा तुम खुद करना। तीसरे में एक एग्जाम्पल लिख सकते हो, वो भी ठीक है, और अगर एग्जाम्पल नहीं भी लिख सकते तो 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 क्या लिखोगे फाइनल और इंटरमीडिएट गुड में? ये लो चलो, विद सूटेबल एग्जाम्पल ही पूछा है तो एक मार्क्स तो एग्जाम्पल का ही हो जाएगा, एक एग्जाम्पल लिख देना। क्या एग्जाम्पल होगा सर? फाइनल गुड का एग्जाम्पल दो पहले। फाइनल गुड का क्या एग्जाम्पल होगा? Car purchased by an household is a final good. वहीं पर कार परचेज नहीं, वहीं पर raw material purchased by a factory is an example of intermediate good. ठीक है सर, पूरे छह नंबर मेरे डन हो गए पेपर में। With a suitable numerical example, distinguish between real GDP and nominal GDP. सबसे पहले तो एक सूटेबल एग्जाम्पल लेना है। एग्जाम्पल मैंने तुम्हारे को वीडियो में ही एक्सप्लेन करा है एक एग्जाम्पल के थ्रू इस चीज को, ठीक है, एग्जाम्पल के थ्रू तो एक्सप्लेन करा है, बट रियल जीडीपी कौन सा होता है सर? मुझे अभी भी याद है, जीडीपी तो एक ही होता है। जीडीपी का फॉर्मूला तो सर सिंपल सा होता है, आपने हमको बता भी रखा है, प्राइस इनटू आउटपुट। ठीक है, जितना भी हम आउटपुट बना रहे हैं उसको मल्टीप्लाई करना होता है प्राइस से, बट रियल जीडीपी में कौन से प्राइस से मल्टीप्लाई करते हैं? बेस ईयर प्राइस से, बेस ईयर प्राइस से मल्टीप्लाई होता है। एंड नॉमिनल जीडीपी में किससे मल्टीप्लाई होता है? करंट ईयर प्राइस से मल्टीप्लाई होता है। बस यही इनका मेजर डिफरेंस है, यही इनका मेजर एक डिफरेंस है जो आपको बताना है, ठीक है, कि इसमें बेस ईयर प्राइस लिया जाता है, इसमें करंट ईयर प्राइस से मल्टीप्लाई करा जाता है। दूसरी चीज, इसको जीडीपी एट कांस्टेंट प्राइसेस भी बोला जाता है, इसको GDP at current year prices भी कहा जाता है। उसके बाद real GDP is a better indicator of the growth of the country While nominal GDP is not an appropriate indicator of the growth of the economy. उसके अलावा एक एग्जाम्पल और एक्सप्लेन कर देना भाई, पूरे चार नंबर मिल जाएँगे। एक एग्जाम्पल मतलब वैल्यू लिख देना, आउटपुट का वैल्यू हंड्रेड ले लेना, बेस ईयर प्राइस ट्वेंटी, जैसे मैंने एग्जाम्पल लिया है वीडियो में वैसे ही तुम भी एक एग्जाम्पल ले लेना। मीनिंग ऑफ नॉर्मल रेजिडेंट मैं नहीं बताऊँगा सर, नॉर्मल रेजिडेंट मैं नहीं बताने वाला, ठीक है, सिंपल सा तो है सर। एक ईयर से ज्यादा कोई अगर आदमी आपके देश में रुकता है, उसके अलावा उसका इकोनॉमी ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पर लाई करता है, उसका इकोनॉमी ऑफ इंटरेस्ट भी यहीं पर लाई करता है, इसका मतलब वन ईयर और अबव, एक ईयर या उससे ज्यादा अगर कोई आदमी हमारे देश में रुकता है एंड उसका इकोनॉमी ऑफ इंटरेस्ट भी हमारे देश में लाई करता है, then he will be considered as the normal resident of that country. ये लिख दोगे तो पूरे दो नंबर आ जाएँगे। अब आ गया स्टॉक और फ्लो वेरिएबल से। स्टॉक वेरिएबल मुझे अभी भी याद है सर, जो बहता रहता है, जिसको बहने दो बहने दो, मतलब <laughs> मतलब फ्लो वेरिएबल कौन सा था भाई कि सर जिसको ना हम कंटिन्यूअसली मेजर करते रहते हैं। स्टॉक वेरिएबल जिसको at a particular point of time measure करा जाता है। Stock variable measured at a particular point of time और at a point of time, तो स्टेटमेंट वन बिल्कुल सही है। Flow variables and stock variables are same. अरे सर इनका तो हमने पूरा डिफरेंस पढ़ा था, तो ये सेम कैसे हो सकते हैं? तो statement one is true and statement two is false. उसके अलावा flow variables from the following, इनमें से फ्लो वेरिएबल आइडेंटिफाई करना है। देखो ये इकतीस मार्च को कैलकुलेट हो रहा है, ये इकतीस दिसंबर को, तो ये दोनों चीजें तो at a particular point of time measure हो रही हैं, तो सर ये स्टॉक वेरिएबल है। डिस्टेंस बिटवीन दिल्ली और अमृतसर, सर वो भी हमेशा कांस्टेंट रहेगा, वो कभी चेंज नहीं होने वाला। जो चीज कांस्टेंट रहती है that is a stock variable. But the annual expenditure of school it is a flow variable sir, क्योंकि जो स्कूल का एक्सपेंडिचर है वो हमेशा कंटिन्यूअसली चलता रहता है, डेली बेसिस पे भी हम एक्सपेंडिचर को मेजर कर सकते हैं, ठीक है ना। इसीलिए इन चारों में से option number B is the flow variable. देखो भैया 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 सर ये क्वेश्चन भी आपने कराया हुआ है, सीधा छह नंबर का पेपर में आया हुआ है, छह नहीं तो चलो तीन नंबर का कराया था या टाइप्स ऑफ गुड्स में नहीं कराया था कि भैया कि कोई भी अगर हम मशीनरी खरीदेंगे सर तो क्या वो हमेशा ही वो मशीनरी हमारा फाइनल गुड होगी, हमारी इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर होगी? तो तुमको एग्जाम्पल दिए थे कि हमेशा मशीन हमारा कैपिटल गुड नहीं होती, कैपिटल गुड मतलब इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए नहीं ली होती।
It depends sir, क्या पता आपकी एक इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकान हो, आपने वहां पर मशीन रीसेल के लिए खरीदी हो, ठीक है, तो अगर वो ना पर्पस डिफाइन करता है कि मशीनरी खरीदने के पीछे आपका पर्पस क्या है, तो do you agree with the statement? No, I do not agree with the statement, because the purpose behind purchasing that machinery determines whether the good is a final good or an intermediate good. अगर कोई चीज, अगर कोई machine as a capital good खरीदी जा रही है, जैसे हमने बात भी करी थी, जैसे कि एक टैक्सी ड्राइवर अगर एक कार खरीदता है, एक कैब खरीदता है, तो वो उसने प्रॉफिट कमाने के लिए वो कैब खरीदी है, इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए खरीदी है, तो वहां पर वो जो कैब, वो जो मशीन है, वो एक कैपिटल गुड कहा जाएगा। बट वहीं पे अगर मैं बात करूं कोई एक ऐसी मशीन जो हमने रीसेल पर्पस के लिए खरीदी है, जैसे मेरी एक इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकान है, वहां पर मैं फोन खरीदता हूं, वॉशिंग मशीन्स खरीदता हूं रीसेल पर्पस के लिए, तो सर रीसेल पर्पस के लिए जब उसको खरीदा जाएगा तो वो एक इंटरमीडिएट गुड होगा। ठीक है, ये सारी बातें अगर नहीं याद आ रही तो भाई मैं वीडियो में बता चुका हूं, जहां पे इंटरमीडिएट और फाइनल गुड बताया था, वहां पे बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करा था इसको। नेट एक्सपोर्ट्स क्या होता है भाई? एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट सर, एक एक नंबर के हैं ये सिर्फ तीनों एक्सप्लेनेशन, तो छोटी छोटी सी एक्सप्लेनेशन लिख लेना। Net export is defined as the difference between export and import. Externalities क्या होती है? किसी के दूसरे की काम की वजह से जब हमें बेनिफिट या नुकसान होता है, that is externality. Problem of double counting, जब हम अपनी नेशनल इनकम को ओवर एस्टिमेट कर लेते हैं, एक चीज को दो या दो से ज्यादा बार कैलकुलेट कर लेते हैं, that is known as the problem of double counting. ये अभी नहीं कर रहा, ये देखो वो इंक्लूडेड और not included वाला है, ये लास्ट में कराऊंगा प्रिकॉशंस करवाने के बाद, अभी के लिए इसको पॉज कर दो, ठीक है, अभी के लिए पॉज कर दिया। कॉलम वन और column two, choose the correct pair, कौन सा इनमें से करेक्ट पेयर है? तो vegetable grown in the personal, grown in personal garden, यही हमारा करेक्ट आंसर है। इसके अलावा सारे देख लेना गलत ही होंगे क्योंकि पहले वाला ही हमको सही मिल गया है। अगर हम अपने पर्सनल गार्डन में, मैं अपने पर्सनल घर की एक छोटा सा गार्डन है वहां पर टमाटर उगा रहा हूं, तो that is a non marketing activity. मैं पैसा कमाने के लिए वो नहीं कर रहा, मैं अपनी मर्जी से अपनी एज अ हॉबी या फिर किसी भी चीज के लिए कर रहा हूं, तो वो एक नॉन मॉनेटरी ट्रांजैक्शन है, वो नॉन मार्केट एक्टिविटी है। ठीक है, ये वाला क्वेश्चन भी देख लो भैया, ये भी अच्छा क्वेश्चन है।
सर वैल्यू ऑफ आउटपुट दे रखा है, मतलब जीवीओ एट एमपी आपको प्रोवाइडेड है, इंटरमीडिएट कंजम्पशन मतलब आईसी या वैल्यू ऑफ रॉ मटेरियल, और वैल्यू एडेड मतलब जीवीए एट एमपी आपको दे रखा है। ठीक है, पहले वाले में सर मुझे याद है GVO at MP minus intermediate consumption हम करते हैं तो जीवीए एट एमपी निकल कर आता है। तो 2000 में से आपने क्या सब्ट्रैक्ट करा कि ये, अच्छा ये तो कॉमा ही लगा हुआ है, मतलब कॉमा लगा है ना, ये तो जीरो ही है। उसके बाद सर अब यहां पर कितना हो गया, देखो ध्यान से, इंटरमीडिएट कंजम्पशन कितना है 2000, वैल्यू एडेड है 2000, इंटरमीडिएट कंजम्पशन 2000, वैल्यू एडेड है 2000, ये हमें नहीं पता तो इसकी वैल्यू एक्स मान ली। ये इधर माइनस है, इधर जाकर प्लस हो जाएगा, एक्स की वैल्यू आ जाएगी 4000। अब इसको मिटा देता हूं, यहां पर ये फर्स्ट वाले की वैल्यू आ गई 4000, क्योंकि 4000 में से 2000 घटाएंगे तब हमारा 2000 आएगा सर। अब देखो सर ये 2000, ये 4000 हो गया 6000, इसमें ये भी ऐड कर दो तो 6000 में ये ऐड करा तो 10400 हमारी इसकी वैल्यू आ गई। 10400 कहाँ पे है भैया? अच्छा ए बी और डी कोई भी आंसर हो सकता है, अब देखते हैं कौन सा होगा। दोबारा से value of output minus intermediate consumption करा तो इंटरमीडिएट कंजम्पशन इधर कितनी है 4000 है। कैसे पता लगा सर? क्योंकि वैल्यू एडेड 400 थी ना, 4400 माइनस 4000 करोगे तो 400 आएगा। तो सर 1 2 3 1 2 3, ए और बी में से ही कोई सही आंसर है क्योंकि फर्स्ट सेकंड और थर्ड एलिमेंट हमको मिल गए हैं। फोर्थ एलिमेंट कैसे मिलेगा? अरे इन सबको ऐड कर दो, 2000 प्लस 2000 4000, 4400। तो ये रहा ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर होगा। Option number B is the correct answer here. Externalities मैंने तुमको अभी थोड़ी देर पहले बताई है, पूरा डायग्राम बना के दिखाया है, पॉजिटिव और नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी होती है, एग्जाम्पल भी बताया है, सब चीजें बता दी हैं एक्सटर्नैलिटी की बारे में। तुम भी बता देना कि पॉजिटिव पॉजिटिव अलग होती है, नेगेटिव अलग होती है, दोनों के एग्जाम्पल दे देना, पूरे 2 मार्क्स मिल जाएंगे। ऑपरेटिंग सरप्लस क्या होता है सर? ऑपरेटिंग सरप्लस में आता है rent, royalty, interest and profit. एक मार्क्स का क्वेश्चन है, इससे ज्यादा लिखने की जरूरत नहीं है, इससे ज्यादा मत लिखना, बस इतना ही लिख देना operating surplus is the income from property and entrepreneurship. ठीक है, ये दोनों प्रॉपर्टी की इनकम होती है एंड ये दोनों एंटरप्रेनरशिप की इनकम होती है, ठीक है। तो इट इज द प्रॉपर्टी, नहीं ये तीनों होती है प्रॉपर्टी की, मतलब इसको पूरे को ना, इस पूरे को कहा जाता है ऑपरेटिंग सरप्लस को ही कहा जाता है income from property and entrepreneurship, and उसके अंदर ये चारों कंपोनेंट्स होते हैं। इतना लिख दोगे पूरे एक मार्क्स मिल जाएंगे। ये देख लो, बात करी थी ना, मैंने कहा था सर्कुलर फ्लो का क्वेश्चन आता है आता है, बट हमने जब पहले करा था तब नहीं मिला था। अब वो पूरा सर्कुलर फ्लो एक्सप्लेन करना है इधर, concept of circular flow in two sector model, मतलब फर्म्स और हाउस होल्ड, पूरी चीजें हाउस होल्ड यहां पर बनाओगे, फर्म्स यहां पर बनाओगे, पूरा डायग्राम बनाओगे, उसके बारे में पूरा एक्सप्लेनेशन लिखोगे जो तुमको लिख के दिया था, ठीक है, वो सारी चीजें लिखोगे तब जाके तीन मार्क्स आएंगे। जो सर उसमें रियल और नॉमिनल फ्लो था और वो जो तीन फेजेस थे, कौन सा इनकम, एक्सपेंडिचर और वैल्यू एडेड, वो तुम्हारे ऊपर है, ठीक है। तीन मार्क्स का है तो वो लिखो ना लिखो, तीन मार्क्स मिल ही जाएंगे, बट अगर पांच मार्क्स का क्वेश्चन आ जाता है तो वो चीजें जरूर लिखना, वरना मार्क्स कट जाएंगे। Real GDP is better indicator of economic growth, इसके बारे में भी बात कर चुका हूं, पहले ही बात कर चुका हूं, एक पूरी स्लाइड है why GDP, real GDP is better indicator than nominal GDP. Answer भी उसका बता देता हूं। रियल जीडीपी एक इसलिए बेटर इंडिकेटर है क्योंकि वो बेस ईयर प्राइस को कंसीडर करता है, कांस्टेंट प्राइसेस को कंसीडर करता है, it is not affected by the change in price level, इसीलिए एक बेटर इंडिकेटर है। Is represented by the ratio of real and nominal. ये देखो, पहले तो यही income from property and entrepreneurship, ये ऑपरेटिंग सरप्लस के बारे में ही बात कर रहा है। अब देखो सर दो नंबर का आ गया है, ठीक है, तो अब हमें थोड़ा सा ज्यादा लिखना पड़ेगा। रेंट के बारे में लिख देना, रेंट क्या होता है, रॉयल्टी क्या होता है, इंटरेस्ट क्या होता है, प्रॉफिट के जो दो कंपोनेंट्स होते हैं डिस्ट्रीब्यूटेड एंड अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट्स, उनके बारे में भी लिख देना, क्योंकि दो मार्क्स का क्वेश्चन आ गया है तो थोड़ा सा ज्यादा एक्सप्लेनेशन लिख देना, ठीक है। अब आगे चलो, GDP deflator is represented by the ratio of real upon nominal is the ratio of कौन सा होता है, क्या होता है, क्या होता है, क्या ये ratio of real upon nominal होता है? सर जीडीपी डेफ्लेटर का फॉर्मूला होता है nominal upon real GDP Nominal upon real GDP into hundred ठीक है? हंड्रेड तो इसलिए करते हैं क्योंकि परसेंटेज वैल्यू होती है बट जीडीपी डेफलेटर फ्रैक्शन में भी आ सकता है। तो I agree with this statement मैं इस स्टेटमेंट से एग्री करता हूँ, ठीक है? मैं इस स्टेटमेंट से बिल्कुल एग्री करता हूँ। अब तुम बोलोगे कि यहाँ पे रियल अपॉन नॉमिनल थोड़ी लिखा है सर बट यहाँ पे अपॉन वर्ड ही नहीं है, यहाँ पे तो एंड है वर्ड तो हाँ भाई, ये नॉमिनल एंड रियल जीडीपी के बीच का रेशियो ही होता है, जिसको हम जीडीपी डेफलेटर बोलते हैं। एंड इसको एक्सप्लेन करना है with the help of a numerical example तो एक न्यूमेरिकल एग्जांपल ले लेना, जहाँ पर एक रियल जीडीपी की कुछ वैल्यू होगी नॉमिनल जीडीपी की कुछ वैल्यू होगी एंड उसका आंसर निकाल देना जीडीपी डेफलेटर की हेल्प से। ठीक है? या फिर एक आउटपुट ले लेना, एक प्राइस ले लेना, एक बेस ईयर लेना एंड एक करंट ईयर लेना। ठीक है? इस तरीके से एक न्यूमेरिकल तैयार करके आंसर बनाना, क्योंकि देखो हाइपोथेटिकल न्यूमेरिकल एग्जांपल लेने के लिए बोला है तो कम से कम एक डेढ़ मार्क्स उस एग्जांपल लेने के ही तुम्हारे हो जाएँगे। ठीक है? क्या टाइम हो गया भैया? बस ये देख लेते हैं फटाक से। Real GDP is a better indicator of economic growth of a nation as compared to nominal GDP. बिल्कुल सही सर, रियल जीडीपी एक बेटर इंडिकेटर होता है, हमको पता है, आँख बंद करके भी बोलोगे तो भी मैं बोलूँगा हाँ। Real GDP measures the value of goods and services at current year prices. गलत सर, रियल जीडीपी तो बेस ईयर प्राइसेस पे कंसीडर करता है ना, बेस ईयर प्राइसेस लेता है। तो अजर्शन सही है, रीजन गलत है, ऑप्शन नंबर सी हमारा सही आंसर है। ठीक है ना। चलो भैया एक आखिरी अब टॉपिक रह गया, बस ये एक आखिरी टॉपिक और कर लो प्लीज गाइस। ठीक है, इसमें सारी चीजें रिवाइज हो जाएँगी। अब तुम्हारा ना चैप्टर खत्म हो चुका है, ठीक है। अब तुम्हारी जितने भी घंटे की वीडियो बनी है भाई, चार साढ़े चार घंटे, अगर तुम देखो बातें सारी खत्म है। यहीं से तुम सारी चीजें बता सकते हो कि कौन सी चीज इंक्लूड होगी, कौन सी चीज नहीं होगी। बट एक बार सारा रिकैप है भाई, साढ़े चार घंटे समझ रहे हो। अब तुम सोचोगे साढ़े चार घंटे पूरा बैठ के कर लें, तो भाई पूरी वीडियो मैंने भी एक साथ रिकॉर्ड नहीं करी है, तुमको भी पता है, मैं भी रुक रुक के रोटी खा खा के पानी पी पी के सब चीजें मैंने भी वैसे ही करी है, तो तुम भी वैसे ही करना, डेढ़ डेढ़ घंटे का वो लगा लेना, तीन पार्ट्स में इसको कर लेना, तभी जाके चीजें कंप्लीट होंगी। और तुम यहाँ तक पहुँचे हो तो इसका मतलब तुम मेहनत करना चाहते हो, ठीक है। तुम ये नहीं कि एक घंटे की तुम सोच रहे हो एक घंटे में नेशनल इनकम खत्म कर लें, तुमने साढ़े चार घंटे की वीडियो चूज करी, मतलब तुम पढ़ने के लिए आए हो, ठीक है। सिंपल बात यह है। अब थोड़ा सा ज्यादा लग रहा है तो अगली बारी डेढ़ डेढ़ घंटे के स्लॉट में लगा लेना इसको। जब टू एक्स पे भी देखोगे ना तो डेढ़ डेढ़ घंटा देखना, डेढ़ घंटा उसको रिवाइज मारा हो गया सर, फिर डेढ़ घंटा उसको रिवाइज मारा हो गया, ऐसे करके करना, चलो भाई अब मैं रिवाइज करा देता हूं सारा। हमने सर नेशनल इनकम तीन तरीकों से देखा है, इनकम, एक्सपेंडिचर और वैल्यू एडेड। इनकम मेथड से हम डोमेस्टिक इनकम की वैल्यू निकालते थे, एक्सपेंडिचर से जीडीपी एट एमपी का वैल्यू आता था, जीडीपी एट एमपी अपना टोटल प्रोडक्शन ही होता है। जीवीए एट एमपी क्या होता है, what is gross value added at market price. तो सर जब हम सारी इकोनॉमी का जीवीए एट एमपी ले लेते हैं ना, सारी इकोनॉमी में जितने भी ग्रॉस वैल्यू एडेड हुए हैं सभी सेक्टर्स के, तो उन सब का समीशन करके हम अल्टीमेटली जीडीपी एट एमपी का वैल्यू निकाल देते हैं सर। ठीक है, ये आपने हमें समझा रखा है, सिखा रखा है। अब सारी चीजें इनकम मेथड में क्या स्टेप्स होते हैं, एक सबसे पहला इसका कंपोनेंट होता है सर कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज। ठीक है, जितने भी ये थे wages and salaries in cash, kind, social security contribution by employer, ये सारी चीजें नेशनल इनकम में इंक्लूड होंगी, इसीलिए लिख रहा हूं ये, ये सारी चीजें नेशनल इनकम में इंक्लूड होंगी। ऑपरेटिंग सरप्लस के सारे कंपोनेंट्स नेशनल इनकम में इंक्लूड होंगे। मिक्स्ड इनकम जो होती है वो भी नेशनल इनकम में इंक्लूड होगी। सर इससे निकलती है डोमेस्टिक इनकम की वैल्यू, एनडीपी एट एफसी का वैल्यू निकलता है, उसमें सर एनएफआईए और जोड़ते हैं ना तब एनएनपी एट एफसी आता है। ठीक है, तो सर इसका मतलब ये सारे कंपोनेंट्स नेशनल इनकम के अंदर इंक्लूड होंगे। <coughs> बट सर कुछ प्रिकॉशंस रह जाते हैं, कुछ ऐसी सावधानियां हैं जो हमें बरतनी है, कुछ ऐसे टाइप की इनकम्स हैं जिनको हमें इस अपनी कैलकुलेशन में नहीं जोड़ना। वो कौन से प्रकार की इनकम होती है, ध्यान से सुन लेना। Precautions in the income method, ठीक है, इससे हम एनडीपी और एनएनपी दोनों की वैल्यू निकाल सकते हैं इनकम मेथड से। तो सबसे पहले सर आपने पहले ही बता रखा है कि सिर्फ फैक्टर इनकम इंक्लूड होती है, ट्रांसफर इनकम इंक्लूड नहीं होती। फैक्टर इनकम क्यों नहीं होती? क्योंकि ये नॉन प्रोडक्टिव एक्टिविटीज से कमाई हुई इनकम है। सर कोई इलीगल एक्टिविटी से इनकम आपने कमाई है, ब्लैक मनी कमाया है, तो सर वो भी नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं करा जाएगा। And sir non monetary transactions जो होती है ना, वो भी कभी नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं होती, क्योंकि नॉन मॉनेटरी ट्रांजैक्शन कभी मनी की टर्म्स में ही नहीं आ पाती, तो इसलिए सर वो कभी नेशनल इनकम और जीडीपी में इंक्लूड भी नहीं होती। Income received from second hand goods, कभी भी सेकंड हैंड गुड्स से कमाई गई इनकम नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं होती। रीजन बहुत सिंपल है, क्योंकि वो एक सेकंड हैंड गुड है, उसकी जो वैल्यू थी जब वो खरीदा गया था 2015 में तभी इंक्लूड हो गई थी। अब तो तुम उसको दोबारा से रीपरचेज कर रहे हो, ठीक है ना, तो तुम उसकी वैल्यू को दो बार काउंट कर लोगे, डबल काउंटिंग की दिक्कत आ जाएगी। तो जब वो पहली बारी खरीद ली गई थी ना, तभी उसकी वैल्यू नेशनल इनकम में इंक्लूड हो चुकी है। अब जब वो दोबारा से रीपरचेज करी जाएगी सेकंड हैंड गुड की तरह, तो उसकी वैल्यू इंक्लूड नहीं होती सर। सेकंड हैंड गुड में जनरली क्या होता है, इसका मैं दिखा देता हूं तुमको, ठीक है। ट्रांसफर इनकम का तो मैंने बता ही दिया है, क्योंकि ये transfer does not create income, ये नॉन प्रोडक्टिव एक्टिविटीज वाली इनकम होती है।
ये रहा देखो sir, sale purchase of second hand goods, ये कभी भी नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं होती। रीजन इसका बहुत सिंपल, जो मैंने तुमको बताया कि उसकी जो ओरिजिनल सेल थी या परचेज थी वो उसी साल के अंदर इंक्लूड हो चुकी है। अब अगर हम इसको दोबारा से दिखाएंगे तो डबल काउंटिंग की दिक्कत आ जाएगी। नॉन मार्केट ट्रांजैक्शंस भी बता दिया, जितनी भी सारी नॉन नॉन मॉनेटरी ट्रांजैक्शंस थी वो भी नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं होती सर। इसके अलावा एक केस है buying and selling of financial assets का, इसको मैं तुम्हें अलग से समझाता हूं, ठीक है, उसके बाद ये सारी चीजें समझ आ जाएंगी तुमको, ठीक है। अगर sir sale and purchase of financial assets है, फाइनेंशियल एसेट्स अपने शेयर्स, बॉन्ड्स, डिबेंचर्स, ये सारे फाइनेंशियल एसेट्स होते हैं। तो सर अगर इनका सेल और परचेज हो रहा है, जैसे सर आपने एक सेल खरीदा, आपने एमआरएफ का ना एक शेयर खरीदे, दो शेयर खरीदे थे दस हजार रुपए के 2015 में, आपने सर 2024 के वो बेच, 2024 में उनको बेच दिया। तो जब आप उनको सेल करोगे या फिर इन फाइनेंशियल एसेट्स को आप परचेज करोगे तो वो कभी भी नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं होंगे। रीजन ये रहा तुम्हारे सामने, क्योंकि ये income, it does not create income and it is just a transfer of ownership title. पहले वो ईशान सर के नाम पे शेयर्स थे, अब वो किसी और, किसी और स्टूडेंट के, किसी और बच्चे के नाम पे शेयर्स हो जाएंगे। तो बस सर ये ओनरशिप चेंज हुई है, जैसे सेकंड हैंड गुड्स में था ना कि सिर्फ ओनरशिप चेंज हो रही थी, कोई इनकम जनरेट नहीं हो रही थी, सिर्फ ओनरशिप चेंज हो रही थी। वैसे यहां पर भी ओनरशिप, सिर्फ ओनरशिप चेंज हो रही है, इसीलिए कभी भी sale and purchase of financial assets national income में इंक्लूड नहीं होता। बट सर, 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 ठीक है, sale and purchase of financial assets तो नॉट इंक्लूडेड आपने बोल दिया, मैं समझ भी गया, कोई लोड नहीं है सर। बट सर ऐसा भी तो हो सकता है ना, अब इसी केस को समझना, इसी केस को यहां पर समझने की आप कोशिश करना है ना, आप तो हमारा पागल बना रहे हो। कैसे पागल बना रहा हूं मैं तुमका, तुम्हारा कैसे पागल बना रहा हूं कि सर चलो ठीक है, आपने दस हजार रुपए के दो शेयर्स खरीदे थे, ठीक है, कितने हो गए बीस हजार के, आपने खरीदे 2015 में। अरे सर उस पर कुछ प्रॉफिट भी तो हो सकता है ना, चलो कुछ ऐसा हुआ कि आपका प्रॉफिट नहीं हुआ, सेम ही वैल्यू रही, ठीक है, तो जो भी sale and purchase of financial assets होगा उस पर अपना हम क्या करते हैं, उस पर हम अपनी क्या कहते हैं, उसकी वैल्यू जो है उसको इंक्लूड नहीं करते। बट अगर सर इसकी वैल्यू राइज हो गई, ठीक है, इसकी वैल्यू राइज हो गई, इसकी वैल्यू हो गई, इन्हीं दो शेयर्स की वैल्यू हो गई एक लाख रुपए, तो अब ये आपको दो लाख रुपए के शेयर्स पड़ेंगे, तो यहाँ पर आपका एक लाख अस्सी हजार रुपए का प्रॉफिट हुआ, जिसको नाम दिया जाता है कैपिटल गेन या फिर कैपिटल लॉस। अभी तो आपका गेन हुआ है, नुकसान नहीं हुआ, तो इसको सिर्फ कैपिटल गेन बोलेंगे, ठीक है। जनरली ये ना financial assets, sale and purchase of financial assets जो यहाँ पर लिखा है ना, जो इंक्लूड नहीं होते, वो कंपनी वाले होते हैं। जनरली जब कंपनी कोई शेयर्स इशू करती है, ठीक है, अगर कोई कंपनी शेयर इशू कर रही है ना, तो सिर्फ वो अपना ओनरशिप टाइटल शिफ्ट कर रही है। पहले सिर्फ कंपनी उसकी ओनर थी, अब वो नए शेयर होल्डर्स लेके ओनरशिप टाइटल शिफ्ट कर रही है, इसीलिए sale and purchase of financial assets national income में इंक्लूड नहीं होता। बट अगर उन्हीं sale and purchase of financial asset पे हमको कैपिटल गेन या फिर कैपिटल लॉस हो, तो उसको हम नेशनल इनकम में इंक्लूड करते हैं। सर जब यहाँ पर हम सेल परचेज करेंगे ना इनका, सर जब हम यहाँ पर सेल परचेज करेंगे, जब इन शेयर्स को बेचा जाता है या फिर किसी सेकंड हैंड गुड को या सेकंड हैंड मकान को बेचा जाता है, तो वहाँ पर एक ब्रोकर इन्वॉल्व होता है, एंड उस ब्रोकर की जो कमीशन होती है ना सर, वो भी नेशनल इनकम में इंक्लूड करी जाएगी। ऐसा थोड़ी है सर, ब्रोकर का कुछ थोड़ी था, ब्रोकर तो बेचारा मेहनत कर रहा है, दो पार्टीज को मिलवा रहा है, एंड वहाँ से उसने अपनी इनकम जनरेट करी, तो इसलिए ब्रोकर की कमीशन भी एक फैक्टर इनकम होती है एंड उसको नेशनल इनकम में इंक्लूड करा जाता है। अब इस चीज से प्लीज बातें समझना एंड ये सारी चीजें देखना, ठीक है, कि देखो buying and selling of financial assets नहीं इंक्लूड होता, बट अगर buying and selling of financial asset पे कैपिटल गेन या फिर कैपिटल लॉस होता है तो उसको हमेशा इंक्लूड करा जाता है। ब्रोकर की कमीशन को भी हमेशा इंक्लूड करा जाता है। Imputed rent, imputed interest, self consumption goods. Self consumption goods तुमको पहले ही बताया था। जैसे सर अगर मेरी कोई दुकान है, ठीक है, मेरे पापा ने मुझे दुकान खोल के दी, मेरे घर के नीचे ही वो दुकान है, मुझे ना उसका रेंट पे करना पड़ता, ना जो मैंने दुकान में पैसा लगाया वो मेरे पापा का पैसा था, तो मुझे कुछ लोन नहीं लेना पड़ा, तो लोन नहीं लेना पड़ा तो मुझे कोई इंटरेस्ट भी नहीं देना पड़ता, ना मुझे लो रेंट देना पड़ता, ना मुझे इंटरेस्ट देना पड़ता, और कुछ सामान मैं अपनी दुकान में से खुद भी उठा के ले जाता हूं अपना इस्तेमाल करने के लिए। तो ये जो सारी चीजें आपने बोली, ये जो सारी चीजें थी, इंप्यूटेड रेंट, इंप्यूटेड इंटरेस्ट और सेल्फ कंजम्पशन गुड्स, इनकी वैल्यू हमेशा नेशनल इनकम में इंक्लूड करी जाती है। अगर तुम्हारा बिजनेस है, तुम हमारे अपने बिजनेस में से जितना भी सामान लेके जाते हो ना, उसको तुम एक अकाउंट के अंदर डालते हो जो होता है ड्रॉइंग्स अकाउंट। तो ड्रॉइंग्स अकाउंट हमेशा नेशनल इनकम में इंक्लूड हो जाता है।
Imputed rent, imputed interest. Sir चलो भाई तुम्हारा खुद का घर है, बट तुम जब भी रेंट वहाँ पर पे करोगे इंप्यूटेड रेंट के नाम से, अगर तुमने खुद का पैसा भी लगाया है तो भी तुम उस पैसे पर इंटरेस्ट पे करोगे इंप्यूटेड इंटरेस्ट के नाम से। एंड ये वैल्यूज हमेशा नेशनल इनकम में इंक्लूड करी जाती हैं। ठीक है, बस यही था। हम्म, बस इतना ही था। आते हैं एक्सपेंडिचर मेथड पे। ये चार कंपोनेंट्स होते हैं, इन चार कंपोनेंट्स को ऐड करके जीडीपी एट एमपी का वैल्यू निकल कर आता है सर। प्राइवेट कितना कंजम्पशन कर रहा है, प्राइवेट सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर में कौन कौन आ जाता है? प्राइवेट सेक्टर में हाउस होल्ड, और इसके अलावा मैंने बताया था जितने भी नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं वो सब प्राइवेट सेक्टर के अंदर आ जाते हैं। ठीक है, उसके अलावा ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन, जिसको इन्वेस्टमेंट भी बोला जाता है, जिसको ग्रॉस इन्वेस्टमेंट भी बोला जाता है, ये किसका इन्वेस्टमेंट है? जितनी भी हमारी फर्म्स है ना, वो जितना इन्वेस्टमेंट करती है, वो जितना भी इन्वेस्टमेंट करती है प्रॉफिट कमाने के पर्पस से, वो सब ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन में आ जाता है। इसके भी कंपोनेंट्स थे, gross domestic fixed capital formation plus change in stock करते हैं ना सर, तो हमारी ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन की वैल्यू आती थी। गवर्नमेंट का जितना खर्चा है वो गवर्नमेंट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर में, नेट एक्सपोर्ट्स पहले ही बता दिया है, एक्सपोर्ट्स माइनस इंपोर्ट्स। ये सारी values national income, GDP, domestic income सबके अंदर इंक्लूड होंगी सर। ठीक है, ये सारी वैल्यूज उसके अंदर इंक्लूड होंगी। बट कौन से ऐसे खर्चे हैं, कौन से ऐसे एक्सपेंडिचर हैं जो नहीं इंक्लूड होंगे? सर कोई भी ट्रांसफर पेमेंट है नहीं होगी, कोई भी इंटरमीडिएट एक्सपेंडिचर है नहीं होगा। सर सेकंड हैंड गुड खरीदने पे आप अपना पैसा लगा रहे हो, सेकंड हैंड गुड नहीं होता sir. Buying and selling of financial asset पे आप अपना पैसा लगा रहे हो तो नहीं इंक्लूड होगा सर। अगर आप सेल्फ कंजम्पशन गुड्स की प्रोडक्शन कर रहे हो, जो आपने प्रोडक्शन करी उसमें से कुछ गुड्स आप अपने घर पर भी ले गए, तो उन गुड्स का जो खर्चा होगा, उन गुड्स पर जो एक्सपेंडिचर होगा, उसकी वैल्यू हमेशा नेशनल इनकम में इंक्लूड करना। Include the value of expenditure incurred on production of self consumption goods. Interest payment का एक अलग ही वो है सीन, इंटरेस्ट पेमेंट के सीन के बारे में बात करते हैं, क्या सीन होता है। ठीक है सर, इंटरेस्ट जनरली दिया जाता है लोन्स के ऊपर। ठीक है, हम लोन लेते हैं उस पर इंटरेस्ट दिया जाता है। अब लोन हम दो पर्पस से ले सकते हैं, एक तो है कंजम्पशन और एक है प्रोडक्टिव पर्पस। कंजम्पशन पर्पस मतलब हमने अपने रोजमर्रा के खर्चे या फिर हमने कुछ अपनी कंजम्पशन एक्सपेंडिचर के लिए लिया। कंजम्पशन एक्सपेंडिचर तुमको पहले ही बता चुका हूं, जिससे हम अपनी सेटिस्फैक्शन को अपनी यूटिलिटी को मैक्सिमाइज करते हैं। All those all these things are comes under consumption expenditure. मैंने गाड़ी खरीदी, मैंने घर खरीदा, उसके लिए लोन लिया, तो सर कंजम्पशन पर्पस के लिए लोन लिया है। सर मैंने फैक्ट्री खोली, फैक्ट्री में मैं सामान बनाऊंगा, वहां पर मैं प्रॉफिट कमाऊंगा, मैंने उसलिए लोन लिया, तो वो प्रोडक्टिव पर्पस में आएगा। तो अगर तुम प्रोडक्टिव पर्पस के लिए लोन ले रहे हो तो उसका इंटरेस्ट हमेशा नेशनल इनकम में इंक्लूड होगा। अगर तुम कंजम्पशन पर्पस के लिए लोन ले रहे हो तो उसका इंटरेस्ट नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं होगा। यही सारी चीज यहां पर लिख भी दिया तुम्हारे लिए जो तुम चीजें बोल रहे हो। कंजम्पशन पर्पस का अगर लोन है तो वो not included in the national income because ये एक सिर्फ ट्रांसफर पेमेंट है। जैसे कि हमारा interest on loan paid by household, household generally हम लोग, हम लोग क्यों लेते हैं लोन? गाड़ी खरीदने के लिए, घर खरीदने के लिए, सर कंजम्पशन पर्पस के लिए लोन लेते हैं, इसीलिए जो interest on loan by the household होता है वो नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं होता। सर नेशनल डेट इंटरेस्ट क्या होता है? नेशनल डेट इंटरेस्ट एक कंजम्पशन पर्पस पर लिया, कंजम्पशन पर्पस पर जब हमारी गवर्नमेंट जो है वो लोन उठाती है। अब ये लोन कहां से ले रही है? जनरल पब्लिक से ले रही है। जनरल पब्लिक से बॉन्ड्स और ये सब चीजें इशू करके हमारी सरकार भी पैसा उठा सकती है, ठीक है। और वो सरकार किस पर्पस से उठा रही है? कंजम्पशन पर्पस के लिए उठा रही है। तो सरकार जो उस पर इंटरेस्ट पे करेगी, interest on, interest on public debts या फिर नेशनल डेट इंटरेस्ट, वो हमेशा कंजम्पशन पर्पस लोन पर इंटरेस्ट होता है एंड वो नेशनल इनकम में कभी इंक्लूड नहीं होता। प्रोडक्शन पर्पस के लिए लोन है तो वो नेशनल इनकम में हमेशा इंक्लूड होगा, जैसे कि इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर्स या फिर interest given by banks, firms, companies, क्योंकि वो सारे लोन्स प्रोडक्शन पर्पस के लिए लेते हैं। वैल्यू एडेड मेथड कैसे था सर? चारों तीनों सेक्टर्स का हमने जीवीए एट एमपी निकाल लिया, gross value added at market price निकालना मुझे आता है। उसके बाद इन सारे जीवीओज, जीवीएज को ऐड कर दिया तो सर जीडीपी एट एमपी आ जाता है। जीडीपी एट एमपी से हम एनएनपी एट एफसी तक कैसे जाते हैं लिख रखा है, बट इसको लिखने को मत देखना प्लीज, इसको तुम्हें याद होना चाहिए, ये ये सारे कन्वर्जन रूल्स याद होने चाहिए आज की क्लास के बाद तुम्हें। वैल्यू एडेड मेथड में क्या प्रिकॉशंस हैं? फाइनल गुड्स की वैल्यू मत लेना, इंटरमीडिएट गुड्स की वैल्यू मत इंक्लूड करना, पहले से ही पता है सर ये सारी चीजें। सेल्फ कंजम्पशन गुड्स की वैल्यू हमेशा इंक्लूड करना और जो सेकंड हैंड गुड्स हैं उनकी वैल्यू को कभी इंक्लूड मत करना, जो sale of second hand goods हैं। ठीक है, ये देख लो सर दोबारा से, ट्रांसफर इनकम नहीं होती, फैक्टर इनकम इंक्लूड होती है। इंटरमीडिएट इंटरमीडिएट गुड्स या इंटरमीडिएट एक्सपेंडिचर नहीं इंक्लूड होता, फाइनल एक्सपेंडिचर इंक्लूड होता है। सेकंड हैंड गुड्स का सेल परचेज नहीं आएगा। फाइनेंशियल एसेट्स पर जो भी पैसा मिल रहा है sale and purchase of financial assets नहीं आएगा। बट सर उन्हीं फाइनेंशियल एसेट्स पे अगर कैपिटल गेन या फिर कैपिटल लॉस हमको हो रहा है, कुछ नुकसान या फिर मुनाफा हमको हो रहा है, तो वो नेशनल इनकम में जरूर इंक्लूड होगा। <coughs> ये भी देख लो भाई, ये भी सारी चीजें बता चुका हूं, बस रिवीजन चल रही है, सारा कुछ रिवाइज करा रहा हूं, सारी चीजें बता चुका हूं पहले ही। डोमेस्टिक इनकम क्या है, नेशनल इनकम क्या है। नेशनल इनकम को डिनोट करते हैं, नेशनल इनकम को डिनोट करा जाता है N N P at F C से, ठीक है। नेशनल इनकम तुमको पहले ही बताई थी, इंडियन रेजिडेंट्स इनकम होती है। इसमें सिर्फ इंपॉर्टेंट है कि हमारा नॉर्मल रेजिडेंट इस इनकम को कमाए, चाहे वो डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर कमाए चाहे बाहर कमाए, I don't care. Indian territorial income हमारी डोमेस्टिक इनकम होती है, जो पैसा कमाया जाए वो डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर कमाया जाए वो नेसेसरी है, चाहे उसको रेजिडेंट कमाए या नॉन रेजिडेंट कमाए, I don't care, ठीक है। तो नेशनल इनकम और डोमेस्टिक इनकम में ये मेजर अपना डिफरेंस हो जाता है एंड ये पूछा जाता है किस तरीके से, ये देखो, ठीक है। If the earning has been done by the resident of the country then it will be included in the national income, ठीक है। तो बस हमें नेशनल इनकम में देखने के लिए ये देखना है कि क्या वो एक रेजिडेंट के द्वारा कमाई गई इनकम है या नहीं। Profit earned by branch of American bank, उड़ा दो सर, नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं होगा क्योंकि कोई अमेरिकन बैंक कमा रहा है, रेजिडेंट नहीं कमा रहा। अब वो कहीं भी कमाए मुझे फर्क नहीं पड़ता। सैलरी रिसीव्ड बाय इंडियन, अरे सर इंक्लूड होगा, इंडियन ने कमाया ना पैसा तो इंक्लूड होगा। सैलरी रिसीव्ड बाय रशियन, अरे सर रशियन है, रशियन, इंडियन नहीं है तो इंडियन नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं होगा। Profit earned by branch of Indian bank, अरे सर इंडियन बैंक है, इंडियन बैंक है तो इंक्लूड होगा। वो इंडियन बैंक की ब्रांच लंदन में हो, मार्स में हो, सैटर्न में हो, हमको नहीं पता सर, इंडियन बैंक ने कमाया तो इंक्लूड होगा। Domestic income, if the earning has been done in in the domestic. अब सर डोमेस्टिक इनकम में क्या होता है, डोमेस्टिक टेरिटरी में कमाई जाएगी इनकम तो वो नेशनल इनकम के अंदर इंक्लूड होगी, हमें रेजिडेंट या नॉन रेजिडेंट से फर्क नहीं पड़ता। Profit earned by branch of American bank in India, India India sir, Indian resident मतलब इंडिया के अंदर कमाई जा रही है, इंडिया की इकोनॉमिक टेरिटरी के अंदर है तो इंक्लूड होगी।
By Indian working in Russian, अरे सर रशियन एम्बेसी मतलब रशियन इकोनॉमिक टेरिटरी के अंदर है तो सर इंक्लूड नहीं होगी हमारी डोमेस्टिक इनकम के अंदर, ठीक है, इंक्लूडेड नहीं है डोमेस्टिक इनकम के अंदर। Salary received by Russian working in Indian embassy, चलो सर कोई भी कमाए इंडियन एम्बेसी के अंदर कमा रहा है, इंडियन इकोनॉमिक टेरिटरी के अंदर कमा रहा है तो इंक्लूड होगी sir. Profit earned by a branch of Indian bank in London not included, London के अंदर कमाई जा रही है सर, इंडिया के अंदर नहीं कमाई जा रही, लंदन के अंदर कमाई जा रही है तो नहीं इंक्लूड करूंगा। बहुत सिंपल सी बात है सर। ये सारे देखो फटाफट से सारे चीजें बता देंगे। Construction of a new house, new house हम बनाते हैं because it is a kind of investment for us, ठीक है। एंड इन्वेस्टमेंट जब भी देखा जाता है तो इन्वेस्टमेंट हमेशा सर इंक्लूड करा जाता है। इन्वेस्टमेंट पर्पस कहां पे आ जाता है सर? फाइनल एक्सपेंडिचर के अंदर आ जाता है, तो ये इंक्लूड होगा। विनिंग ऑफ अ लॉटरी, अरे सर लॉटरी वाला पैसा है ना, तो ये लॉटरी वाला पैसा या फिर ये जितनी भी सारी चीजें होती है ना, विंडफॉल गेन्स या कोई भी लॉटरी का पैसा है, ब्लैक मनी है, नॉन मॉनेटरी ट्रांजैक्शंस हैं, ये कभी भी नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं होती। Increase in the price of stocks lying with a trader, sir ये क्यों इंक्लूड नहीं होगी ये समझाना हमें, क्योंकि देखो सर कुछ प्रोडक्शन राइज नहीं हुआ है। स्टॉक्स लाइंग मतलब वो सेम स्टॉक है, अगर 10 यूनिट्स थे तो 10 के 10 यूनिट्स पड़े हैं, बट इन्फ्लेशन की वजह से, महंगाई की वजह से उसका प्राइस बढ़ गया। तो प्राइस बढ़ने की वजह से सर क्या जीडीपी कभी राइज हुई है? रियल जीडीपी, हम रियल जीडीपी की बात कर रहे हैं, कभी राइज होती है? नहीं सर। तो अगर स्टॉक का प्राइस बढ़ भी रहा है और अगर स्टॉक एक्चुअली इंक्रीज नहीं हो रही, मतलब हमने कुछ प्रोडक्शन नहीं करा, तो प्रोडक्शन नहीं हुआ, इसका मतलब नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं होगा। नेशनल डेट इंटरेस्ट पहले ही बता चुका हूं, कंजम्पशन पर्पस पर जब सरकार लोन लेती है उस पर जो इंटरेस्ट होता है that is national debt interest और इंटरेस्ट ऑन पब्लिक डेट, तो इसलिए इंक्लूड नहीं होगा। रेंट फ्री हाउस हमेशा इंक्लूड होगा। क्या है ये? Wages and salaries in kind का पार्ट है। अगर मेरा एम्प्लॉयर, मेरा एम्प्लॉयर मुझे एक फ्री में घर रहने के लिए देता है तो वो एक wages and salaries in kind का पार्ट होगा एंड इनकम मेथड के अंदर उसको हम नेशनल इनकम, इनकम के अंदर इंक्लूड कर लेंगे। Profits earned by branches of foreign banks in India, अरे सर नेशनल इनकम देखना है, इन इंडिया तो हो रहा है तो मतलब डोमेस्टिक इनकम के अंदर तो इंक्लूड होगा, बट हमें तो नेशनल इनकम देखना है। नेशनल इनकम के अंदर हम रेजिडेंट देखते हैं एंड ये बंदा रेजिडेंट नहीं है तो नेशनल इनकम में भी नहीं इंक्लूड होगा। परचेज बाय फॉरेन टूरिस्ट, ठीक है, फॉरेन टूरिस्ट ने कुछ यहां से सामान खरीदा तो it is a factor income from abroad, तो factor income from abroad, sir बाहर के देश से पैसा आ रहा है, ठीक है, बाहर के देश से सर पैसा आ रहा है, it is the factor income from abroad, तो सर ये भी नेशनल इनकम के अंदर इंक्लूड होगा, it is a part of factor income from abroad. Rent received by Indian residents, अरे सर खत्म, बात ही खत्म, इंडियन रेजिडेंट के द्वारा पैसा कमाया गया है ना। यहां पर भी देखो सर, जो परचेज बाय फॉरेन टूरिस्ट था वो कमाई किसके द्वारा करी गई थी? किसी इंडियन के द्वारा, किसी इंडियन ने ही उसको बेचा होगा ना सामान जब वो इंडिया में यहाँ पे टूरिस्ट आया, तो इसीलिए वो भी एक इंडियन के द्वारा कमाई गई इनकम थी, इसलिए नेशनल इनकम में इंक्लूड हुई। यहां पर भी एक इंडियन रेजिडेंट ने इनकम कमाई है तो वो नेशनल इनकम के अंदर इंक्लूड होगी। बस बात खत्म सर, ठीक है भाई, सारी बात खत्म हो गई। एक वो क्वेश्चन भी जो छुड़वाया था वो भी दिखा देता हूं, रुक जाओ, ये लो यहीं आ गया, देख लो अब एक बारी। नेशनल इनकम के अंदर कौन सी वैल्यू इंक्लूड होगी, फटाफट इनको बता दो और इनका मुंह बंद कर दो। नेशनल इनकम के अंदर रीजन भी देना है, तो एक मार्क्स तो येस और नो का होगा, आधा मार्क्स रीजन का, डेढ़ डेढ़ नंबर के क्वेश्चन है। Profits earned by foreign banks, अरे सर खत्म ही कर दो ना, मैटर खत्म कर दो। फॉरेन बैंक ने अगर कमाया है सर, हम नेशनल इनकम में रेजिडेंट देखते हैं, तो foreign bank is not a resident, तो ये नेशनल इनकम के अंदर इंक्लूड नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? Because it is a factor income paid to abroad, क्योंकि ये फॉरेन बैंक कमा के ले गया, हमारे देश से पैसा उड़ा के ले गया, तो it is factor income paid to abroad and it is not included in the calculation of national income. Expenditure on upgradation of fixed assets by a firm, अरे सर ये सारी क्लास गलत कर देगी एंड इसको कहेगी कि ये इंक्लूड हो जाएगा, बट मैंने बताया था कोई भी मेंटेनेंस या फिर रिपेयरिंग कॉस्ट अगर होती है, if there is any maintenance और repairing cost by the firm, तो वो हमेशा एक इंटरमीडिएट एक्सपेंडिचर होता है सर, एंड इंटरमीडिएट एक्सपेंडिचर कभी भी नेशनल इनकम के अंदर इंक्लूड नहीं करा जाता।
ठीक है? टू मिनट समरी तुमको क्या बताऊं, मैंने पूरी थर्टी मिनट समरी बताई है तुमको, ठीक है? टू मिनट समरी की नहीं, तुम्हारे भाई ने तुमको पूरी थर्टी मिनट समरी बताई। पहले साढ़े चार घंटे का, चार घंटे का जितना भी था, साढ़े चार ही मान लो, है ना, साढ़े चार घंटे का पूरा लेक्चर करवाया। साढ़े चार घंटे है, दोबारा से बोल रहा हूँ, डेढ़ डेढ़ घंटे करके देखना इसको लेक्चर को, तभी चीजें दिमाग में जाएंगी। एंड उसके बाद आधे घंटा सारा रिवाइज कराया। तो जब तुम भी पूरा डेढ़ डेढ़ घंटे के तीन सेट लगा लो, उसके बाद ये आधा घंटा रिवाइज कर लेना, प्रिकॉशंस देख लेना, कौन सी चीजें, कौन सी ऐसी इनकम्स होती हैं जो नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं करी जाती, कौन सी ऐसी पेमेंट्स होती हैं, कौन से ऐसे खर्चे होते हैं जो नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं करे जाते। बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं। सीबीएसई में अगर कम भी पूछे जाएंगे ना तो सीयूईटी में बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं। सीयूईटी आगे सीए करोगे, इन सब जगह में बहुत ये पूछे जाते हैं कि नेशनल इनकम में इंक्लूड होगा या नहीं होगा। ठीक है भाई, thank you so much guys, thank you so much. अगर तुमने ये मेरा साढ़े चार पाँच घंटे जितनी भी देर का ये सेशन है पूरा देखा है, एंड uh, मैं इतनी गारंटी ले सकता हूं कि अगर तुमने पूरा सेशन डिलीजेंटली देखा है, तुमने सारी चीज़ें करी हैं जो मैंने कराई हैं, तो तुम्हारा पूरा नेशनल इनकम कंप्लीट हो गया भाई। मैंने कोई भी चीज़ नहीं छुड़वाई है, कोई ऐसी चीज़ नहीं होगी पेपर में जो तुम यूं बोल दो कि सर ने नहीं करवाई। तुम खुद देख लेना, तुम्हारे को खुद पता लग जाएगा जब भी मार्च अप्रैल में पेपर होगा कि ये मोर देन सफिशिएंट सेशन था। भले ही तुमको बड़ा लग रहा हो, जैसा भी लग रहा हो, बट सारी चीज़ें कवर कराई है, एक भी चीज़ नहीं छुड़वाई। ठीक है, उसके बाद मुझे मैसेज करना जब पेपर हो जाए ना बोर्ड का कि इससे बाहर से कुछ आया या नहीं आया। ठीक है, love you guys, love you, thank you so much for joining this session. मैं आप लोगों से अब अगले वन शॉट में मिलूंगा, अगले चैप्टर के वन शॉट में। Bye bye.